Hello friends, welcome to UPSC Wala. This is Sonia Ahuja and today we are going to talk about India China relationship. IR की सीरीज़ का ये इलेवेंथ चैप्टर है। इवन दो हमने अब तक कई सारे इंडियन नेबर्स के बारे में बात किया है, लेकिन आपने एक चीज़ नोटिस करी होगी कि china का जिक्र हमेशा होता है, क्योंकि इंडियन फॉरेन पॉलिसी में जब हम पढ़ते हैं इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे, तो अगर यूएस के बाद कोई स्टेट इतनी इंपॉर्टेंट है after the collapse of USSR and after figuring out कि यूक्रेन और रशिया के वॉर में हमने देख लिया कि Russia is not that powerful anymore, तो ये देखते हुए इंटरनेशनल पॉलिटिक्स कुछ इस तरीके की बन गई है कि China has become the next important state. Also China is very aggressive, तो अगर आप नहीं भी उनसे दुश्मनी करना चाहो तो कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं इश्यूज हो ही जाते हैं, इसलिए उनका जिक्र भी सबसे ज़्यादा होता है और वो सेंटर ऑफ अटेंशन भी बन जाते हैं बिकॉज ऑफ देयर एक्शंस। तो इसीलिए सबसे ज़्यादा सवाल जो आते हैं india और india के नेबर्स को, वो भले किसी भी नेबर के लिए आ रहे हों, लेकिन उसमें इशू हमेशा हम china का ही बात करेंगे और china का एक एंगल हमेशा रहता है। ये हमने पिछली कुछ क्लासेस में भी नोटिस किया है। सो, उस पॉइंट ऑफ व्यू से this becomes one of the most important lectures of this series. So क्या पढ़ेंगे हम? Of course we will start with previous years question, because हमको ये जानना है कि किस तरीके के क्वेश्चन आ सकते हैं और क्या स्कोप है, कितना हमें पढ़ना है, वो हमें यहाँ से पता चलता है। फिर हम थोड़ा सा बैकग्राउंड पढ़ेंगे india china का। Then we are going to talk about कि india और china के रिलेशनशिप पास्ट में कैसे रहे हैं, कमर्शियल डिप्लोमेसी क्या होती है, specially from the point of view of China, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं इसका। कल्चरल और एजुकेशनल टेपेस्ट्री के बारे में बात करेंगे between India and China. Bangladesh China India Myanmar economic corridor जो है उसका क्या इंपॉर्टेंस है, वो कब बना था, उसके बारे में बात करेंगे। india और china के बीच में जो बॉर्डर डिस्प्यूट है उसकी बात करेंगे। china और पाकिस्तान की बढ़ती दोस्ती के बारे में, बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव जो है, जो कि जिसमें china ने सबसे ज़्यादा पैसा लगाया हुआ है इस वक्त, उस इनिशिएटिव के बारे में बात करेंगे, उसका कैसे इम्पैक्ट पड़ता है india पर और india क्या कर रहा है उसको काउंटर करने के लिए, ये भी हम समझेंगे। फिर हम बात करेंगे geo strategic geo strategic contest in Indo Pacific region. Indo Pacific region जो है उसमें china का इन्फ्लुएंस, बढ़ता इन्फ्लुएंस और उसको लेकर उसको काउंटर करने के लिए india क्या कर रहा है, वो सब हम यहाँ पे पढ़ेंगे। रिवर वाटर शेयरिंग, हम कुछ नदियाँ शेयर करते हैं china के साथ, तो उसमें क्या कैसा सिचुएशन है वो देखेंगे। china के स्ट्रेटेजिक टैक्टिक्स और डिप्लोमेटिक मनूवर्स के बारे में, क्योंकि अब तक रश बहुत सारी ऐसी स्टेट्स रही हैं जो बहुत अग्रेसिव रही हैं, लेकिन China is a unique situation, तो हम समझेंगे कि वो कैसे नई, उनकी कौन कौन सी टैक्टिक्स और मनूवर्स रहे हैं। फिर वन china पॉलिसी क्या होता है, और हम चाहे we will try to navigate the Sino Indian relationship. ठीक है, तो let's start with the word Sino itself, कि why do we not say China India relationship, why Sino Indo? या फिर आप देखो कि जब india और china की वॉर भी हुई थी तब भी हमसे Sino India Indo Sino war कहते हैं। तो जो वर्ड है ना सीनो, it actually comes from Latin. Latin में जो ये वर्ड है सीनस, इसका मतलब होता है द चाइनीज रीजन। तो इसीलिए ये वर्ड जो है यूजुअली यूज़ किया जाता है जब भी china के बारे में हम बात करते हैं। तो now let's start with the previous years question paper. सबसे पहले सवाल है what is the importance of developing Chabahar port. तो चाबार पोर्ट क्या है? It's a port in Iran. Okay, and अब इसमें पूछा गया है, 2017 में सवाल आया था, चार ऑप्शन दिए हैं और पूछा है कि क्यों ज़रूरी है india के लिए चाबार पोर्ट। तो पहला है india का ट्रेड जो है वो अफ्रीकन कंट्रीज से बहुत बढ़ जाएगा चाबार पोर्ट के होने से। india का relationship oil producing Arab countries से स्ट्रेंथन हो जाएगा। India will not depend on Pakistan for the access to Afghanistan and Pakistan will facilitate and protect the installation of gas pipelines between Iraq and India. Of course ये तो गलत है, जो अफगानिस्तान से हमें इम्पोर्टेंट सामान लाने जाने नहीं देता तो वो फैसिलिटेट तो नहीं करवाएगा। उसके अलावा अफ्रीकन कंट्रीज, तो ये जो चाबार पोर्ट है ना, this is in Gulf of Oman. जब india का अगर आपने मैप देखा होगा तो जैसे यहाँ से पाकिस्तान जाता है, यहाँ पे है ग्वादार पोर्ट और उसी के जस्ट आगे this is where Chabahar port is, and then this ऐसे करके बना होता है, this is the Gulf of Oman. And basically the whole reason why we are developing, India बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट ले रही है इस पोर्ट में, is because we want to connect with Afghanistan. हमने पहले भी पढ़ा है कि india और अफगानिस्तान का रिलेशनशिप बहुत अच्छा था, काफ़ी अभी अभी तालिबान के आने से ख़राब हो गया, लेकिन उसके पहले तक बहुत बढ़िया रिलेशनशिप था। और they we wanted to you know also create like a route जिससे हम बहुत आसानी से पहुंच सके। बट हमारी कोई फिजिकल बॉर्डर जो है अफगानिस्तान के साथ वो अभी you know it's in the north occupied by Pakistan, तो हम उसको एक्सेस नहीं कर पा रहे हैं। तो the other way for us to go to Afghanistan, अब अफगानिस्तान में कोई पोर्ट नहीं है क्योंकि एक लैंडलॉक कंट्री है, तो वहाँ जाने के लिए आपको किसी ना एक नेबर कंट्री के पास जाना पड़ेगा। पाकिस्तान तो अलाउ नहीं करेगा, इसलिए हम क्या करते हैं, चाबार पोर्ट को कर रहे हैं और यहाँ से ऊपर this is where Afghanistan is and what this, और यहाँ पे है मुंबई, ठीक है। तो आइडिया इज कि यहाँ से हम पहले ये चाबार तक पहुँचाएंगे और चाबार के से ईरान के होते हुए through will reach Afghanistan. This is why we are investing in development of Chabahar port. Okay, and uh, so the C answer would be correct. अब ये क्वेश्चन आंसर करने के लिए आपको बहुत सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। uh, और why is this port also, मतलब ऑल्दो ये क्वेश्चन तो you know Afghanistan, Pakistan, Iran और india के बीच में, तो ये china के अंडर क्यों आ रहा है? Simply because create the the money that India is putting in Chabahar port is also being done so that china का इन्फ्लुएंस कम हो सके। जब हम बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव पढ़ेंगे, जब हम देखेंगे कि china किस तरीके से आ, india के आसपास की कंट्रीज़ में, specially Bay of Bengal, Indian Ocean, Arabian Sea वाली एरिया में किस तरीके से वो अपना इन्फ्लुएंस बढ़ाने की कोशिश कर रही है, तो this Chabahar port is a similar endeavour, एक वैसी ही कोशिश है india की तरफ से, वो भी एक कारण है india का चाबहार पोर्ट में इन्वेस्टमेंट का। So this you would know if you studied about everything that India is doing with with respect to countering the Belt and Road Initiative for China. अब मेंस के कुछ क्वेश्चन है। 2021 में सवाल आया था कि यूएस जो है वो फेस कर रहा है एक existential threat in the form of China that is much more challenging than erstwhile Soviet Union. वो बोल रहा है कि इसको एक्सप्लेन करो कि आज जो यूएस को थ्रेट है china से वो यूएसएसआर से ज़्यादा बड़ा है। तो इसके लिए you have to understand, so you we have to understand कि what is the difference between USSR जब वो अपनी you know पीक पे था और करंट डे china. तीन मेरे ख्याल से मेन इसके you know हाथ पॉइंट्स हैं। एक तो ये है कि china जो है यूएसएसआर से इकोनॉमिकली ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। china बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है from the point of view of money as compare to USSR. उसके भी दो कारण है, एक तो मॉडर्नाइजेशन टेक्नोलॉजी एंड दूसरा रीज़न है कि जिस तरीके की पॉलिटिकल सिचुएशन है, पॉलिटिकल सिचुएशन है china में क्या है, अथॉरिटेरियन एक तो रिजीम है और ऊपर से इकोनॉमी पूरी तरीके से स्टेट ओन्ड है। ऐसे क्या होता है कि इसमें ना आ, बहुत जल्दी डिसीजन लिए जा सकते हैं बाय द स्टेट, ठीक है, और बहुत सारा पैसा पूल किया जा सकता है टू एक्चुअली डू समथिंग। और ये चीज़ जो थी ये यूएसएसआर में पॉसिबल नहीं थी। यूएसएसआर में ऑल्दो बहुत स्ट्रॉन्ग लीडरशिप थी, अथॉरिटेरियन you know communist तो वो भी था, पर वहाँ पे फिर भी there were lot of people who were you know rich and used to support the government, और इतना क्विकली वो डिसीजंस नहीं ले सकते थे, ना तो उनके पास उतनी टेक्नोलॉजी थी और ना ही इतना इकोनॉमिक you know वायबिलिटी थी। इसलिए कंपेयर टू उस वक्त का यूएसएसआर, china इस वक्त बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। दूसरा मैंने कहा politically they are much more centralised, ठीक है, बहुत ज़्यादा पावर है उनके सेंटर में, एक मतलब शी जिनपिंग के पास बहुत पावर है as compare to you know USSR का लीडर। तो पॉलिटिकली जो कंट्री है वो इस कुछ इस तरीके की बनी हुई है। उसके अलावा जो टेक्नोलॉजी है, टेक्नोलॉजी में china बहुत आगे बढ़ चुका है और दोनों पॉइंट ऑफ व्यू से, डिफेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से भी, मतलब उनके पास बहुत अच्छे अच्छे हथियार भी हैं, प्लस एस्पियोनाज, मतलब कि अगर वो डायरेक्ट लड़ाई नहीं भी कर रहे हैं तो एस्पियोनाज करने के लिए, मतलब डिप्लोमेटिकली या स्पाई नेटवर्क से कंट्रोल करने के लिए, या बोल सकते हैं कि you know direct ना वार करके इनडायरेक्टली वार करने के लिए भी उनके पास बहुत अच्छी टेक्नोलॉजी है। जैसे फॉर एग्जांपल अभी रिसेंटली टिकटॉक का हुआ था कि कैसे uh, एक इस फेमस ऐप को यूज़ करते हुए China was collecting data on rest of the world all, और you can see how China has maintained कि अपनी कंट्री में उनका खुद का ही फेसबुक, व्हाट्सएप, ट्विटर सब है। They don't allow its citizen to you know talk to और be in contact with the rest of the world. उससे क्या होता है ना कि आप कंट्रोल कर सकते हो कि आपकी पॉपुलेशन क्या you know opinion रखती है। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो china की टेक्नोलॉजी बहुत बढ़िया है। तो इस this these are the three main reason why China is much more you know strong as compare to Soviet Union, इसीलिए वो बड़ा थ्रेट है यूएसए के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन 2021 में आया था ये भी, newly tri national partnership AUKUS, Australia, UK and US in aimed at countering China's ambitions in the Indo Pacific region. तो जब हम इंडो पैसिफिक रीजन के बारे में अलग से पढ़ेंगे, व्हाट इज द रीजन, वहाँ पे क्या क्या हो रहा है, india क्या कर रहा है, तो उसमें you will come to understand कि डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज से ये this is not the only organisation that is working there, ठीक है। उसके अलावा वी हैव क्वाड ऑल्सो, वो उसका भी फोकस वहीं पे है। Basically this is a very direct question, ठीक है। You have to just know about what are the different things that are happening, ठीक है, in in south in that Pacific region, और कौन कौन से दूसरे कंट्रीज uh, भी आके वहाँ पे काम कर रहे हैं। So this again is a very direct question, इसमें कुछ आपको अपना ओपिनियन नहीं देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन 2017 में आया था, China is using its economic relationship and positive trade surplus as tool to develop potential military power status in Asia. ये हमने पढ़ा था जब हम श्रीलंका की बात कर रहे थे, श्रीलंका का हम्बनटोटा तोटा पोर्ट की जब हम बात कर रहे थे कि कैसे first China gave a lot of loan, फिर लोन नहीं चुका पाए तो उसके बदले एसेट uh, स्वैप करी और हम्बनटोटा पोर्ट जो है उसकी 99 इयर्स की लीज दे दी china को। अब ऑफकोर्स अगर china कोई पोर्ट कंट्रोल कर रहा है तो वहाँ पे वो अपनी मिलिट्री भी तैनात करेगा to you know save it और सिक्योर uh, इट। तो इस तरीके से China has been trying to do this in a lot of countries around और that path, China सी से होते हुए, इंडियन ओशन में होते हुए। तो इसकी लाइट में हमें डिस्कस करना है कि इसका india और india के नेबर्स पे क्या, india पे क्या इम्पैक्ट पड़ता है एज चाइनाज नेबर। इसमें we will talk about basically अभी तक जो हमने जितने india के नेबर्स पढ़े हैं उसमें देखा होगा कि china के कारण india के रिलेशनशिप उनके नेबर से ख़राब होते हैं। फॉर एग्जांपल बांग्लादेश, नेपाल, भूटान, श्रीलंका, मालदीव, इन सब एग्जाम्पल में हमने देखा कि you know सो आप एक तरीके से बोल सकते हो कि because of this nature of china india की सिक्योरिटी ख़राब होती है और india की उसके नेबर से लड़ाइयाँ होती है। तो this we have already discussed in when we discuss India Sri Lanka issues. तो यहाँ पे बात आएगी you know whatever China does सारे नेबर्स के साथ में। नेक्स्ट क्वेश्चन 2014 में आया था, with respect to the South China Sea maritime territorial dispute and rising tension affirm the need for safeguarding maritime security to ensure freedom of navigation and overflight throughout the region. In this context discuss the bilateral issues between India and China. अब ये बेसिकली साउथ चाइना सी के पॉइंट ऑफ व्यू से india और china के रिलेशनशिप के बारे में पूछ रहे हैं। तो इसमें एक ये चीज़ आप बोल सकते हो कि भाई जो साउथ चाइना सी का इशू है उसमें india पार्टी नहीं है, तो फिर क्या फ़र्क पड़ता है india को? Well there are three main reasons. सबसे पहला कि हमारा कोई हक नहीं है साउथ चाइना सी पर, लेकिन हमारा ट्रेड जाता है वहाँ से, ठीक है। It is also a route of a lot of trade of India. तो अगर हमारा ट्रेड वहाँ जाता है तो हमारा इंटरेस्ट है उसमें, इसलिए उस जगह का सेफगार्ड होना बहुत ज़रूरी है। दूसरा, इंटरनेशनल वाटर्स है, ठीक है। इंटरनेशनल वाटर्स का ये मतलब होता है कि वहाँ पे कोई भी इंटरनेशनल शिप जा सकती है, पर जब क्या होता है, जब साउथ चाइना सी में china इस तरीके की टेंशन क्रिएट करता है तो वो एरिया सेफ नहीं रहता है for you know access, general access. और क्योंकि India is party to international law, तो एक तरीके से बोलते हैं ना कि इट इज़, उसको इन्फोर्स कौन करेगा? अगर कोई लॉ है तो उसको इन्फोर्स तो करना पड़ेगा। अब इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे कोई पुलिस तो होती नहीं है, तो अगर कोई लॉ है उसको इन्फोर्स करने के लिए कंट्रीज को ही स्टेप लेना पड़ेगा। तो बा उन इंटरनेशनल वाटर में पेरोलिंग करना ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टास्क हो जाता है कंट्रीज का। और अगर india वहाँ पे पेरोल कर रही है और वहाँ की जो नेवी है, चाइनीज नेवी, अगर वो उस पर क्वेश्चन उठा रही है तो दैट्स अ प्रॉब्लम। ऐसा ही हुआ था आईएनएस अरावत के साथ, जब it was in international waters in South China Sea and Chinese navy ने उनको बोला था कि you shouldn't be here, and then वो ऑलमोस्ट एक बहुत बड़ा इशू बन गया था, but then it did not escalate much because we thought we were in international waters and China, South China Sea में china बेसिकली ऐसे बिहेव करता है कि ये हमारा है, ओके, तो एक वो प्रॉब्लम है कि हमें इंटरनेशनल वाटर्स को सेव करना है ताकि वहाँ के ऊपर से अगर कोई फ्लाइट जारी हो या कोई सिक्योर मैरीटाइम सिक्योरिटी रहे, चाहे कोई भी जा रहा हो वहाँ से, ठीक है। कल को अगर किसी कंट्री का china से झगड़ा हो गया और वो कंट्री india की ट्रेड पार्टनर है और उनका रास्ता मतलब यू नो मान लो हमारा सामान जाता है और अगर साउथ चाइना सी पे china का कंट्रोल है तो फिर वो हमारा ट्रेड रोक देगा, तो इससे हमें नुकसान है, तो वो भी है। और तीसरा रीज़न रीजन ये है कि even though we are not party to South China Sea, लेकिन जो कंट्रीज़ हैं उनके साथ हमारा इंटरेस्ट है। उसका एक एग्जाम्पल हो सकता है वियतनाम। india और वियतनाम के बीच में एक यू नो साइन हुई थी ट्रीटी, ट्रीटी नहीं क्या अग्रीमेंट, कि India will drill for oil, searching oil in the waters near Vietnam. लेकिन बिकॉज china ने इतना दंगा मचाया तो वो deal sort of fell off. और इसके मतलब it was an opportunity for India and Vietnam. Vietnam को भी फ़ायदा होता, india को फ़ायदा होता, लेकिन क्योंकि china इतना अग्रेसर हो रहा था इसीलिए दैट डील वेंट ऑफ। तो that you know our relationship तो हमारी जो ईस्ट एशियन कंट्रीज है उनके साथ जो रिलेशनशिप है वो ख़राब करता है। So these basically are the points that we will cover to answer this question. Okay, तो next let's move on to the next question. String of pearl, हमने ऑलरेडी इसके बारे में बात करी है, हम दोबारा इसके बारे में इस लेक्चर में बात करेंगे। आ, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है कि स्ट्रिंग ऑफ पर्ल है क्या, india को कैसे इम्पैक्ट करता है, india क्या कर रहा है। तो हमने अभी तक कई सारे नेबर्स के साथ डिस्कस किया था और उसमें Chabahar port, you know we are talk we have talked about this when we are talking about Maldives, Sri Lanka, कि हम क्या कर रहे हैं china की स्ट्रिंग ऑफ पर्ल जो थ्योरी है उसके उसको काउंटर करने के लिए हम क्या कर रहे हैं, ये हमने अब तक के ऑलमोस्ट जब भी जितने भी नेबर्स पढ़े उसमें ये डिस्कस किया है। अब बात करते हैं china की ज्योग्राफी के बारे में। वेस्टर्न मोस्ट पॉइंट से लेकर ईस्टर्न पॉइंट तक इस कंट्री की लेंथ है अराउंड 5500 किलोमीटर और नॉर्दर्न पॉइंट से सदर्न पॉइंट तक अराउंड 5000 किलोमीटर। बहुत बड़ी कंट्री है, बहुत लैंड मास है और जैसे कि india के साथ है कि हमारे पास you know बहुत सारे अलग अलग लैंडस्केप्स हैं, है ना। china के पास भी कई तरीके के लैंडस्केप हैं। They have mountains also, deserts also, coast line also, plains also. Another important aspect of China is its population. It used to be one of the most populated country. अब तो India has taken over, but there are 1.4 billion people living in this area. One third of this population is living in urban area. So it's a it's quite a modern country from that point of view. Uh, another very important thing or place you can say geography wise, इसकी जो एवरेस्ट है which is the highest peak in the world, वो नेपाल और china की बॉर्डर पे है, the highest peak. Another aspect of Chinese geography that is very important is China is also known as the land of thousand rivers because thousand different rivers flow through the land. पर उसमें से दो सबसे important rivers जो हैं, they are Yangtze River and Yellow River. इन दोनों रिवर्स के बीच में ही पूरा you know Chinese civilization develop हुई है। यांगसी रिवर जो है it is the third largest river in the world. Okay, अब एक और जो बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, क्योंकि थाउजेंड्स ऑफ रिवर्स जाती है तो it has a very you know China has a very dense forest and जहाँ पर बहुत पिक्यूलियर टाइप के फ्लोरा और फौना है। उसमें से एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है of panda. China owns all the panda in the world and they also use something called panda diplomacy. Basically as a goodwill gesture वो दूसरी कंट्रीज को you know panda देते हैं to you know put them in their zoo, but they don't sell pandas. By the way, all the pandas that exist in the world are owned by China. They only like lease them to different countries. So that is, उसके अलावा एक बहुत you know the reason why we know so much about China is two. एक तो है सिल्क रोड, क्योंकि सिल्क रोड था और वो उस टाइम का जो बोलते हैं ना सबसे इंपॉर्टेंट ट्रेड रूट था, इसलिए कई सारे लोग used to travel to China, you know Persians and Indians, plus वहाँ से भी कई सारे ऐसे लोग थे जो you know पिल मतलब पिलग्रिम्स हो गए या फिर आ, आ, क्या बोलते हैं उनको जो लोग आ, जाते हैं ट्रैवल, एंशिएंट ट्राइब के टाइम के travel bloggers. So we know a lot of people who came from this land to India and around the world they travelled, and उन लोगों ने from that time we know कि this this very centre of the world type of civilization exist in China. Another thing very important is कि हमारे china के पास बहुत सारी रिटर्न हिस्ट्री है, ठीक है। जैसे हमें भी अपनी हिस्ट्री पता है, पर ज़्यादातर हमारी हिस्ट्री लिखित नहीं है, दे कम फ्रॉम फोकलोर्स और you know artefacts. But China में उनके जो एंशिएंट किंगडम्स थे वो लोगों का एक आइडिया था कि दे यूज टू, वहाँ के जो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स है वो बहुत डिटेल में वहाँ की हिस्ट्री लिखते थे, इसलिए we have a lot of written history from you know ancient China. And it उनकी जो आज जो फिलोसफी है वो पॉलिटिकल या रिलीजियस दोनों उस टाइम से आती है, and they have like a huge क्या बोलते हैं ना नॉलेज का भंडार टाइप है। एंड उसमें से एक जो बहुत फेमस है विच इज कन्फ्यूशियस। आपने सुना होगा कन्फ्यूशियस के बारे में। It's you can you can compare Confucius to say Buddha, okay, because the teachings were more about peace and living in harmony and religious and political as well. So this is all about important things that you need to know about China. Let's move on. अब india और china के बीच में बात करते हैं कि कैसा रिश्ता रहा है। India has 3488 kilometre border with China and it is the second largest after Bangladesh. तो बांग्लादेश के बाद सबसे ज़्यादा अगर हम किसी के साथ बॉर्डर शेयर करते हैं तो वो है china. ऑफकोर्स पोरस बॉर्डर है, ज़्यादा अच्छे से डिमार्केटेड नहीं है क्योंकि बहुत ही डिफिकल्ट टेरेन है, ठीक है, पहाड़ है, ठंड है, ग्लेशियर्स है, ठीक है। एफर्ट चल रही है एक लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल बनाने की, but you know there is not clarity क्योंकि इतना आप वहाँ पे फिजिकल बॉर्डर नहीं बना सकते। The Sino India border is divided into three sectors, the western, the middle and the eastern. Five states and UTs that have border with China are Ladakh, Himachal Pradesh, Uttarakhand, Sikkim and Arunachal Pradesh. Moving on, India और china के बीच में दो मेजर रिवर्स हैं, इंडस और ब्रह्मपुत्र, जो ओरिजिनेट होती है china से and then it flows into India. ये दोनों ही india के एग्रीकल्चर प्लेन्स के लिए दो बहुत इंपॉर्टेंट जो है रिवर्स हैं।
उसके बाद china जो है उसकी कोई कोस्ट लाइन नहीं है इंडियन ओशन में और india की कोई कोस्ट लाइन नहीं है पैसिफिक में, इसलिए डायरेक्ट मैरीटाइम इश्यूज नहीं है जैसे हमारे बांग्लादेश के साथ हैं, वैसे कोई इश्यूज नहीं है। इंटरनेशनल वाटर्स में जो भी होता है साउथ चाइना सी को लेकर जो भी डिस्प्यूट है वो अलग है, बट डायरेक्ट कोई डिस्प्यूट नहीं है। 2005 में एक बहुत इंपॉर्टेंट मीटिंग हुई थी जब चाइनीज़ प्रीमियर हू जिंटाओ india आए थे और उन्होंने जो है स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप अग्रीमेंट साइन किया था india और china के लिए। अब now let's move towards talking about evolution कि india और china की रिलेशनशिप स्टार्ट कैसे हुए जब india इंडिपेंडेंट हुआ। तो जब शुरू शुरू में जो फेजेस में बात करेंगे, जो पहला फेज था उसे बोलते हैं पीरियड ऑफ आइडियोलॉजिकल जील, 1950 से 1962 के बीच में। दिस वाज द पीरियड जब दोनों कंट्रीज अभी अभी you know colonial rule से आई थी, तो उनके बीच में एक you know कमराडरी थी, ठीक है, एक, एक चीनी हिंदी चीनी भाई भाई वाला सीन था कि दे बोथ अंडरस्टूड कि हमें हमें हमारी जो सोसाइटी है वो प्लंडर कर दी गई है ब्रिटिशर्स ने, कॉलोनाइजर्स ने, तो दोनों ही जो थी आइडियोलॉजिकली अलाइन हो गई थी anti imperialistic foreign policy goals पे कि कैसे हम ऐसी फॉरेन पॉलिसी करें ताकि इंपीरियलिज्म और ना बढ़े और हम अपनी you know country को रिकवर कर सकें। तो इसलिए दोनों ही कंट्रीज ने क्लोज ऑफ कर दिया था अपनी इकोनॉमी को, पॉलिटिकल को, और दे वर बोथ लुकिंग इनवर्ड। तो इस कारण से दोनों के बीच में एक सॉर्ट ऑफ you know क्योंकि सेम आइडियोलॉजी थी, सेम हिस्ट्री थी, इसलिए एक भाईचारा था। जो इनिशियल फ्रेंडशिप थी india और china के बीच में, वो उनका कमिटमेंट था एंटी कॉलोनियलिज्म पे। दोनों ही कंट्रीज जो थी they were working to make sure कि और जो कंट्रीज कॉलोनियल हैं, अंडर अभी भी हैं इन्फ्लुएंस में, वो फ्री हो जाए। तो दोनों एंटी कॉलोनियलिज्म करना चाहते थे पूरे देश, पूरे you know world में, इसलिए दोनों के बीच में एक दोस्ती सी हो गई थी। उन्होंने बहुत नेशन ने ना रिस्पॉन्सिबिलिटी ली कि वो जो दूसरी कंट्रीज़ हैं एशिया और अफ्रीका में इमर्जिंग कंट्रीज़ जो you know independence चाहती है कॉलोनियल रूल से, उनको सपोर्ट करेंगे so that they can get peace and prosperity. 1954 में india और china ने पंचशील ट्रीटी साइन करी, एम्फसाइजिंग ऑन फाइव प्रिंसिपल्स। क्या थे वो पांच प्रिंसिपल? ये पांच प्रिंसिपल बेसिकली डिफाइन करते हैं, एक तरीके से प्रॉमिस था एक दूसरे को कि हम एक दूसरे की इश्यूज़ में you know दखल अंदाजी नहीं करेंगे, एक दूसरे की सोवरेनिटी को रिस्पेक्ट करेंगे। So this basically was a foundation for principle approach of international relation guiding the future of India China relationship. तो एक तरीके से कैसे रहेगी फ्यूचर में india और china की रिलेशनशिप, उसको गाइड करने के लिए पांच प्रिंसिपल बनाए थे। देन माओ और नेहरू के बीच में ना आइडियोलॉजिकल डिफरेंस आने लगे, क्योंकि Mao started the militant movement and India में Nehru was going for this non violent approach and this created sort of a disturbance in their friendship, specially क्योंकि एक कॉम्पिटिशन सी हो गई थी दोनों कंट्रीज़ के बीच में कि दोनों ही फेस ऑफ एशिया बनना चाहते थे, तो इसलिए उसके कारण भी थोड़ी दोस्ती ख़राब हो गई। फिर नाइनटीन फिफ्टीज़ में और जो नाइनटीन फिफ्टीज़ का एंड था उसमें और सॉर्ट ऑफ डिस्प्यूट होने लग गई, because china tried और ट्राइड क्या, China invaded Tibet. और अब आप देखो दोनों ही कंट्रीज जब स्टार्ट करी थी तो एंटी इंपीरियलिस्टिक थी, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से किसी और देश को हड़पना भी इंपीरियलिज्म कहा जाएगा। तो इसीलिए India of course did not engage in any such thing, but China went away from it and China invaded Tibet. और india ने फिर जो तिब्बत के पॉलिटिकल और रिलीजियस लीडर थे दलाई लामा, उनको धर्मशाला india में यू नो जगह दी जब वो वहाँ से फ्ली हो रहे थे। तो, तो इस बात को लेकर भी जो थोड़ी बहुत उनकी दोस्ती थी वो भी खराब हो गई। फिर नवंबर सिक्सटी, 1961 में नेहरू ने इनिशिएट किया फॉरएवर फॉरवर्ड पॉलिसी, और ये फॉरवर्ड पॉलिसी जो थी इससे बेसिकली चेत गया china, और then there was a war, और Delhi was unprepared, India was unprepared, and because it's a कितना ही तो टाइम हुआ india को इंडिपेंडेंट हुए उसके बाद, लेकिन china की आर्मी ज़्यादा बड़ी थी और बहुत सारे स्ट्रेटेजिक एडवांटेजेस थे, एंड 13 दिन की छोटी सी वॉर में China became came victorious. Now comes the second phase, 1962 से 1990, era of cold peace. Basically ये पीरियड में उन दोनों कंट्रीज के बीच में कुछ बात नहीं हो रही थी, बिल्कुल पीस था, कोई खास बड़ा झगड़ा नहीं हुआ था, लेकिन बातचीत भी नहीं थी। 1962 की सीनो इंडियन रिलेशनशिप जो खराब हुए उसके बाद ना डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप भी कट ऑफ हो गए, एम्बेसडर लेवल पे फाइनली वो रिस्टोर्ड हुए थे 1976 में जाके, ठीक है, 14 साल बाद। वाजपेयी जी जो थे वो उन्होंने फरवरी 1979 में विजिट किया china, एंड उन्होंने एक सॉर्ट ऑफ सिग्नल दिया कि हम शायद फिर से let's start a relationship. It mark the first high level political contact between the two countries in 17 years. 17 साल में पहली बार एक हाई लेवल कॉन्टैक्ट हुआ था दोनों कंट्रीज में, वो भी india द्वारा इनिशिएटेड था। फिर मिड नाइनटीन एटीज़ में as the world approach the end of cold war, क्योंकि कोल्ड वॉर खत्म हो रही थी और इस वक्त तक india जो था वो थोड़ा सा रशिया की तरफ था और was getting a lot of help from Russia, लेकिन कोल्ड वॉर के एंड होते होते USSR you know crumbled, so India को वो जो सपोर्ट था वहाँ से मिल रहा था वो नहीं मिलने लग गया। So it started sort of you know wanting to have a good relationship और good alliance, new alliance with China after the disintegration of USSR. If USSR नहीं है तो अमेरिका की तरफ, यूरोप की तरफ नहीं जाना चाहते थे वो, because you know again same imperialistic power. अब रशिया रहा नहीं, यूएसएसआर तो टूट चुका था, तो then they wanted to sort of you know फिर से start a relationship with China. फिर 1988 में Rajiv Gandhi visited China to kick start the phase of normalisation. Phase of normalisation basically कि दोनों के बीच में अब मतलब हो गई भूली बिसरी बात, भूल जाओ, let's start a new. During this visit he stressed कि हमारे रिश्ते बनने के लिए ज़रूरी नहीं है कि you know हमारी पहले जो बॉर्डर का इशू है वो सॉल्व हो जाए, we can actually have relationship and then work towards you know solving the border dispute, क्योंकि बॉर्डर डिस्प्यूट पे ही पूरा झगड़ा हुआ था, तो और मतलब बॉर्डर डिस्प्यूट एंड जो भी whatever was happening in Tibet, तो बेसिकली india की तरफ से एक it was sort of like कि हम पहले रिलेशनशिप बना लेते हैं, देन मिल बैठ के will solve the border issues, ठीक है। ज़रूरी नहीं है कि जब बॉर्डर इशू सॉल्व हो जाएंगे तभी हम बात करना चालू करेंगे। फिर फॉलोइंग राजीव गांधी की विजिट एक China India China joint working group establish हुआ था, जिसने basically the whole purpose of this J W G was to solve the boundary dispute, ठीक है। तो फिर फेज थ्री आया, post cold war era 1990 onward, ठीक है। पोस्ट कोल्ड वॉर एरा में india और china के रिलेशनशिप थोड़े से नॉर्मलाइज हुए, दोनों जो कंट्रीज है वो एक दूसरे को you know due respect देने लग गई, क्योंकि दोनों के शेयर्ड इंटरेस्ट थे एक दूसरे में। China was a great market for India, India was a great market for China. Uh, India could get a lot of things from China and China could gain a lot, stand to gain so much from India. तो अपनी पॉलिटिकल व्यूज़ को साइड रख के दोनों कंट्रीज ने अपने इकोनॉमिक इंटरेस्ट के लिए you know एक रिश्ता बनाया। india ने जो है अपनी नई इकोनॉमिक पॉलिसी चालू करी नाइनटीन नाइन्टीज़ के बाद, जिस was very similar to that of China, क्योंकि china की ग्रोथ दिख रही थी और india की नहीं दिख रही थी, ठीक है। तो India sort of also started doing the same thing that China was doing. उसके बाद फाइव बॉर्डर पैक्ट साइन किए गए थे कि जिससे जो डिस्प्यूटेड एरिया है वो मैनेज हो सके। 1993 में एक अग्रीमेंट साइन हुआ maintenance of peace and tranquillity, okay. ये बेसिकली आइडिया ये था कि कैसे तो भी हम वॉर ना हो सके फिर से, उसके लिए कैसे हम एक अग्रीमेंट साइन करें कि जो भी हो इशू डिस्प्यूट का उसको सॉल्व करते रहेंगे, but let's maintain peace at the border. तो formally accepted line of actual control के कॉन्सेप्ट पर बात हुई थी, एक्सेप्ट किया गया था। फिर एम्फेसाइज किया गया था कि पीसफुल सॉल्यूशन निकालें बॉर्डर डिस्प्यूट के और कोई यूज ना करे फोर्स का, ठीक है, थ्रेट ना दे एक दूसरे को, वेपन यूज ना करे, लड़ाई पे ना आए और बैठ के डिप्लोमेटिकली बातचीत करके बायलेटरली जो है सॉल्व करने की कोशिश करें। तो क्या था मेन फाइव पॉइंट जो थे 1993 पीस एंड ट्रैंक्विलिटी एग्रीमेंट के? सबसे पहले स्टैब्लिश करेंगे मिलिट्री एक्सपर्ट ग्रुप, जो कि दोनों कंट्रीज के मिलिट्री एक्सपर्ट्स मिलेंगे। फिर ये जो ग्रुप होगा ये जो है जॉइंट वर्किंग ग्रुप को असिस्ट करेगा ताकि you know कहाँ कहाँ पे डिस्प्यूट है, कहाँ पे लड़ाई हुई है, उस चीज़ को you know outline करने के लिए। दोनों जो है ट्रूप्स को रिड्यूस करेंगे बॉर्डर पे, कॉन्फ्लिक्ट को अवॉइड करने की कोशिश करेंगे और जो डिफरेंसेस हैं दोनों india और china के व्यूज़ में on line of actual control उसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। फिर 1996 में अग्रीमेंट हुआ on confidence building measures. CBM हम जानते हैं क्या होता है, जब दो कंट्रीज के बीच में वॉर होती है तो जब रिलेशनशिप रीस्टैब्लिश करने की कोशिश की जाती है तो कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स किए जाते हैं, क्योंकि बिकॉज ऑफ द वॉर और डिस्प्यूट दोनों के एक दूसरे के ऊपर भरोसा नहीं है, तो एक तरीके से ये वो स्टेप्स होता है rebuilding that confidence in each other. तो उसमें आउटलाइन किया गया, outline measure to clarify line of actual control and set limits on military and armament with aircraft restrictions within the 10 kilometer of LAC. तो पहले वाले जो 1993 वाला था उसमें बोला था कि भाई अपनी अपनी मिलिट्री कम करो, दोनों ट्रूप्स, एक जॉइंट वर्किंग ग्रुप बनाएंगे, उस पर बात करेंगे। अब नाइनटीन सिक्सटी, 1996 में उन्होंने क्या बोला कि सबसे पहले तो मैप्स एक्सचेंज करेंगे एक दूसरे से। आप देखो थोड़ा थोड़ा करके आगे बढ़ रहे हैं। तीन साल बाद मिले तो फिर बोला कि अच्छा एक दूसरे, क्योंकि अब ये बहुत डिफिकल्ट टेरेन है ना, जो बॉर्डर है china और india की, स्पेशली जो तिब्बत वाला रीजन है वहाँ पर पहाड़, ग्लेशियर, तो वहाँ पे क्लैरिफिकेशन भी दोनों कंट्रीज़ के पास नहीं है कि you know अगर हम बोल रहे हैं कि भाई ये लाइन है, इधर india है इधर china है, तो लाइन फिजिकली कहाँ से जाती है, it's very difficult because mountains है, ज़्यादा पॉपुलेशन वहाँ पे नहीं है। कोई गाँव वाँव होता तो आप कर सकते हो कि you know ये वाला गाँव है आधे में कट गया तो भाई ये पूरा इधर दे देते हैं, अगले वाले गाँव को हम india को दे देंगे, ऐसा कर सकते हैं। लेकिन ये इतना इनहेबिटेड एरिया है नहीं, तो थोड़ा सा you know maps में भी क्लैरिफिकेशन नहीं था। तो दोनों जो कंट्रीज़ है वो एलएसी का मैप एक्सचेंज करेगी। उसके बाद दोनों ही मिलिट्री जो हैं आसपास बॉर्डर के उसको कम करेंगी। सीलिंग ऑफ मिलिट्री एक्सरसाइज, कितनी मिलिट्री एक्सरसाइज साल में हो सकती है उसके ऊपर एक सीलिंग लगाएंगे। देखो मिलिट्री एक्सरसाइज के साथ क्या प्रॉब्लम है, आप एक तरीके से मिलिट्री एक्सरसाइज को बोल सकते हो कि सामने वाली कंट्री लड़ने के लिए प्रिपेयर हो रही है, तो अगर आप किसी को लड़ने के लिए प्रिपेयर होते हुए देखोगे तो डर बना रहता है ना कि हम ही से तो लड़ने के लिए प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो आपको भी फिर you know you have to be prepared. तो दोनों ही अगर अपनी प्रैक्टिसेस कम कर देंगे तो उससे कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। नो फ्लाइंग जोन लगाया कि भाई दस किलोमीटर एलएसी के दस किलोमीटर तक कोई प्लेन नहीं आएगा, क्योंकि अगर क्या होता है कि सामने से प्लेन आता हुआ दिखता है तो किसी भी कंट्री को लग सकता है मे बी उनको सतर्क रहना पड़ेगा ना, क्योंकि प्लेन दिखा मतलब कुछ भी हो सकता है, तो they have to be active all the time. तो इसलिए दोनों ने डिसाइड किया कि कोई प्लेन लेके ही नहीं आएंगे बॉर्डर के पास में। एंड नो वॉर पैक्ट, कि भाई जो भी हो जाए, जितनी भी इश्यूज हो जाए, हम वॉर पे नहीं जाएंगे। फिर 2003 में प्राइम मिनिस्टर वाजपेयी की जो विजिट थी उसके बाद एक स्पेशल रिप्रेजेंटेटिव्स you know appoint किए गए ताकि वो बॉर्डर डिस्प्यूट के ऊपर जो प्रोसेस है उसको तीन स्टेजेस में कंप्लीट कर सके। सबसे पहली जो स्टेज थी वो ये था कि हम आ, उन पॉलिटिकल लॉज और आइडियोलॉजीज को कंफर्म करेंगे जिसके बेसिस पर हम ये करने वाले हैं, राइट। अगर दोनों ही कंट्रीज इंटरनेशनल लॉ को नहीं मानती है, ठीक है, तो फिर डिस्प्यूट कभी सॉल्व ही नहीं होगा। हम दोनों को सेम आइडियोलॉजी पे आना पड़ेगा कि हाँ ये यहाँ पे you know ब्रिटिशर्स ने ये लिखा था, ये अग्रीमेंट हुआ था, इन बेसिस पे अग्री करना पड़ेगा इन डॉक्यूमेंट्स पे, तभी हम कुछ आगे डिस्कस कर सकते हैं, राइट। तो ब्रॉड प्रिंसिपल और पॉलिटिकल पैरामीटर्स जो है रिजॉल्व करने के लिए उस पर अग्री करेंगे। सेकंड स्टेज में जो है नेगोशिएट करेंगे एक फ्रेमवर्क, ताकि जितने भी डिस्प्यूट वाले एरियाज है उसको एक एक करके मे बी लाइक डिवाइड कर सकें कि हाँ ये वाला एक इशू है, ये वाला एक अलग इशू है। And third, delineating the border on maps and on ground, कि मैप पर और ग्राउंड पर दोनों पे वो क्लैरिफाई कर दे कि ये बॉर्डर है, है ना। तो ये तीन स्टेजेस में सॉल्व करने के लिए बॉर्डर डिस्प्यूट ये कम बनाया गया था। फिर 2005 में protocol for implementation of military confidence building measure. तो अभी तक जो हो रहा था it was more और less you know civil, but अब मिलिट्री के दोनों मिलिट्रीज के बीच में कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर था, जिसमें जो 1993 और 1996 में जो अग्रीमेंट्स हुए थे उसको आगे बढ़ाने की बात थी। 2005 में मनमोहन सिंह एंड वेन जियाबाओ की समिट हुई और तीनों दो हज़ार नाइनटीन नाइंटी थ्री, नाइंटी सिक्स और 2005 में जो पैक्ट्स हुए उनके ऊपर बेसिकली कैसे काम कर रहे हैं और आगे क्या करने की ज़रूरत है। और बेसिकली अभी तक जो ये बात चल रही थी ना, ये बहुत मिलिट्री लेवल पर चल रही थी। अब उसका थोड़ा पॉलिटिकल कनोटेशन की ज़रूरत थी कि you know to address the political aspects of political aspects as in कि भाई india, जैसे china को ये थी ना कि आपने हमारे यहाँ के जो ये है तिब्बत के लीडर, उनको आपने you know अपनी जगह पे अपने कंट्री में रिफ्यूज दिया हुआ है, तो ये जो ये पॉलिटिकल इशू था। अब उस पर भी तो बात करना ज़रूरी ना कि भाई हम India had to explain and China had to sort of also understand why this is happening, है ना। तो वो पॉलिटिकल अग्रीमेंट जो एस्पेक्ट्स है उस पर you know बात करने के लिए स्पेशल रिप्रेजेंटेटिव बनाए और फिर एक साइन हुआ agreement political parameters and guiding principle for the settlement of India China boundary question. ठीक है, इसकी फर्स्ट स्टेज का नेगोशिएशन हो गया था, क्योंकि देखो बाउंड्री तो चलो फिर भी एक बार हम खींच देंगे, पर जो पॉलिटिकल डिस्टर्बेंस थे दोनों के बीच में वो ये थे कि china को लगता था कि we we are harbouring you know these people who are enemies of the Chinese state, whereas India felt कि uh, if India का थोड़ा सा इस टाइप का था कि ऑफ कोर्स हमारी आइडियोलॉजी ही ऐसी रही कि अगर कोई हमारे द्वार पे आता है तो हम उसे मना नहीं करेंगे, ओके, और दूसरी बात कि there was also this blaming कि you only created the issue, उसी के कारण you know migration हुआ है, अदरवाइज अगर तुम ये इशू नहीं करते तो होता ही नहीं। तो वो पैरा जो जो बोलते हैं ना पॉलिटिकल जो इश्यूज थे उसको भी सॉल्व करने की जरूरत थी। 2012 में working mechanism for consultation and coordination of India China border affairs हुआ, इस्टेब्लिश हुआ to improve the information exchange. दोनों के बीच में बॉर्डर रिलेटेड इश्यूज जो थे उसमें जो ज्ञान था, इंफॉर्मेशन थी दोनों साइड से, वो शेयर करने की बात हुई। 2013 में border defence cooperation agreement sign हुआ, जिसने डिसाइड किया गया कि बॉर्डर में स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी, इंफॉर्मेशन शेयरिंग और socio economic aspects of L A C, मतलब कि जो कम्युनिटीज़ वहाँ पे एग्जिस्ट करती है, जो इतने सालों से एक दूसरे से कनेक्टेड है एक सोशल इकोनॉमिक मैटर में, क्योंकि ऑफकोर्स india के सेंटर से you know Kashmir के जो वो डीप डीप माउंटेन है वहाँ पे चीज़ें पहुँचाना बहुत डिफिकल्ट है एज कंपेयर टू china से लेके आ जाना, मतलब you know, तो कहीं कहीं पे एक्सेसिबिलिटी नहीं है, तो अगर वहाँ पे china की साइड से एक्सेसिबिलिटी आसान है तो then they should work together, right. कि uh, तो उसको लेकर कि you know जो सोशो इकोनॉमिक एस्पेक्ट है लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल का, वहाँ पे जो कम्युनिटीज रहती है आसपास, तो उस पर भी बात हुई। सो, फिर ये बी डी सी ए जो 2013 में साइन हुआ उसमें कौन से you know सात मेन पॉइंट्स थे। एक तो एनुअल डिफेंस डायलॉग होगा, ठीक है, रेगुलर फ्लैग मीटिंग होगी, फ्लैग मीटिंग मतलब दोनों के जैसे वाघा बॉर्डर कैसे है, रेगुलर डिफेंस मिनिस्टर मीटिंग होगी, बोथ विल फॉलो रिस्ट्रेन, ठीक है, कोई भी कंट्री जो है आगे बढ़ के आ, कुछ छेड़खानी नहीं करेगी, मिलिट्री फोर्स का इस्तेमाल नहीं होगा, no falling in areas where LOC is not clear, जो एरियाज अभी तक क्लियर नहीं है वहां पर कुछ भी आप करोगे नहीं, कुछ बनाओगे नहीं, कुछ हंटिंग या क्रिएशन, रोड बिल्डिंग ये सब नहीं करोगे। इंफॉर्मेशन एक्सचेंज होगी मिलिट्री द्वारा, so that better the the place is very harsh, तो उसको कैसे अच्छा बनाया जा सके, कैसे इजीली बॉर्डर डिस्प्यूट को सॉल्व किया जा सके, इसके लिए इंफॉर्मेशन एक्सचेंज होगी। फिर इनफॉर्मल समिट हुई between Prime Minister Modi and President Xi. April 2018 में Prime Minister Narendra Modi and President Xi Jinping convened their initial informal summit in Wuhan, China. Following that, their second informal summit occurred in Chennai, India in 2019. अब ये देखो इनफॉर्मल मीटिंग्स है, मतलब कि वो वहां पे मिलने के लिए नहीं गए थे। It was not like they they did not come there to meet each other, किसी और चीज के लिए मिल रहे थे तो साइड में होके बात कर रहे थे, इसलिए इसे इनफॉर्मल समिट कहा जाता है। Both meetings primarily aimed at exchanging views on crucial bilateral and global issues. दोनों ही मीटिंग में किस चीज की बात हुई कि कैसे जो बायलेटरल और ग्लोबल इश्यूज है उनके ऊपर india और china कैसे मिलकर काम कर सकते हैं, इस बात को लेकर बात हुई। They encompassed extensive and extensive and friendly discussions on overarching long term strategic global and regional matter. ठीक है, कि कैसे हम एक फ्रेंडली डिस्कशन कर सकते हैं उन इश्यूज पर जो कि दोनों ही कंट्रीज को परेशान कर रहे हैं या दोनों के लिए ही अच्छा है ऐसा करना, उन चीज़ों पर कैसे बातें हो सकती है। Additionally the leaders shares insight on their individual approach to national development, क्योंकि दोनों ही कंट्रीज, जैसा मैंने आपको बताया कि China was China was very much focus on the idea of economic development and उसके बाद india also followed suit. तो एक तरीके से दोनों कंट्रीज के लीडर्स ने ये भी चीज़ शेयर करी कि भाई कैसे हम एक दूसरे को you know what are the policies we are both following और किससे क्या फ़ायदा हो रहा है एक तरीके से, uh, तो क्या हम एक दूसरे को इस तरीके से शेयर uh, कर सकते हैं। फिर 2020 मई में एक अग्रेसिव इनकाउंटर हुआ सीनो इंडियन बॉर्डर पर, including the clashes in Ladakh, Galwan valley. तो उस टाइम तक 2019 तक 20 तक फिर भी सब कुछ ठीक था, बट then कोविड के बाद से we are seeing a lot of you know झगड़ा। While engaging in significant trade collaboration, there is unsettling border conflict persist.
इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे india और china का ट्रेड बहुत बढ़िया चल रहा है, कोई रुकावट नहीं, कुछ प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन हमेशा कुछ ना कुछ बॉर्डर पर डिस्प्यूट होते रहते हैं, creating a situation where both nation stand as formidable rivals. ठीक है, दोनों ही बहुत स्ट्रांग है मिलिट्री वाइज, दोनों ही न्यूक्लियर पावर्स हैं, दोनों की मिलिट्री बहुत स्ट्रांग है। तो एक तरफ तो ट्रेड बहुत बढ़िया चल रहा है, पर दूसरी तरफ ये छोटे छोटे जो स्कर्मिशेस होते रहते हैं, इससे बार बार जो है वो रीइग्नाइट होती रहती है दुश्मनी। China's rise in is viewed as a threat. अब क्योंकि china इतना स्ट्रांग होते जा रहा है इकोनॉमिकली, इकोनॉमी तो उनकी बहुत ज़्यादा बड़ी है हमसे, राइट, कंपेयर टू, तो ये एक तरीके से उनका सडनली ग्रो होना india के लिए एक थ्रेट बन चुका है, स्पेशली india का नेबरहुड में पाकिस्तान, china, रशिया नक्सस, ठीक है, ये तीनों कंट्रीज मिलके जो है एक नक्सस बना रही है एक दूसरे को। Basically China is using Pakistan against India, Russia is supporting Pakistan and you know China against India, और जब भी कोई ज़रूरत पड़ती है तो ऑफकोर्स मतलब एक तरीके से दुश्मनी भी अंडर एक हल्की सी दोस्ती की परत है, पर नीचे दुश्मनी ही दुश्मनी है। India adopts policies of internal and external balancing, developing capacities and forming strategic partnership with countries. India क्या करता जा रहा है इसके साथ साथ कि सामने सामने तो china के साथ भी लाइक हाँ हाँ ठीक है ठीक है let's solve issue, let's solve issue, but पीछे से there is this feeling of threat जो आ रही है, इसलिए वो यूएस, जापान, न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया के साथ मिलकर क्वाड एंड एक्सिस जैसी ऑर्गेनाइजेशंस you know के साथ काम कर रहा है ताकि वो china के बढ़ते हुए थ्रेट को काउंटर कर सके। Regular interactions at the highest political level have not resolved shared boundary issues. Even though Prime Minister और प्रेसिडेंट्स कितनी बार मिल चुके हैं फॉर्मली इनफॉर्मली, लेकिन ये जो बॉर्डर इश्यूज है ना वो सॉल्व नहीं हो पा रहे। और high highlighting the recurrent of theme of conflict and cooperation in bilateral relationship. तो बेसिकली पेंडुलम की तरह दोनों कंट्रीज, दो पेंडुलम ले लो तो कैसे टकराते हैं फिर वापस ठीक दूर चले जाते हैं, फिर टकराते हैं, ऐसे ही कुछ रिलेशनशिप india और china का है कि बात करते हैं तो थोड़ी सी फ्रेंडशिप होती है, दोनों की तरफ से एक एफर्ट दिखती है, पर लेकिन फिर बॉर्डर के ऊपर कॉन्फ्लिक्ट हो जाता है, फिर कहीं और कोई कॉन्फ्लिक्ट हो जाता है और उसमें फिर वो नीचे की एनिमोसिटी दिख जाती है। और दोनों ही कंट्रीज सामने से तो ओके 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 कर रहे हैं, पर पीछे से अपनी अपनी you know दोस्तियां बनाए जा रहे हैं इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे कुछ इस तरीके की कि अगर कल को झगड़ा होता है तो you know they have their alliances done. Now let's talk about commercial diplomacy. Diplomacy क्या होता है? जब भी दो कंट्रीज के इंटरेस्ट क्लैश करते हैं, ठीक है, उन्हें दोनों कंट्रीज को कुछ चाहिए पर पॉसिबल नहीं है, तो वो कंट्रीज फिर फाइट करने लग जाएगी, राइट। तो फाइट ना हो, क्योंकि फाइट करने से, वॉर पे जाने से तो दोनों कंट्रीज का नुकसान होगा। तो कई बार कंट्रीज मॉडर्न टाइम में क्या करती है, नॉन फॉर्मली बिना मिलिट्री के डायलॉग के थ्रू, डिप्लोमेसी के थ्रू इन प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने की कोशिश करती है, कुछ इस तरीके से कि दोनों कंट्रीज़ के इंटरेस्ट भी पूरे हो जाए और झगड़ा भी ना हो, ठीक है। तो उस तरीके को हम डिप्लोमेसी कहते हैं। कई अलग अलग टाइप की डिप्लोमेसी होती है। india और china जो है वो एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है कमर्शियल डिप्लोमेसी का, मतलब कि उनके बीच में जितने भी झगड़े हैं वो सेकंड सीट, बैक सीट ले लेते हैं, क्योंकि कॉमर्स दोनों कंट्रीज़ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इकोनॉमिक और कॉमर्स रिलेशनशिप चलाने के लिए india और china के बीच में कई सारे डायलॉग मैकेनिज्म है। उसमें से सबसे पहला है जॉइंट इकोनॉमिक ग्रुप, जो कि दोनों कंट्रीज़ के कॉमर्स मिनिस्टर लीड करते हैं। फिर जॉइंट वर्किंग ग्रुप है ट्रेड के ऊपर, इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी के ऊपर, कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, हाई टेक्नोलॉजी के ऊपर। तो कई सारी अलग अलग कमिटीज़ बनी हुई है अलग अलग एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट के लिए कॉमर्स से रिलेटेड। china जो है वो india का प्राइमरी इंपोर्ट पार्टनर है, सबसे ज़्यादा, स्पेशली सब पिछले पंद्रह सालों में बहुत ज़्यादा इम्पोर्ट आता है india में china से। Despite India's attempt to decrease the reliance, India ने बहुत कोशिश करी है कि वो अपना रिलायंस जो डिपेंडेंस है china के ऊपर उसको कम कर सके, इसलिए उन्होंने कई सारे दूसरी एशियन कंट्रीज़ के साथ में एफटीए भी साइन करे हैं, कंबोडिया, लाओस, वियतनाम, ताकि वहाँ से हम चीज़ें इंपोर्ट कर सके। लेकिन उसके बावजूद भी china का इंपोर्ट पोर्शन जो है india में बड़ा ही है। At this now here you can see 2017 18, 18 19, 19 20, 20 21 और 21 22, एंड ये यहाँ पे नंबर दिए हुए हैं कि कितना एक्सपोर्ट हो रहा है। तो यू सी यूएस बड़ा बड़ा, थोड़ा सा कम हुआ कोविड, अब एकदम से बढ़ गया। Same it was more for China and it kept decreasing because यहाँ पे इकोनॉमिक स्लो डाउन हो गया था china में, फिर इधर तरफ पे कोविड आ गया था। लेकिन जैसे ही कोविड रिस्ट्रिक्शन खत्म हुए, suddenly you know it jumped, almost have come equal to US. And if you see in like uh, partners, even though हमारा इतना झगड़ा होता है china के साथ में, फिर भी second biggest partner in terms of export and import. अब यहाँ पे देखोगे जब यूएस की बात करते हैं तो we are in surplus, trade surplus means what, हम इंपोर्ट कम करते हैं, एक्सपोर्ट ज़्यादा करते हैं, पैसे कमाते हैं, तो इसीलिए मतलब उनसे प्रॉफिट में है, तो इसलिए हमारा यूएस के साथ में ट्रेड सरप्लस है। लेकिन वहीं china के साथ में we are in trade deficit. क्यों? क्योंकि हम इंपोर्ट बहुत ज़्यादा करते हैं और एक्सपोर्ट बिल्कुल नहीं करते हैं, एंड इट्स क्वाइट सिग्निफिकेंट, छोटा मोटा डेफिसिट भी नहीं है। ट्रेड डायनामिक्स की बात करते हैं, दोनों कंट्री के बीच में क्या चल रहा है। Import trends for China, China का even though economic slow down हुआ, सप्लाई चेन में डिसरप्शंस हुए, लेकिन फिर भी 2021-22 में china का एक्सपोर्ट इंपोर्ट जो है वो एक प्री कोविड लेवल, कोविड के पहले वाले लेवल से भी ज़्यादा हो गया।
What are the share, share क्या है इंपोर्ट का? 2020-21 और 21-22 में 16 और 15% शेयर था। मीन्स जो टोटल इंपोर्ट होता है कंट्री का उसमें china का शेयर इतना था। डिपेंडेंस ऑन china, india जो है बहुत सारी नॉन ऑयल मर्चेंडाइज के लिए डिपेंड करती है, क्योंकि देखो अब यूएई के बाद second largest is China only, but UAE से हम पेट्रोल लेते हैं, तो इवन नॉन पेट्रोलियम मर्चेंडाइज में भी जो टोटल इंपोर्ट है उसका 25% बेसिकली प्लास्टिक एंड इलेक्ट्रॉनिक्स वगैरह है, which is huge. What are the key import items, हम क्या इंपोर्ट करते हैं china से? Active pharmaceutical ingredients, chemicals, plastic items, electronic goods, ये मेन इंपोर्ट्स हैं। एक्सपोर्ट डायनेमिक क्या है india के साथ में? एक्सपोर्ट जो है वो बड़ा है, है ना, 2020-21 में 16 बिलियन, सॉरी 21 बिलियन था as compare to last financial year 16.7, तो 16.7 से बढ़कर 21.2 बिलियन पर आ चुका है। लेकिन फिर भी इसके बावजूद भी india का despite growth it remains considerably low, ठीक है, बहुत इंप्रूवमेंट हुआ है, लेकिन फिर भी जो कंपैरिजन में हमारा एक्सपोर्ट उनसे बहुत कम है। हम क्या एक्सपोर्ट करते हैं china को? Yarn, copper, ores, organic material, chemicals. Burgeoning bilateral trade imbalance. अब ये जो ट्रेड इंबैलेंस है ना, ये india को बेसिकली बहुत अखर रहा है। क्यों? क्योंकि इससे क्या होता है कि जितना ज़्यादा ये डेफिसिट एक्सपांड होगा उतना ही हम ज़्यादा china पे डिपेंडेंट हो जाएंगे और उतना ही ज़्यादा वल्नरेबल हो जाएंगे in case a war breaks out. The deficit balloon approximately 73.3 billion in the year 21-22. 21-22 financial year में 73.3 थे और 2023 में एक्सपेक्टेड था कि ये हंड्रेड मिलियन डॉलर क्रॉस कर जाएगा। तो बढ़ ही रहा है और बढ़ने की संभावना है, और जितना ज़्यादा बढ़ता जाएगा उतना ही you know problems होती जाएगी। अब बेसिकली आप समझ सकते हो ना, दो कंट्रीज के बीच में एनिमोसिटी है, लेकिन दोनों कंट्रीज ट्रेड को लेकर आ, कोई you know they don't want to stop the trade, लेकिन उसमें एक कंट्री दूसरी कंट्री के बहुत ज़्यादा डेफिसिट में है, तो फिर अगर इस केस में ऐसा होता है, झगड़ा होता है, तो किसके पास कौन हारेगा, right? You can understand this dynamic. तो ये ग्राफ हमें बता रहा है कि कितना टोटल शेयर था india का इंपोर्ट में, इंपोर्ट में कितना शेयर था china का और कितने पैसों में कितना एक्सपोर्ट हुआ है, ठीक है। तो this side we have money in billions, so 20 billion, 40, 60, 80, 100, और on that side we have percentage. India की इंपोर्ट का टोटल कितना परसेंटेज china से आता है वो यहाँ पे दिया हुआ है। तो ट्रेंड देखेंगे, वी आर सीइंग कि 2014, 15, 16, 17, 18 तक बहुत बढ़िया चल रहा था, इंक्रीमेंट हुआ था 18 में, लेकिन फिर क्या हुआ, because of economic slow down हुआ china में और उसके कारण कोविड हो गया, कोविड के कारण और कम हो गया, जैसे ही कोविड खत्म हुआ तो suddenly it shot up. Okay, so the amount of money that we were, the amount of business we were having, uh, 2014-15 में 60 था और वो ऑलमोस्ट अब 90 तक पहुंच चुका है। ओके, अब वही बात करें कि परसेंटेज की, कि कितना टोटल परसेंटेज है इंपोर्ट का, तो अगेन सेम पैटर्न, थोड़ा शुरू में वो अच्छा चल रहा था, फिर इकोनॉमिक और ये कोविड हुआ, इकोनॉमिक क्राइसिस हुआ तो कम हुआ, और उसके बाद देखो आज, आज भी बहुत सिग्निफिकेंट अमाउंट है, ठीक है, ऑलमोस्ट 15% पे एवरेज है कि india का जो टोटल इंपोर्ट होता है उसका 15% china से आता है। अब क्या है फैक्टर्स, क्या हो, क्यों हो रहा है ये, ऐसा क्यों हो रहा है कि, कि india भी कोई छोटी कंट्री नहीं है, india के पास भी बहुत कुछ एक्सपोर्ट करने के लिए, लेकिन क्यों एक्सपोर्ट नहीं कर पा रहे? दो रीज़न है। एक तो china का जो मैन्युफैक्चरिंग डोमिनेंस है, बहुत सालों से china ये कोशिश कर रहा था कि वो अपनी इंडस्ट्रियलाइजेशन आ सके, क्योंकि china जो है वो डेवलपिंग वाली थ्योरी में बिलीव करते हैं कि the only way to become a rich country is to go through rapid industrialisation. तो उसको करने के लिए basically what China did is कि उन्होंने over the period cheap labour के uh, को प्रोवाइड करके, बहुत सारे इकोनॉमिक जोन्स बना के, बहुत सारी सब्सिडीज दे के सा, कई सारी मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज अपनी कंट्री में खुलवा ली, ठीक है। और उसके बाद उसे जो बोलते हैं एक तरीके से ग्लोबल हब बना दिया of manufacturing, cost effective cheap labour industrial manufacturing. उसके कारण उनका जो रेंज है कि क्या क्या चीज़ें वो एक्सपोर्ट करते हैं वो बहुत बता, सुई से लेकर कार तक सब कुछ बेचते हैं, फ्रॉम इलेक्ट्रॉनिक्स टू टेक्सटाइल। अब India's dependency on China's goods because raw material जो है वो और फिनिश्ड गुड हम बहुत ज़्यादा वहाँ से लेते हैं और उनके बदले में हम उन्हें ज़्यादा फिनिश्ड गुड नहीं देते, इसीलिए भी मतलब जो प्रोडक्ट हम उन्हें बेच रहे हैं उनकी वैल्यू भी कम है। वहाँ से हमें मिलता है मशीनरी, इलेक्ट्रॉनिक्स, केमिकल्स जिनकी वैल्यू ज़्यादा है, ठीक है, फाइनल प्रोडक्ट्स हैं और महंगे प्रोडक्ट्स हैं, और हम जो बेचते हैं और कॉटन, इनकी वैल्यू कम होती है। तो वो भी एक रीज़न है कि इस डेफिसिट का। उसके अलावा नॉन टैरिफ बैरियर्स, तो एक जब भी दो कंट्रीज के बीच में जो ट्रेड होता है उसको अगर चेक बैलेंस करना हो तो उसके लिए हम टैरिफ्स लगाते हैं, बट china के साथ में ना टैरिफ के अलावा भी नॉन टैरिफ बैरियर्स भी हैं। क्या है, एक तो china की बहुत कॉम्प्लेक्स रिक्वायरमेंट है, रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट की क्या क्या होना चाहिए before you can send your product in Chinese market. China make sure कि चाइनीज मार्केट इजीली अवेलेबल ना हो बाहर के लोगों के लिए, ठीक है। उसके अलावा इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स के वायलेशन बहुत करती है। जैसे ही कोई फ़ोन, लैपटॉप, इलेक्ट्रिक कुछ भी बनता है उसकी फर्स्ट कॉपी सबसे पहले china जाती है, फर्स्ट प्रोडक्ट, और उसको रिवर्स इंजीनियरिंग करके वो उसकी फर्स्ट कॉपी बना लेते हैं। तो वो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स को रिस्पेक्ट नहीं करते। तो उससे क्या होता है कि अगर हमने कुछ यूनिक प्रोडक्ट बनाया तो वो हमसे नहीं लेंगे, वो हमसे एक बार लेंगे, उसको देखेंगे कैसे बनता है और फिर अपनी ही कंट्री में बनाने लग जाएंगे। फिर उसके अलावा लैक ऑफ ट्रांसपेरेंसी, क्योंकि गवर्नमेंट ऐसी है कि इन्फॉर्मेशन को बहुत छुपा के रखती है। इन्फॉर्मेशन मतलब क्या, अगर आपको कुछ भी बिजनेस स्टार्ट करना है china के साथ कि मुझे ना कुछ एक्सपोर्ट करना है china में, तो क्या चाहिए रहेगा आपको उसके लिए? आपको उसके लिए दो इन्फॉर्मेशन चाहिए होगी, वहाँ पे कौन सी चीज़ है जिसको लोगों की ज़रूरत है और दूसरी वो कौन सी चीज़ है जिसकी लोगों की ज़रूरत है और वहाँ पर अवेलेबल नहीं है। ठीक है, ये दोनों चीज़ें पता चलेगी तभी तो आप जाके वो सामान वहाँ बेचोगे, तभी तो आपको प्रॉफिट होगा। लेकिन क्योंकि china अपना कोई इन्फॉर्मेशन देती ही नहीं है तो यूजुअली ये इस तरीके का बिजनेस रिसर्च china में आसानी से नहीं हो पाता है। And this is the one of the reason why जो चाइनीज मार्केट है वो हमारे लिए इतना ईजिली एक्सेसिबल नहीं है। Infrastructure and logistic challenges, India का इंफ्रास्ट्रक्चर जो है एक्सपोर्ट का वो बहुत ढीला है और उसके कारण क्या होता है कि जो जो एक्सपोर्ट करते हैं, जो बिजनेसमैन india से एक्सपोर्ट करते हैं उनको बहुत पैसा लगता है और क्योंकि उनको पैसा लगता है इसलिए वो जो चीज़ बेच रहे हैं वो महंगी हो जाती है और क्योंकि वो महंगी हो जाती है तो वो फिर china के कॉम्पिटेटिव मार्केट में नहीं बिकती है क्योंकि china के पास एक चीपर अल्टरनेटिव हमेशा रहता है। ठीक है, अगर वो वही चीज़ अपने घर में बना सकते हैं सस्ते में तो फिर वो बाहर की चीज़ क्यों लेंगे? तो इसलिए ज़्यादातर लोग भी इस बिजनेस में नहीं घुसते हैं, china में एक्सपोर्ट करना नहीं पसंद करते। अब बात करते हैं cultural and educational tapestry. Tapestry क्या होता है? It's basically like a art in the form of nature, ठीक है, उसको टेपेस्ट्री बोलते हैं। बट यहाँ पे इसका ये मतलब है कि दोनों कंट्रीज के बीच में किस तरीके का कल्चरल रिलेशनशिप रहा है वो समझेंगे। india और china के जो कल्चरल टाइज हैं वो कई सौ सौ साल पुराने हैं, ठीक है। उनके एक्सचेंज हमें 1500 से 1000 बीसी से पता है कि इन दोनों ये दोनों सिविलाइजेशन एग्जिस्ट करती है और इनके बीच में एक्सचेंज चल रहा है। Buddhist pilgrimage including Kashyapa, Matanga and Dharma Ratna played a crucial role in fostering. ये जो बुद्धिस्ट मॉन्क्स थे, पिलग्रिम्स थे, ये जो ट्रैवल करते थे इधर से उधर, ये इनके लिखे के कारण हमें पता है कि इन दोनों सिविलाइजेशन के बीच में टाइज थे। उसके अलावा अब india ने रिसेंटली एक बुद्धिस्ट टेम्पल भी कंस्ट्रक्ट कराया है ल्योंगयांग हेनान प्रोविंस में, honouring the Indian monk that were there. उसमें से एक था Yuang Sheng memorial in Nalanda. Yuang Sheng को मोक्ष देवा भी बोलते हैं। He was a very well known Buddhist Chinese scholar and you know, और जो india में उस वक्त आए थे और दोनों जगहों पर उनका बहुत नाम है वहाँ पे भी। तो इसको, इस कॉमनैलिटी को साथ रखते हुए दोनों ने कमोरेट कमोमोरेटिव स्टैम्प जो है वो प्रोड्यूस करे और this was a huge event क्योंकि एक एक ऐसे you know religious और हिस्टोरिकल फिगर है जो दोनों कंट्रीज़ में रिस्पेक्टेड है। उसके अलावा इंडियन मूवीज़ बहुत फेमस है इन china, स्पेशली सिक्सटीन सेवेंटीज़ में बहुत फेमस हो गई थी। उसके बाद भी कोलेबोरेशन हुए। रीज़न बीइंग कि जैसा कि हमने देखा ना, china अपनी कंट्री को बहुत बंद करके रखती है, उनका फेसबुक अलग है, उनका व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम का सोशल मीडिया सब सब कुछ कम्प्लीटली डिफरेंट है और कौन सी इन्फॉर्मेशन पब्लिक के लिए अलाउड है वो भी यू नो गवर्नमेंट संभालती है। तो ऐसे में क्या होता है, it does not give artistic freedom to people to make good movies, ठीक है, क्योंकि हर मूवी पहले सरकार के पास जाएगी देखने के लिए कि ये हमारे लिए अच्छी है या नहीं। उससे क्या होता है कि uh, मतलब यू नो यू अंडरस्टैंड, अगर आपके पास बहुत रिस्ट्रिक्शन है तो आप अपनी ठीक से अपने आर्ट फॉर्म में काम नहीं कर पाओगे, या you would not want to make something जिससे गवर्नमेंट गुस्सा हो जाए, और आपको तो पता है कि चाइनीज़ गवर्नमेंट कितनी रूथलेस है। तो इसलिए वहाँ का जो मूवी, uh, जो बॉलीवुड सॉरी उनका जो सिनेमैटिक यूनिवर्स है वो थोड़ा सा रिस्ट्रिक्टेड था, और इस कारण से india की मूवीज़ वहाँ बहुत फेमस हो गई, because they could also relate. हमने शुरू में ही देखा था india और china की जो कल्चरल टाइज है, non imperialistic colony, non colonial, ये और जो उनके स्ट्रगल्स रहे हैं वो भी काफ़ी सिमिलर है। स्पेशली आप देखोगे from the point of view of कि दोनों एक समय पे बहुत फ्लरिश सिविलाइजेशन थी, फिर कॉलोनाइजर्स आए, फिर बर्बाद करके चले गए, क्योंकि ये कॉमन सेंटिमेंट है इसलिए uh, काफ़ी रिलेट करते थे मूवीज से। This also is one of the reason why I do not like जब india में जो uh, प्रहलाद निहलानी है ना, is the person who is the director of censor board, जब वो like the reason why people don't like it, I including, कि जब आप ये बोलते हो ना कि ये जो मूवी है इसमें से ये सीन काटना पड़ेगा क्योंकि ये हमारी कल्चरल रिलीजियस भावनाओं को आहत कर रहा है, ये I understand there is certain censoring needed, ठीक है। I understand if you would censor something like you know I don't know something really horrid, बहुत ज़्यादा खून खराबा या ऐसी चीज़ें, आप उसको आप रेटिंग देते हो कि जिनको देखना है नो वही देखें। लेकिन जब आप रिलीज़ होने से मना कर देते हो, कुछ चीज़ों का स्क्रीन पे बोलना ही अलाउड नहीं है, ठीक है, ऐसे में क्या होता है कि you are basically making cinema your propaganda machine, which is what is happening with news media also in India. और China is a very good example of this. China में न्यूज़, मूवीज, सीरियल सब कुछ चाइनीज प्रोपेगेंडा से बनता है, और इसीलिए india डेमोक्रेसी है तो we should not have this, we should not have people from a particular religious association making sure कि हम अपनी मूवीज़ में एक पर्टिकुलर काइंड का मोरल दिखाएं, ठीक है, और आ, कुछ दूसरे काइंड का मोरल अलाउ करें, ठीक है। तो ये this is why many people are not happy with this guy's work, and इसीलिए, और यही कारण है कि इंडियन मूवीज़, क्योंकि हम फ्री हैं, ओपन हैं, इसलिए हमारी जो मूवीज़ है वो कई सारी अफ्रीकन, मिडल ईस्ट और यू नो चाइनीज़ मार्केट में चलती है, क्योंकि वो फ्रीडम थी ये सब यू नो बनाने की। उसके अलावा yoga is a rising popularity. India ने जब से यूएन रेजोल्यूशन से इंटरनेशनल योगा डे बनाया है तब तब से योगा बहुत फेमस हो चुका है। china में भी योगा एट ग्रेट वॉल अभी एक इवेंट हुआ था। Swami Vivekananda cultural and centre जो कि हमने देखा है दूसरी कंट्रीज़ में भी बना है, वो इनॉग्रेट हुआ 2018 में बीजिंग में, जो कल्चरल टाइज फॉस्टर करता है between India and China on music, dance, yoga and you know regular movie screenings वगैरह होती है। क्योंकि you have to also understand one thing.
अगर आप India, north India, south India के लोगों को लो और चाइनीज़ लोगों को लो तो आपको उन दोनों के बीच में बहुत डिफरेंस दिखेगा, ठीक है। बट वहीं आप अगर इंडियन नॉर्थ ईस्टर्न पीपल लो और चाइनीज़ पीपल लो तो आपको बहुत सिमिलैरिटी दिखेगी, है ना। क्योंकि जैसा कि हमने पहले भी इस बात के बारे में डिस्कस किया है कि ये जो बॉर्डर्स है ना, पॉलिटिकल बॉर्डर्स, ये अब आई हैं, लेकिन ये जो कम्युनिटी है ये हज़ारों सालों से एक दूसरे के साथ रह रही है, ठीक है। अभी if you pick up a person from who is living in the Chinese side of Arunachal Pradesh के ऊपर, और वहीं आप तवांग से कोई बंदा उठाओ और उन दोनों को, तो उनके कल्चरल में कितनी सिमिलैरिटीज़ दिखेगी आपको, क्योंकि वो they have existed in the same area for so long, है ना। तो क्या होता है ना कि हम जब कल्चरल टाइज की बात करते हैं तो हम ये भूल जाते हैं कि ये ये इंपॉर्टेंट है इसलिए क्योंकि अगर हम उनके साथ अच्छे कल्चरल टाइज नहीं बना पाते तो वी आर बेसिकली एक अपनी पूरी जो पार्ट है इंडियन सोसाइटी का उसको एलिनेट कर रहे हैं, ठीक है। और ऑफ कोर्स जैसे अब india में कैसा होने लग गया है, एक चीज़ जो मैंने देखी है कि अगर कोई भी अगेंस्ट बोलता है रूलिंग पार्टी के या रिलीजन के, तो उनको ऐसे बोलते हैं जो गो टू पाकिस्तान, ठीक है। And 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 this is so derogatory. उसके बाद अगर मान लो ऐसा ही चलता रहा तो जब नॉर्थ ईस्ट में अगर कोई गवर्नमेंट के अगेंस्ट कुछ बोलता है तो क्या बोलोगे आप उसको, go back to China, then you are only creating more problems. तो इससे ज़्यादा बेटर है कि we should go with the Bangladesh and India वाला अप्रोच कि भाई कॉर्नर पे बॉर्डर्स पे ना हाट मार्केट लगाते, क्योंकि ये कम्युनिटीज हज़ारों सालों से एक दूसरे के साथ ट्रेड करती आई है, हमने फिजिकल बॉर्डर्स बनाई है। तो वैसा ही कुछ अगर हम china के साथ कर सके अरुणाचल वाली और सिक्किम वाली जगह पर, जहाँ जो कम्युनिटीज इतने सालों से रह रही है वो एक्सचेंज कर सके, जो वो करती आई है वो कर सके बिना प्रॉब्लम के, इससे क्या होगा, it will also you know create एक तरीके से integration between the two countries. Otherwise क्या एनिमोसिटी और बढ़ती जाएगी। और जैसे कि हमने देखा है पाकिस्तान, you know दे दे जब उनको कुछ उंगली करनी होती तो वो कश्मीर में दे इंसर्जेंसीज को सपोर्ट करते हैं। वैसे अगर कल को कोई डिमांड हुई लोगों की नॉर्थ ईस्ट में, विच देयर ऑलरेडी इज, अगर आप वहाँ पे वो लोग गवर्नमेंट से कुछ डिमांड कर रहे हैं और उन्हें china की तरफ से फाइनेंस आ जाएगा तो फिर वो टेररिस्ट बन जाएंगे, तो हम अपने ही लोगों को टेररिस्ट बोलने लग जाएंगे, राइट। तो प्रॉब्लम खराब ही होगी। प्लस अगर दोनों कंट्रीज के बीच में इतने गंदे रिलेशनशिप रहेंगे तो बॉर्डर हमेशा सिक्योर रखनी पड़ेगी। इसका ये मतलब है कि मिलिट्री हमेशा बढ़ा के रखनी पड़ेगी इन एरियाज में, जो कि हमने ऑलरेडी देखा है कि it's a very bad thing, specially with respect to you know Meghalaya, Arunachal Pradesh, Assam, वहाँ पर बहुत ज़्यादा मात्रा में मिलिट्री तैनात रहती है और फिर मिलिट्री और जो सिविलियंस के बीच में जो एक्सचेंज होता है वो इतना अच्छा नहीं होता है, ठीक है। और उसके कारण अब क्या होता है, मिलिट्री तो कास्ट क्लास ये सब नहीं देखती है ना कि आप कहाँ से हो, मिलिट्री तो जनरल जनरल होती है, बट तो कई सारे नॉर्दर्न india, सदर्न india के लोग जो है वो तैनात रहते हैं वहाँ पे, और फिर वहाँ की जो पॉपुलेशन है उनके साथ वो जब बदतमीज़ी करते हैं या उनके साथ करनी पड़ती है या करते हैं because some people are bad, या करनी पड़ती है क्योंकि सिचुएशन इज सच, दोनों ही कारण से उनके और लोकल पॉपुलेशन के बीच में एक you know नफरत हो जाती है। और फिर वो नफरत किस तरीके से आ, होती है उससे है ना वो दोनों एक दूसरे को अलग अलग देखने लगते हैं। People of Kashmir see themselves very different from the Indian Army. People of Arunachal Pradesh start seeing themselves as different from, you know, the army. Reason, even though both of them are from the same country, same citizen, ठीक है, पर हो जाता है वो डिफरेंस अगर you know situation tense situation हो बॉर्डर पे तो ये हो जाता है। और इसके लिए अगर इसके लिए दो चीज़ें ज़रूरी है, एक तो गवर्नमेंट की तरफ से स्ट्रिक्ट एक्शन ज़रूरी है कि you know harmony बनी रहे मिलिट्री और लोगों के बीच में, और दूसरी बात कि india और china के रिलेशनशिप अगर अच्छे हो जाएं तो वो प्रॉब्लम अपने आप ही सॉल्व हो जाएगा वहाँ पे, you know you can have good relationship there with their counterpart as well, and हमें भी इतनी मिलिट्री वहाँ रखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। पर of course knowing what we know about China being an very aggressive country, it's not possible, ठीक है। तो उनकी एग्रेसिव होने से हमारे इंटरनल पॉलिटिक्स में भी बहुत you know impact आता है, हमारा रिश्ता नॉर्थ ईस्ट से के लोगों से ख़राब होने लगता है बिकॉज ऑफ दिस. तो अब क्या हो रहा है, because of this issue we actually want to create good ties with China, but it's not happening, है ना। अब एजुकेशन की बात करते हैं, india जैसे दूसरी दूसरी कंट्रीज़ के साथ में है कोलैबोरेशन, हमारे एजुकेशन को लेकर स्कॉलरशिप दी जाती है, वैसे china के साथ भी कई सारे you know twenty five scholarship for Hindi learning are given to student. उसके अलावा भी कई अलग अलग स्कॉलरशिप दी जाती है। uh, केंद्रीय हिंदी संस्था आगरा में वो आते हैं रिसीव करने annually. Embassy maintains an active communication with Chinese universities addressing Indian students' concern. Social media platform like WeChat facilitate the direct contact and connection among the Indian students. WeChat basically जैसे सब जगह व्हाट्सएप चलता है ना, वैसे china का अपना एक ऐप है WeChat, तो उसके मदद से बात की जा सकती है। अगर china india में WeChat अलाउ, क्योंकि अब china में तो व्हाट्सएप चलता नहीं है, ठीक है, अगर china india में व्हाट्सएप WeChat नहीं अलाउ करेगी तो क्या होगा, जो इंडियन स्टूडेंट्स हैं और china में वो एक दूसरे से अपने घर के लोगों से कम्युनिकेट नहीं कर पाएंगे। तो वो सपोर्ट करती है, अगर और भी कुछ ज़रूरत चाहिए रहती है इंडियन सिटीजन्स को china में तो एम्बेसी उनकी मदद करती है। और इसका एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, when I was studying in JNU we used to have a few Chinese students uh, doing international politics with inter, uh, sorry politics with international relations masters. उसमें हमारे साथ कुछ स्टूडेंट्स थे, तो हमारे जो प्रोफेसर थे चाइनीज स्टडी के, वो क्या करते थे, एक लिस्ट पे एक लिस्ट देते थे सारे चाइनीज़ बच्चों को of topics that are banned in China. ये क्योंकि china अपनी कंट्री में ना इन्फॉर्मेशन को बहुत कंट्रोल करके रखती है, they don't want people to know about Tiananmen Square या रेड लोटस और what white lotus, they don't want people to know about this. तो जब भी वहाँ से स्टूडेंट्स india आते हैं तो the they they are basically यहाँ पे फ्री एक्सेस है इंटरनेट की, so they allow those people to you know कि आप ये ये सर्च करो, क्योंकि ये अलाउ नहीं है आपकी कंट्री में सर्च करना, तो यहाँ आए हो तो पढ़ो, you can access free world and you can see a different perspective of life. तो एक वो बहुत मुझे इंटरेस्टिंग लगा था कि जब मैं पढ़ रही थी that I notice. Hindi conferences होती है, मिनिस्ट्रल विजिट्स होती है, चाइनीज़ इंगेजिंग, सो india में भी कई सारे जगह पर चाइनीज़ स्टडीज़ होती है। ICCR administers Hindi chairs at various Chinese universities, further strengthening the language and cultural ties. तो कई सारे जो बोलते हैं कल्चरल जो यूनिवर्सिटीज़ के एरिया है वहाँ पे चेयर्स बैठाते हैं हिंदी के लिए, ताकि वहाँ पे हिंदी पढ़ाई जा सके चाइनीज़ स्टूडेंट्स को। Now let's talk about Bangladesh, China, India, Myanmar Economic Corridor, BCIM, EC. EC क्या होता है economic corridor? Basically it's pathway made for economic purposes. तो लेकिन वो पाथवे ज़रूरी नहीं है कि हाईवे हो, can also have different forms of transportation, train भी चल सकती है। और उसमें दूसरी चीज़ जो इम्पोर्टेंट होती है कि एक तरीके से क्योंकि ये मल्टीपल कंट्रीज़ के बीच में है, ठीक है, तो यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना पड़ता है ताकि इजीली जो भी ट्रैवल कर रहा हो वो एक कंट्री से दूसरे कंट्री के बीच में मतलब you know cross कर सके, तो वो इंफ्रास्ट्रक्चर होता है। उसके अलावा आसपास ये जो इकोनॉमिक कॉरिडोर होता है ना, इसके आसपास के जो गांव आते हैं यहाँ पे उनको भी डेवलप किया जाता है so that they can host the people who are travelling. And उसके अलावा साथ में you know water, gas pipelines वगैरह भी यहीं से जाती है, अगर कोई इलेक्ट्रिसिटी लाइन कुछ है, मतलब कि अगर किसी को ट्रांसपोर्ट करना है तो वो भी इसी के अलॉन्ग साइड बनाई जाती है। तो इस पूरे सिस्टम को इकोनॉमिक कॉरिडोर कहा जाता है। ये 1999 में कनमिंग china में लॉन्च हुआ था। It connects Kolkata, starting from Kolkata, then Bangladesh, then north east India and then Myanmar and then getting into China. एक तरीके से ना इसका एम क्या था, economic integration of sub regions. ये जो रीजन है ना india का, स्पेशली नॉर्थ ईस्ट का ये वाला प्लस china का ये वाला, ये इतने अच्छे से डेवलप्ड रीजन नहीं है, तो इसका इन रीजन का डेवलपमेंट करने के लिए, प्रमोट करने के लिए आ, और इन कंट्रीज़ के बीच में इकोनॉमिक टाइज को स्ट्रॉन्ग करने के लिए ये प्रपोज हुआ था। BCIM की प्रायोरिटी पहले थी TTE, trade, transport and energy. Later it shifted to TTT, trade, transport and tourism. ठीक है, तो उसके पर्पज से ये बनाया गया था, क्योंकि इलेक्ट्रिक मतलब जो एनर्जी की बात हुई थी उसके ऊपर जो प्रोजेक्ट्स थे वो नहीं आ, हो पाए, तो इस कारण से अब उसका शिफ्ट मूव हो चुका है उसकी तरफ। The corridor aims to enhance connectivity in the landlocked areas of Northeast and China sub south western region. तो china का जो साउथ वेस्टर्न रीजन है वो भी ज़्यादा डेवलप नहीं है क्योंकि कटा हुआ है, तो वहाँ पे भी you know development होगा और india का जो नॉर्थ ईस्ट रीजन है, त्रिपुरा, त्रिपुरा, मेघालय, यहाँ पर भी कनेक्टिविटी आएगी। And you have to also understand one thing कि ये जो पाथ बना है, अगर आप इन कंट्रीज के बॉर्डर्स हटा दो, ठीक है, तो ये एक नेचुरल पाथ पहले भी एग्जिस्ट करता था, ठीक है, मतलब जब ये ये देश नहीं थे, तो एक तरीके से this will also sort of bring back the old connection that people of this region had. Because देखो, you could be citizen of India, you could be citizen of China, you could be citizen of Bangladesh, okay, but then before you are that, but then उसके बाद आपकी जो सेकेंड आइडेंटिटी है ना, वो भी इंपॉर्टेंट होती है आपके लिए। तो वो सेकेंड आइडेंटिटीज कई सारी कम्युनिटीज यहाँ पे शेयर करती है, और it is important for neighbours to have that kind of relationship कि वो लोगों की जो सेकेंडरी आइडेंटिटी है उसको रिस्पेक्ट कर सके, ठीक है। पुअर कनेक्टिविटी है इस एरिया में, इसके कारण ये अंडर डेवलप्ड है, तो अगर BCIM success हो जाता है तो कई सारे ऐसे अंडर डेवलप्ड प्लेसेस लिंक हो जाएंगे। Implementation of BCIM would enable member countries to leverage trade complementaries, ठीक है, and spur regional economic growth. तो बेसिकली उस रीजन की जो कॉम्प्लीमेंट्री अपने अपने रीजन का जो एरिया है जो इस इकोनॉमिक कॉरिडोर में पड़ता है उसको डेवलप कर पाएंगे, और वहाँ पे you know एक तरीके से वहाँ के रीजन की ग्रोथ को एक पुश दे पाएंगे। फरवरी 2013 में एक के टू के कार रैली भी हुई थी जिसमें people drove from Kolkata to Kunming, crossing the whole the north eastern part, Bangladesh, Myanmar and then in China. 3000 kilometres है लगभग ये रोड, और it took them, it started on twenty second Feb and ended on fifth March. तो इतने मतलब बारह तेरह दिन के आसपास लगा ये करने में। So this this was a great show, you know. Now India and China are part of many multilateral organizations, ठीक है। uh, तीन such organization that we will discuss which are the most important is, one is BRICS, second is Shanghai Cooperation Organization and third is Russia India China RIC. इन तीनों ऑर्गेनाइजेशन के बारे में जब हम इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस की बात करेंगे उसमें हम डिटेल में इनके बारे में बात करेंगे, but these are the three where India and China work together on multiple forums. The what are the key challenges to India China relationship? पांच मेन इश्यूज चल रहे हैं, ठीक है। Border dispute, China Pakistan nexus, Belt and Road Initiative, geo strategic contest in Indo Pacific and river water sharing. तो एक एक करके डिटेल में हम समझेंगे। सबसे पहले बात करते हैं बाउंड्री डिस्प्यूट की। बाउंड्री डिस्प्यूट के लिए लेट्स अंडरस्टैंड कि बाउंड्री जो हमने बात करी थी कि india और china की जो बाउंड्री है वो तीन हिस्सों में बटी हुई है। This is called as the, this red one is the western sector, then this is middle and then this is the eastern sector. तीनों की अपनी अपनी प्रॉब्लम है। सबसे शांत जो है वो ये वाला मिडिल सेक्टर है। So this is two hundred, two thousand one hundred and fifty kilometre, this yellow one is six twenty five kilometre, यहाँ पे ज़्यादा कुछ इश्यूज नहीं हुए हैं अभी तक। और फिर ये वाली जो है this is one thousand one hundred and forty kilometre. तो इंडिविजुअली डिस्कस करते हैं कहाँ कहाँ क्या प्रॉब्लम है। Now let's talk about the western sector of India China border और वहाँ पे क्या इश्यूज हैं। दो हज़ार एक सौ बासठ किलोमीटर की ये जो बॉर्डर है ये india के लद्दाख और china के शिंजियांग रीजन को सेपरेट करती है। You should read about what is happening in Xinjiang region. हम यहाँ पे डिटेल में उसके बारे में बात नहीं करेंगे, but basically there is a Muslim minority living here and China has been harassing this community, uh, converting them, making them eat pork, you know, removing their religious connotation, religious identity to make them into this subdued Chinese citizenship. और बहुत there's too much happening here with respect to human rights violation, and ये सब all of this they are doing in the name of terrorism, even though कुछ खास वहाँ पे टेररिज्म था नहीं, but they created the links and said कि यहाँ के जो मुस्लिम माइनॉरिटी है ये जाती है पास के कजाकिस्तान वगैरह में और वहाँ से जाके you know train होके आती है, वहाँ से सब गन्स लेके वापस आती है और टेररिज्म करती है। But this is all fabricated to subdue this region. So you should read about it more, very important. The focal point of this territorial dispute is Aksai Chin. Main जो पॉइंट है डिस्प्यूट का वो है अक्साई चिन। दो डिफरेंट लाइंस है। जॉनसन लाइन है 1865 में जो अक्साई चिन को कश्मीर, जम्मू कश्मीर का हिस्सा मानती है, extending it to Kulum mountains. ठीक है, तो इस लाइन के हिसाब से ये रही वो लाइन, ठीक है, इसके हिसाब से ये हिस्सा जो है this comes in India. But if you move on, Macartney McDonald line जो है नाइनटीन एटीन नाइन्टीज़ में डिज़ाइन की गई थी, जो अक्साई चिन को china के कंट्रोल में देते हैं। india जो है वो ऑब्वियसली जॉनसन लाइन को लेजिटिमेट मानता है और china असर्ट करता है कि मैकडोनल्ड लाइन जो है वो राइटफुल बॉर्डर है। करंटली जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है वो india के लद्दाख को china के china से और के अक्साई चिन को सेपरेट करती है। हाउएवर डिफरिंग इंटरप्रिटेशन, क्योंकि दोनों ही कंट्रीज अलग अलग इंटरप्रिटेशन इंटरप्रिटेशन है कि सही बॉर्डर क्या है, इसलिए जब भी वो पेट्रोलिंग पे जाते हैं तो उनके बीच में क्लैशेस होते हैं, because India वालों को लगता है ये india का एरिया है, चाइनीज़ घुस रहे हैं, चाइनीज़ को लगता है ये उनका एरिया है, इंडियंस वहाँ पे आ रहे हैं। तो इसलिए क्योंकि दोनों सही नहीं है दोनों के लाइन, इसके कारण डिस्प्यूट्स होते रहते हैं। जो मिडिल सेक्टर है ये, सॉरी, जो मिडिल सेक्टर है ना ये काफ़ी काम है, यहाँ पे कुछ खास नहीं होता है। 625 किलोमीटर है between India and China, Ladakh to Nepal with Himachal Pradesh and Uttarakhand as the borders. यहाँ पर क्योंकि बॉर्डर दोनों uh, अच्छे तरीके से you know बॉर्डर फिक्स है इसलिए, और क्योंकि ये ऐसा रीजन है जहाँ पे we were also able to create sort of a physical border in a way कि डिस्प्यूट अब नहीं होता है, क्योंकि क्लियर है कौन सा एरिया किसका है, इसलिए ज़्यादा डिस्प्यूट भी नहीं होता है। अब ईस्टर्न सेक्टर इज वेयर 1962 की इंडो चाइना वॉर जो हुई थी वो इसी एरिया में हुई थी। This sector witnessed a full scale war in 1962 attempting to challenge the McMahon line. India की जो बाउंड्री है china के साथ वो इधर 1140 किलोमीटर की है और भूटान से शुरू होती है और फिर म्यांमार के जो ट्राई जंक्शन है वहाँ तक जा, सॉरी india तिब्बत और china के ट्राई जंक्शन है तलू पास, वहाँ तक ये बॉर्डर एक्सटेंड होती है। The McMahon line was proposed by McMahon in the Shimla Accord in 1914। इसके अकॉर्डिंगली इन्होंने क्या किया था, india और तिब्बत और तिब्बत और china की बाउंड्री स्टैब्लिश कर दी कि यहाँ पे india खत्म हो रहा है, यहाँ पे तिब्बत स्टार्ट हो रहा है, यहाँ पे तिब्बत खत्म हो रहा है, यहाँ पे china स्टार्ट हो रहा है। लेकिन 1959 के बाद क्या हुआ, china ने ऑक्यूपाई कर लिया तिब्बत को, तो उन्होंने बेसिकली ये बोला कि वहाँ पे कोई अथॉरिटी थी ही नहीं, आपने पता नहीं किसके साथ साइन कर लिया, because of course they did not they did not validate जो उस वक्त तिब्बतन लीडरशिप थी उसको वैलिडेट नहीं करते थे, इसलिए उन्होंने कहा कि ये जो आ, आपने अग्रीमेंट किया है और जो लाइन ये बनाई है ये एक्चुअली मान्य नहीं है, क्योंकि there was no authority to make this decision. Okay, और इसके कारण क्या कहते हैं, china असर्ट करता है कि अरुणाचल प्रदेश जो है वो साउथ तिब्बत का हिस्सा है और इसके लिए स्कर्मिशेस होते रहते हैं स्पेशली तवांग रीजन में, बिकॉज बॉर्डर डिमार्केशन नहीं है अच्छे से, दो रीजन के कारण, जो एक्चुअल मैकमेलन लाइन के हिसाब से होना चाहिए वो भी अच्छे से डिमार्केटेड नहीं है क्योंकि टेरेन बहुत ख़राब है, लाइक ठीक है डिफिकल्ट टेरेन है, तो वहाँ पे मार्क करना भी मुश्किल हो जाता है और अदरवाइज ऑल्सो अग्रीमेंट नहीं है। china कहता है कि कम से कम तीन बार पिछले छः सालों में उन्होंने क्या किया है, जो एरिया अरुणाचल प्रदेश में आता है india के, उनको उन्होंने अपने नाम दिए हैं, ठीक है। और यूजुअली वो ऐसे भी करते हैं, कम से कम दो रेसिडेंशियल जोन, पांच माउंटेन पीक्स और दो रिवर्स को उन्होंने अपना नाम दिया हुआ है। china असर्ट करता है करीब 90,000 स्क्वायर किलोमीटर ऑफ अरुणाचल प्रदेश, उसको कभी कभी वो जंगजम जंग जांगनान रीजन बोलता है और उसको साउथ तिब्बत के नाम से प्रमोट करता है। जब अपना मैप बनाता है china तो उसमें उस एरिया को वो so called Arunachal Pradesh you know ऐसे लेबल करता है। This act of assigning Chinese name, ये जो एक्ट है इससे पता है क्या होता है, बेसिकली जो यूनिलेटरली अपनी तरफ से अपने आप बिना किसी इशू के, बिना किसी बातचीत के यूनिलेटरली china क्या करता है, इन एरियाज को नाम दे देता है in a bid to basically then say after 10 15 60 years कि ओ ये तो हमारा पार्ट था, हमने तो उसको नाम भी दिया है, देखो बेसिकली हड़पना है ना। The first instance of such revenue incurred in 2017 जब दलाई लामा की विजिट हुई थी। तो बेसिकली ये चालू हुआ था तो शुरू से अग्रेसिव china की पॉलिसीज, और वो हमेशा से ये करते आए हैं। This is not first, they have done it with Tibet and if India was not there they probably would have done it with Nepal and Bhutan also. But ये फर्स्ट टाइम 2017 के बाद you know aggressively हुआ था, क्योंकि uh, दलाई लामा अरुणाचल प्रदेश गए थे और दलाई लामा का एग्जिस्ट करना india में और फ्रीली घूमना on their technically what they think is their land has really you know tickled some bad uh, itch in China's mind. So the Chinese official argue that कि स्टैंडर्डाइजिंग जो हो रही है उस इन नेम की, ये बहुत ज़रूरी है ताकि और स्पेशली क्योंकि ये जनरेशन से ये नाम चलते आ रहे हैं, वहाँ के you know ethnic minority जो वहाँ रहती थी उन्होंने ये नाम दिए, हम नहीं दे रहे। बीजिंग की फॉरेन पॉलिसी प्लेबुक जो है इसमें ये हमेशा एक उनका रहता है जब वो हिस्टोरिकली क्या बोलते हैं नाम दे देती हैं और थोड़ा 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 आगे करके they try to basically show. अब they are not doing anything, they are not entering the place, they are not, they just slowly slowly you know throwing crumbs कि ओह ये this this is the name of this place, फिर ताकि लोगों के you know उसमें बस जाए कि हाँ इस एरियन को तो ये बोलते हैं, और वहाँ पे अपने पॉपुलेशन को छोड़ के जाना, ठीक है, इन्फ्लक्स करना, एक तरीके से इस्टेब्लिश करना अपना प्रेजेंस कि हाँ I am here. और फिर बाद में जब जब ये इशू 10 साल बाद 20 साल बाद उठेगा तो बोलना देखो आप खुद ही देख लो, हमारा तो देखो हमने नाम दिया हुआ है, हमारे तो लोग रहते हैं वहाँ पे, कैसे बोल रहे हो। It's a very encroachment ideology होती है ना उस टाइप की है। फिर ये जो इंपॉर्टेंट रीजन है, this is the Sikkim China Bhutan tri junction, इसे चुम्बा वैली कहते हैं। और यहाँ पे जो है सेकंड सबसे बड़ा इशू होता है because this is Siliguri corridor. हमने बात करी थी चिकन नेक है india का, ये ये कनेक्ट करता है मेनलैंड india और नॉर्थ ईस्ट रीजन को। और यहाँ पर जो एडवांसेस हैं china के वो are to so that they can you know have a strong presence here, so that whenever something happens they can you know destroy this, and then northeast will be cut and then they will be able to take away the northeastern part from India. So this is basically the planning. फिर डोकलम प्लेटू जो है ना, it is a strategic vital 269 kilometre region. 300 kilometre भी नहीं है स्क्वायर किलोमीटर ये रीजन है, पर ये बहुत स्ट्रेटेजिकली इंपॉर्टेंट है और ये भूटान का हिस्सा है। बट डिस्प्यूट में china हमेशा से बोलती है ये कि ये हमारा हिस्सा है। Located at the tri-junction of Bhutan, Sikkim and China, the plateau holds geopolitical importance in the Chumba Valley. ठीक है, मतलब कि आप, आपने पढ़ा होगा पहले कि जब पुराने टाइम में जब वॉर्स होती थी ना, तो जिस भी साइड के पास में हाई ग्राउंड होता था उसकी विनिंग के चांसेस बहुत ज़्यादा थे। वैसा ही सेम इशू है। The reason why they are so interested in Doklam is because Doklam looks over the Chumbi Valley and Chumbi Valley belongs to China. तो अगर कभी वहाँ पे लड़ाई होती है तो we that is not the place where we China would be able to win from us because we have a high ground. तो इसीलिए वहाँ पे वो अपना प्रेजेंस बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। 2017 में एक स्टैंड ऑफ हुआ था जिसमें Indian troops intervened to halt Chinese People Liberation Army soldiers from constructing a road. Bhutan ने हमें नोटिफाई किया था कि china ना रोड बना रहा है वहाँ पे, देख लो, और धीरे धीरे जो जो करते ही इंक्रोचमेंट वो कर रहा है। और उसके बाद you know Indian military went and they stopped कि यहाँ रोड मत बनाओ, this is not your region. And basically झगड़ा तो इस रीजन को लेकर उनका भूटान के साथ है, ठीक है, सिक्किम की तरफ ज़्यादा नहीं है, बट वो एरिया हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और हमें पता है कि china के क्या इंटेंशंस हैं उस रीजन को लेकर। तो इसीलिए उनका you know ये अगेन असर्टिवनेस, वहाँ पे आ, नाम देने लग जाएंगे लोग जगहों को, रोड बनाने लग जाएंगे ताकि अगर कभी झगड़ा हो तो वो बहुत ईजीली उस एरिया को एक्सेस कर सके। और ऑफकोर्स अगर वो हाई पॉइंट को एक्सेस कर लेंगे जो वहाँ का है तो they will not, we won't be able to win against them as easily as we can right now. So this stand off was one one thing that started it. उसके बाद कई सारे हुए। India deems Doklam crucial, justifying the deployment of assertive troops presence. ठीक है, क्योंकि डोकलाम बहुत इंपॉर्टेंट रीजन है india के लिए, तो इसलिए असर्टिव डिप्लॉयमेंट ऑफ ट्रूप्स मतलब क्या, वो ट्रूप्स एक होते हैं बॉर्डर पेट्रोल, ठीक है, और दूसरे होते हैं वो जो लड़ने के लिए जाते हैं, ठीक है, those are to different. तो यहाँ पर उन्होंने उस टाइप वाले ट्रूप भेजे हैं because the importance of this region is very high. Analysts contended that the new Chumbi Valley Road might pose a threat to the Chicken Neck, the narrow Siliguri corridor linking the northeast to India, approximately 500 kilometer away. तो चुम्बी वैली से जो ये कॉरिडोर है ये सिर्फ 500 किलोमीटर दूर है और उस पर उनका प्रेजेंस वो बनाना चाहते हैं, इसीलिए they are making efforts in that region and that's why even India is responding in this manner. India contended that Chinese road project jeopardizes corridor access, while China questioned India's involvement in matter concerning Beijing and Bhutan. China basically India बोल रहा था कि आपके जो कॉरिडोर हम बना रहे हैं उसमें फिर ये इंटरफेयर करेगा या आप जो रोड ये बना रहे हो, लेकिन और china बोल रहा है कि हम और भूटान बात कर रहे हैं ना, तुम क्या उचक रहे हो बीच में। तो this is the conversation. Analysis suggests that China aimed to gain a tactical advantage by preempting settlement negotiation and establishing a presence in Doklam. Basically वो एक तरीके से भूटान के साथ you know कुछ बात करके अपना प्रेजेंस वहाँ पे स्टैब्लिश करना चाहते हैं, क्योंकि भूटान के साथ भी उनकी बॉर्डर डिस्प्यूट चल रही है। अब Bhutan is a very small country, उनके पास इतना पावर नहीं है, तो वो कोशिश कर रहे हैं कि कैसे, मतलब अगर वो भूटान को किसी तरीके से दबाव में ऐसा कर दे कि वो ये एरिया हमें दे दे, तो it will give a strategic importance to China against India, ठीक है, इसीलिए india इतना इंटरेस्ट ले रहा है इसमें। Despite the temporary defusing the crisis on August 28, 2017, disengagement हो गया उसके बाद, लेकिन उसके बाद भी ये एरिया अभी भी बहुत सेंसिटिव है और कभी भी इस एरिया में कुछ भी हो सकता है। अप्रैल और मई China replicated its action from Depsang 2013, Chumar 2014 and Pangong Tso in 2019, physically seizing defined areas along the line of actual control and obstructing Indian patrols. तो ये जो रीजन है यहाँ पे इन्होंने क्या करा, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के पार जाके इन एरियाज को सीज करना चालू किया और वहां पे जो इंडियन पेट्रोल कर रही थी मिलिट्री उसको ऑब्स्ट्रक्ट किया, उनको पेट्रोल नहीं करने दिया, उनको जाने नहीं दिया, ठीक है। और इसमें आपने सुना होगा अब वहां पे मतलब कॉन्स्टेंटली क्लैशेस होते हैं बिकॉज दोनों कंट्रीज जो है अपने अपनी उस उस एरिया को अपने अंडर मानती है। तो दे जब भी वो पेट्रोल करने आते हैं तो ये सामने आके उनको रोक देते हैं कि हमारा लैंड है। बट अब वहाँ पे you have to understand physically उन्हें जो लोग वहाँ हैं मिलिट्री के, इस साइड से india वाले और इस साइड से china वाले, ये लोगों को ऑर्डर मिलते हैं अपने you know जनरल से। They do not have a stake in there, they have been told that this land is there and they must protect it. वहां से भी उन लोगों को यही बोला गया है कि this is our land, they must protect it. जो जो डिस्प्यूट है लैंड का वो पॉलिटिकल लेवल से आ रही है कि नहीं ये अग्रीमेंट सही नहीं है, ये अग्रीमेंट सही नहीं है। तो वहां पे जब जो दोनों कंट्रीज के लोग सामने सामने आते हैं ना, तो दोनों काफी नेशनलिस्ट होते हैं, we protecting our land, we protecting our land, तो they want to fight, okay, and that's the reason why इतना झगड़ा, क्योंकि बोथ द कंट्रीज, खैर China basically is not willing to acknowledge, ठीक है, उनको तो उनका तो एक्सपांशनिस्ट पावर है, उनको तो एक्सपांशन करना ही है, तो वो तो मानने से रहे नहीं, और वो नहीं मानेंगे तो उनकी मिलिट्री चाहे भले कुछ भी हो, they will have to listen to them. So both the countries के लोगों के जो मिलिट्री है उनके अंदर बहुत यू नो नेशनलिस्ट फीलिंग्स है, और वो जब यहाँ पे मिलती है तो झगड़ा होता है। एंड एक तरीके से what I am trying to say is कि पॉलिटिकल लेवल पे old men make decisions but young men on borders die because of it. तो this this is a huge problem that comes from India China dispute. Another problem with this instance was कि डिस्प्यूटेड एरियाज तो हैं, लेकिन अब क्या हो रहा था, जो डिस्प्यूटेड नहीं थे एरिया, जो कंटेस्टेड नहीं थे, उस पर भी china you know हल्ला करने लग गए, वहां पर भी स्कर्मिशेस होने लग गए। uh, 2020 में मई फिफ्थ में एक जो क्लैश हुआ था पेंगोंग लेक के पास, उसके बाद दोनों ही साइड्स ने क्या किया, अपनी मिलिट्री वहां पे और बढ़ा दी उस उस बॉर्डर पर, और उसके बाद दोनों ने अपनी खूब सारे वेपन और सोल्जर्स वहां पे तैनात कर दिए। उसके बाद ये सारे you know इंस्कर्शंस हमने विटनेस किए, Galwan valley, hot spring, Pangong Tso lake, Gogra, Demchok and then Depsang plains in eastern Ladakh. अब प्रॉब्लम ये था ना कि देखो, this is the line which is been demarcated, LAC, ठीक है, है ना। अब ये what what China is doing, आप देखो कि यहाँ से लेकर यहाँ तक the whole way they are creating issues, nuisance. Okay, what this does is it's actually creating a एक तरीके से जहां पर प्रॉब्लम नहीं थी, जो ऑलरेडी फाइनलाइज्ड एरिया है जहां पे दोनों अग्री करते हैं, उस पर भी अपना एक्सपांशनिस्ट पावर के में वो और अंदर जाने की और इंडियन लैंड को ऑक्यूपाई करने की कोशिश कर रहे हैं। जो पेट्रोलिंग पॉइंट्स हैं वो 1970 में एस्टैब्लिश हुए थे गवर्नमेंट ऑफ india की china स्टडी ग्रुप के थ्रू, और जिसपे रूटीनली india पेट्रोल करती है, और ये बात china को पता था। अब जो ओवर जो क्लेम ओवरलैप कर रहे हैं वो है डेप्सांग एंड पैंगोंग लेक, सॉरी वो है Depsang and Pangong Tso lake, but Gogra, hot springs, Galwan valley ये सब एरिया कंटेस्टेड नहीं थे, ये ऑलरेडी पता है कि ये india में आते हैं, पर फिर भी वहां पे हो रहा है। Despite this LAC in Galwan river valley being undisputed, China entered the Indian side. Indian side में वो आ गए और leading to negotiation for a mutually agreed disengagement process. मतलब कि इशू नहीं भी था तो बना दिया। फिर उसके बाद ना बात हुई कि एक बफर जोन बनाएंगे। बफर जोन क्या होता है? बेसिकली जो बॉर्डर होती है फिक्स्ड, उसके कुछ डिस्टेंस तक आ, एक ऐसा no no fire arm zone बन जाता है, उसमें ना तो कोई प्लेन जा सकता है, ना कोई सोल्जर पेट्रोलिंग के लिए जाता है, वहाँ पे वेपन्स नहीं लेके जा सकते एंड सो ऑन, ठीक है। तो एक बफर जोन बनाने की प्लानिंग हुई टू प्रिवेंट फेस ऑफ जो बार बार हो रहे थे। Indian army sought to remove Chinese camp. उसके उस टाइम पे पहली फैटेलिटी हुई 1975 के बाद पहली बार india और china के स्कर्मिश uh, में किसी सोल्जर की डेथ हुई है। And why is this event so serious? Because 1967 में जो सिक्किम में क्लैश हुआ था और 1975 में जो एम्बुश हुआ था china के साथ में, उसके बाद 2020 में ये सेम तरीके के हम you know patterns देख रहे थे, क्योंकि that was the last time somebody died in a skirmish between India and China. So, so you can see why it was serious, because that means एक new era of war is coming up. तो अब क्या ट्रिगर पॉइंट्स रहे हैं china के लिए, क्यों अब इस वक्त china इतना you know उंगली क्यों कर रहा है? एक तो रीजन है कि ये Darbuk Shyok Daulat Beg Oldi all weather road, ठीक है, DSDBO, ये india, ये बेसिकली china और पाकिस्तान के बीच में इकोनॉमिक कॉरिडोर बनाने की बात चल रही है। अब प्रॉब्लम ये है कि india ने कश्मीर की स्टेटहुड जो थी उसको रिवोक कर दिया 1370 आर्टिकल के बाद। तो पहले क्या हो रहा था कि बहुत कुछ चीज़ें वहाँ पे हो रही थी because India का कंट्रोल नहीं था, but this means this revocation basically meant that India was taking things much more seriously and it could put their economic corridor on you know edge. मतलब जैसे हमने बोला ना चिकन वैली, जो अपना चिकन कॉरिडोर है अपना सिलीगुड़ी, वहाँ पे कैसे वी हैव इश्यूज की उसके 500 किलोमीटर पे china है और वहाँ पे वो अपना रोड बना रहा है, वैसा ही कुछ है। तो इनका इकोनॉमिक कॉरिडोर जा रहा है और फिर ये एरिया india के अंडर आता है। सो दे आर वरिड कि अगर कभी झगड़ा होता है और india यहाँ पे बहुत ज़्यादा यू नो अपने सैनिक तैनात करती है, अगर कोई भी फाइट होती है तो they will block their economic corridor. तो ये दोनों कंट्रीज के बीच में जो नक्सस है वो काम नहीं करेगा अगर वो एक दूसरे की मदद नहीं कर सकते हैं झगड़े के टाइम में। तो this is why. What is the strategic significance of D S D B O road? एक तो ये लेह को कनेक्ट करता है uh, काको काराकोरम पास से, जो कि china और शिनजियांग रीजन को अलग करता है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है india के लिए। ये इंडियन मिलिट्री को एक्सेस देता है इस एरिया की, वहां तक पहुंचने का इंडियन मिलिट्री के पास एक यही रास्ता है। और this runs parallel to the LAC in Aksai Chin. ये रोड जो है पैरेलल है अक्साई चिन के। उसके बाद जो ये रोड है it features the highest air strip, ठीक है, दुनिया की सबसे हाईएस्ट एयर स्ट्रिप यहाँ पे एग्जिस्ट करती है और बहुत इंपॉर्टेंट है वो, क्योंकि जब विंटर्स आते हैं तो रोड यूज करना मुश्किल हो जाता है बिकॉज ऑफ आइस। तब अगर हमें कुछ भी वहां पे पहुंचाना है तो we have to use this air strip. It was revived by Indian forces in 2008, enabling rapid deployment and reinforcement weapon. India ने इसको रीएस्टैब्लिश किया था ताकि all weather they can access the region. पहले विंटर के टाइम में अगर बारिश होती थी, बर्फ गिरती थी तो एक्सेस कम हो जाती थी। एडिशनल स्ट्रेटेजिक कंसिडरेशन क्या है, जो वेस्ट ऑफ डीबीओ है, it is where China's borders with Pakistan in the Gilgit Baltistan part. अब ये पुराने यू नो कश्मीर का हिस्सा था। अब प्रॉब्लम ये है कि अगेन एज आई सेड कि it is too close to, it's very important strategically very important economic corridor for China and Pakistan, and it's too much close to India, and uh, it can create the same fear that we have in Siliguri corridor. ठीक है, critical area of China's construction from China Pakistan corridor in Pakistan occupied Kashmir and revocation of Jammu Kashmir statehood raises China's concern that India stands on CB. कि अगर india जो ये चेंज हुआ है पॉलिसीज का, दिस मीन्स कि india अपनी जो पहले they were agreeing to this China Pakistan corridor ना, हो सकता है कि दे नाउ डोंट अग्री या वो अपना स्टांस चेंज कर ले, तो इससे इनका जो इतना बड़ा प्रोजेक्ट है वो पूरा गटर में चला जाएगा। तो पोस्ट गलवान के बाद क्या हुआ है, क्या एक्शंस लिए गए हैं? india ने 59 चाइनीज ऐप बैन कर दिए हैं। प्राइम मिनिस्टर मोदी ने रिमार्क किया है कि जो china का यू नो एक्सपांशनिस्ट एरा है जिसमें वो ये सब कर रहा है, अब वो खत्म होने वाला है। We are not going to take any more shit from them. उसके बाद Galwan face off overshadowed the Wuhan spirit and the China connect, Chennai connect. Chennai और वुहान में प्राइम मिनिस्टर और शी जिनपिंग मिले थे, उन्होंने जो बातें करी थी उसकी सीरियसनेस खत्म हो गई बिकॉज ऑफ गलवान। वहाँ पे जो उन्होंने प्रॉमिस करे थे, बात करे थे, they all went to you know trash. Uh, what are the initiative taken to address this dispute? Both India and China have engaged in military and diplomatic ties. 16 round हो चुके हैं डिस्कशन के ऑन कॉप्स कमांडर लेवल, ठीक है। तो कमांडर के लेवल पर डिस्कशन हो चुके हैं सेवन सिक्सटीन राउंड, और दोनों ही डिप्लोमेटिक और मिलिट्री टॉक्स में इंगेज कर रहे हैं। सितंबर 2020 में both countries confirm disengagement from Gogra and hot spring area. Buffer zone has been established in 5 location including Galwan Valley, north and south of Pangong Lake. तो इस वक्त बफर जोन बन चुके हैं। बफर जोन में फिर बेसिकली बफर जोन जो होते हैं it helps to maintain peace, because वहाँ पे दोनों साइड पेट्रोल नहीं कर सकती, और it just helps in disengagement. Disengagement is yet to happen as the other in other areas. De escalation हो सकता है कभी भी। Uh, about five fifty thousand troops remain in amassed uh, on either side of the LAC. दोनों तरफ uh, दोनों के पचास हज़ार से ज़्यादा सोल्जर्स वहाँ पे है, facing each other at Depsang and Demchok. तो इवन दो कुछ कुछ इंप्रूवमेंट हुआ है बातचीत में, थोड़ी बहुत एरियाज हैं जहाँ पे you know buffer zone establish कर दिया, लेकिन अभी भी कई सारे दो ये दो स्पेशली ऐसे एरियाज हैं जहाँ पर बड़ी मात्रा में सेना तैनात है दोनों तरफ और कभी भी क्लैश हो सकता है। China refuses to discuss these friction areas, stalling progress. अब china इसके आगे डिस्कशन नहीं करना चाहती और India insist on comprehensive disengagement and de escalation to resolve the stand off. India is saying कि पूरा मैटर खत्म करो, ये नहीं एक मैटर खत्म कर दिया दूसरा मैटर खत्म कर दिया, एक एक मैटर नहीं, पूरा डी एस्केलेशन करते हैं शुरू से, let's solve the whole issue. But of course China is, अब अब पूरा इशू सॉल्व हो जाएगा तो फिर china उंगली कैसे करेगा, तो of course China doesn't want that, so that leads to delay from their side. Uh, China's new land border law 2021. China has recently implemented a new law of govern its extensive 22,000 kilometer land border shared with 14 countries including India. The law outlines measure to safeguard territorial integrity with the People's Liberation Army responsible for border duties, drills and preventive invasion. नया लॉ निकाला है बेसिकली china ने कि अपनी सारी बॉर्डर्स पर जो चौदह कंट्रीज के साथ उनकी बॉर्डर है उस सब पे वो जो है पीपल्स आर्मी को पोजीशन देगा कि वो मतलब वो जाए और पेट्रोलिंग करे और सेफ गार्ड करने के लिए जो भी एक्टिविटी है वो करे। अब ये नया लॉ बेसिकली क्या बोलने की कोशिश कर रहा है कि china अपने बॉर्डर्स पे अपना इंगेजमेंट इंक्रीज कर रही है, ज़्यादा ज़्यादा इंपॉर्टेंस दे रही है उस एरिया को, ज़्यादा वहाँ पर आर्मी भेज रही है, ठीक है। Additionally the law emphasizes support of economic and social development in the border areas. तो अब ये इट्स नॉट जस्ट दैट कि वो अपनी आर्मी बॉर्डर पे भेज रही है, but they are also trying to develop the areas in that area in in near the borders. अब ये जो है वो स्ट्रेटेजिकली बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। This move raises concern in India as experts believe that the this formalizes China's recent action in disputed territories and coincides with the increased border activity, infrastructure development and strategic initiative by China. ठीक है, वो क्या कर रहे हैं बेसिकली, लैंड डिस्प्यूटेड है और इन्होंने एक नया लॉ बनाया कि हम सोशो इकोनॉमिक इंप्रूवमेंट करेंगे उन एरिया में जो हमारे बॉर्डर है, ठीक है। अब क्योंकि डिस्प्यूटेड एरिया है तो china के नए लॉ के हिसाब से Chinese army will go and you know make camps and make construction, घर बनाएंगी, यू नो रोड्स बनाएंगे, डैम्स बनाएंगे, पर ये एरिया डिस्प्यूटेड है तो इससे क्या होगा, number of clashes will increase. And this also means कि बेसिकली uh, जो एरिया अंडर डिस्प्यूट है, जो अभी फाइनलाइज नहीं है, उसको भी वो अपना मानकर वहाँ पे you know socio economic infrastructure बनाने की कोशिश कर रहे हैं। मीन्स वहाँ पे फिर क्या होगा, it will no more be just military to military, now it will be military to civilization, ठीक है। अगर आप मिलिट्री होती सामने, ठीक है, आपको पता होगा laws of war, you can hit, you can have a fight with a military man, right? If you are in military you can have a fight with military man, but you can not do anything to civilians, right? तो अब अगर आपकी बॉर्डर पे आप डिस्प्यूट कर रहे हो और सामने सिविलियन है तो सिविलियन कैजुअलिटीज बढ़ जाएंगी and then there will be war crime. तो एक तरीके से स्ट्रेटेजिक तरीका है, सिविलियंस को एक तरीके से शील्ड बनाने की कोशिश कर रहा है ताकि वो अपने जो एरिया जो उन्होंने ऑक्यूपाई कर रखा है उसको कंट्रोल कर सके। अब china और पाकिस्तान के नक्सेस की बात करते हैं। They share a long standing relationship of all weather friendship, ठीक है, कुछ भी हो जाए इन दोनों की दोस्ती खत्म नहीं होगी। Rooted in the common adversarial stance towards India. दोनों की दोस्ती हुई ही इसलिए है कि दोनों india को पसंद नहीं करते और india के साथ उनका यू नो इश्यूज है। The alliance has proven resilient despite significant economic and geopolitical changes. कई बार ऐसी सिचुएशन हुई है जिसमें ये रिलेशनशिप india और china, पाकिस्तान, सॉरी, china और पाकिस्तान की नहीं चलनी चाहिए थी, पर हमने नोटिस किया कि उसके बावजूद भी it's a strong relationship. Apparently hatred makes for a good friendship, common hatred for one person makes a good friendship. 1963 की boundary disagreement where Pakistan ceded the Shaksgam Valley to China laid the groundwork for Karakoram Highway, symbolizing their strategic partnership. Basically Pakistan ने क्या किया, अपना एक लोकेशन china को दे दिया, उसके कारण china जो है ये हाईवे बना पाया और this is where their friendship started. एक तरह से गुडविल जेस्चर टाइप कि लो हम आपको अपना एरिया दे रहे हैं, हमारा है भी नहीं, दे रहे हैं बस, है ना। India has raised concern about China's clandestine support to Pakistan nuclear and missile capacities. Of course, China is the reason why Pakistan has nuclear power, right? और वो ही उनको प्रोवाइड करता है यूरेनियम एंड एवरीथिंग. तो of course India has issue. Basically कह रहे हैं कि तुम पाकिस्तान को न्यूक्लियर पावर देकर और ये सब इन सब देकर आप बेसिकली इंस्टिगेट कर रहे हो और india और पाकिस्तान के बीच में वॉर कराने की कोशिश कर रहे हो ताकि बीच में तुम वो बिल्ली की तरह रोटी ले जाओ। The collaboration poses the threat of potential two front war, ठीक है। अब अगर एक जने से वॉर होती है तो यू कैन मैन, मतलब इट्स मैनेजेबल, बट अगर पाकिस्तान और china मिल जाए तो हमारी वेस्टर्न से लेकर ईस्टर्न पूरी बॉर्डर पे हमें लड़ना पड़ेगा। मीन्स हमारी मिलिट्री जो है डिवाइड हो जाएगी, आधी को यहाँ लड़ना पड़ेगा, आधी को यहाँ। And if our military is divided, it's you know it will be less strong because you know less people, less everything has to be send off to different places. तो उसके बाद क्या होगा, monitoring air bases in Pakistan occupied Kashmir and using Gwadar naval base. मतलब china बेसिकली पाकिस्तान के एयर बेसेस यूज कर सकता है टू अटैक india और ग्वादार नेवल पोर्ट यूज कर सकता है to attack India from sea. So चारों पांचों फ्रंट से आप बोल सकते हो कि they will be able to attack us in case this friendship develops more. That's why it's it's uh, this is difficult for us. Now ये जो लाइन है आप देख सकते हो, this is how it's going, corridor. This is actually going through Pakistan occupied Kashmir, which is actually part of India. तो this is where we have issue with them कि आप डिस्प्यूटेड टेरिटरी को आप अपना मान के और उस पर कुछ भी बनाए जा रहे हो। china पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर के बारे में, Pakistan plays a crucial role in China's Belt and Road Initiative. Basically Belt and Road Initiative जो था ना, it's a means for China to reignite the Silk Road. कुछ जब जब china अपनी परम पे था, जब वो बहुत अमीर सिविलाइजेशन हुआ करती थी, वो इसलिए होती थी क्योंकि सिल्क रोड होता था। Silk Road used to get a whole lot of attention in the world. अब सिल्क रोड तो रहा नहीं क्योंकि देश बन गए बीच में इतने सारे, तो उस सिल्क रोड को फिर से जिंदा करने की कोशिश है ये Belt and Road Initiative. And the important part is कि ये एक या दो कंट्रीज के बीच में नहीं है, ये it goes from Europe to China and it has like some 60 countries in it. Okay, और the amount of money that China has spent on these countries to create this is is it's a huge project infrastructure के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो ऑफ कोर्स पाकिस्तान जो है वो china का नेक्स्ट स्टेप ही पाकिस्तान है टू स्टार्ट। तो अगर उन्होंने जो इतना पैसा लगा रखा है पूरे सिल्क रोड पे, वो पूरा वेस्ट हो जाएगा अगर वो अपने china से जो पाकिस्तान की हाईवे जा रहा है इसको कंट्रोल नहीं कर पाएगी, राइट। एक तरीके से जैसे मैंने हमने सिलीगुड़ी कॉरिडोर में देखा ना कि एक जगह अगर उन्होंने ऑक्यूपाई कर दिया तो पूरा लैंड चला जाएगा हमारे हाथ से, वैसे ही china के साथ होगा। अगर वो जम्मू और कश्मीर से जो पास हो रहा है वो कॉरिडोर अगर india ने बंद कर दिया तो उनका जो पूरा इनिशिएटिव है वो ठप हो जाएगा। Unrevealed in 2015, CPC, CPEC initially amounted to 46 billion but expanded to 62 billion. पहले शुरू में 50, 46 बिलियन की बात हुई थी, अब 62 billion, covering numerous high profile projects constituting a significant portion of Pakistan GDP. इसमें बहुत सारे high you know high profile project हैं और ये पाकिस्तान की जीडीपी का बहुत बड़ा हिस्सा है, ठीक है। वहाँ ये जो जो कंस्ट्रक्शन हो रहा है उसमें पाकिस्तान के लोग एम्प्लॉयड हैं, प्लस बहुत सारा पैसा आता है china से इसको एम्प्लॉय करने के लिए, plus it will open up China Pakistan market for future. The corridor connectivity connects Xinjiang and also the region why China is doing that ethnic cleansing in Xinjiang. Okay, and one of the thing that really irks me is इतनी उनकी रिलेशनशिप अच्छी है पाकिस्तान के साथ, लेकिन फिर अपनी कंट्रीज में उसी माइनॉरिटी को वो इतने गंदे से ट्रीट करते हैं, and then Pakistan has no shame, they still supporting China despite knowing what they do in Xinjiang region. Okay, तो बेसिकली द आइडिया है कि वो अपना जो शिंजियांग रीजन है वो उनको बहुत दूर पड़ता है। आप समझो कि china जो है ना, अब मैं मैप तो बहुत गंदा बनाती हूँ, पर मान लो ये china है, तो china है, शिंजियांग रीजन इज हियर, ठीक है, और china के पोर्ट है यहाँ, तो ये जो है ना डिस्टेंस ये बहुत ज़्यादा है। और वहीं अगर वो इसे पाकिस्तान से होते हुए ग्वादर पोर्ट पे ले आए तो बहुत छोटे से डिस्टेंस से वो इस एरिया को भी कनेक्ट कर सकती है सी रूट से। That's their plan. Okay, the corridor connecting Xinjiang to Gwadar travels traverses in Pakistan occupied Kashmir, raising concern about India's sovereignty and territorial integrity. मतलब कि क्योंकि ये जाता है पीओके से, तो इसलिए पाकिस्तान को और china को इतनी जो रहती है दिक्कत रहती है जब भी India asserts anything, because they know अगर india ने अपनी स्टैंड चेंज कर लिया और उन्होंने जो ये पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर है, डिस्प्यूटेड टेरिटरी, उसको छोड़ दिया और नहीं छोड़ा और वापस री ऑक्यूपाई करने की कोशिश करी, तो then it will be a huge issue. Their their entire this जितना जो 62 बिलियन पैसा उन्होंने लगाया है सब बर्बाद हो जाएगा। India contest that CPC poses a security threat escalating since project's commencement. Of course India को लगता है कि ये जो इनका कॉरिडोर प्रोजेक्ट है ये it's a threat towards India, because अगर वहाँ पे कनेक्टिविटी बहुत अच्छी है, इसका ये मतलब है कि india, china और Pakistan military wise also will be able to be nicely connected, है ना। अगर बहुत अच्छा कनेक्टिविटी होगी रोड की तो ईजिली उनके you know Pakistan में आ सकते हैं चाइनीज़ आर्मी, ईजिली उनके वेपन पाकिस्तान में आ सकते हैं। सो, इस वजह से india को लगता है कि उनका ये प्रोजेक्ट जो है ये बहुत ज़्यादा यू नो सिक्योरिटी थ्रेट है india के लिए, और वो काफ़ी टाइम से इस बात को they are saying. Chinese military involvement showcase Pakistan military parade indicates expanded presence. China की आर्मी पाकिस्तान की परेड में भाग ले रही है, तो of course you understand what this means, right. China का प्लान जो है for a second naval base in Gwadar compound security apprehensions for India perceiving encirclement of Indian Ocean. तो हमने वो स्ट्रिंग ऑफ पर्ल थ्योरी देखी थी ना, तो उसमें आप एक ये ग्वादार पोर्ट भी आता है, तो एक तरीके से अगर उनका ये जो रिश्ता है ये और बढ़ता जाएगा तो वो ग्वादार पोर्ट पे अपनी मिलिट्री भी ले आएंगे, तो वहाँ पे उनकी सबमरीन्स भी होगी, उसमें न्यूक्लियर वेपन है, so this will mean that another scope for a larger war on that side. तो वो जो हमारा सिक्योर एरिया है वो भी ख़राब हो जाएगा, वहाँ पे भी वॉर हो सकती है। तो this is one reason why they don't like it.
Now, India has registered protest emphasizing on the need for connectivity initiative to adhere to international norms, transparency and equality and respect the sovereignty and territory integrity. वो क्या बोल रहे हैं कि देखो हम समझते हैं कि ज़रूरी है दोनों कंट्रीज़ के लिए कनेक्टिविटी, तो आप करो कनेक्ट, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आप इंटरनेशनल नॉर्म्स को फॉलो करो, अपने एरिया में करो, हमारे एरिया में कर रहे हो तो हमसे परमिशन लेके करो, ट्रांसपेरेंसी रखो कि वहाँ से क्या जा रहा है क्या नहीं जा रहा है, इक्वालिटी रखो और दूसरी कंट्रीज़ की टेरिटरी की सोवर्निटी इंटीग्रिटी को ध्यान दो। अब बात करते हैं कि what is the stance of China on Pakistan cross border terrorism in India. Pakistan के में बहुत सारे टेररिस्ट हार्बर करते हैं जो india पे अटैक करते हैं, और इसको लेकर china का स्टैंड ना बहुत एम्बिगुअस रहा है, क्योंकि जब वो जब उनकी कंट्री में टेररिज्म होता है तब तो वो उसकी बड़ी आलोचना करते हैं और you know take action and all this and that, but जब वही टेररिज्म india में होता है तो फिर मुंह बंद हो जाता है। ठीक है, china ने कितनी बार you know facing terrorist attacks incidences in Xinjiang, but they still don't say anything to Pakistan when they do the same thing you know in India. And it's it's not both the countries are dual. Pakistan भी china को कुछ नहीं बोलता है जब वो इतना you know जो वहाँ के मुस्लिम माइनॉरिटीज़ को इतना परेशान करते हैं तब भी कुछ नहीं बोलता है, और china जब india को जब india पाकिस्तान जब india को अटैक करता है और उनको हार्बर करता है तब भी वो कुछ नहीं बोलता है। ठीक है, सो दोनों ही मक्कार एक तरीके से। उसके बाद china ने ना यूएन का जो प्रपोजल था india ने जो किया था about declaring these terrorist as मतलब इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पर उनको टेररिस्ट uh, घोषित कर दिया जाए, रहमान मक्की, रऊफ असगर, शहीद मीर, तो इसको बेसिकली उन्होंने अग्री नहीं किया ये बोल के कि टेक्निकल होल्ड है। ठीक है, they still figuring out things, I don't know what that technical hold is. This echoes China's previous action, जब उन्होंने मसूद अजहर को भी ब्लॉकलिस्ट करने से, जो जैश ए मोहम्मद का चीफ था उसको भी उसके उसको टेररिस्ट बोलने पर भी जो एक्शन लिया था उसको ब्लॉक कर दिया था, और इसके कारण उन्हें बहुत क्रिटिसिज्म, india ने उनका क्रिटिसिज्म किया है इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे, सेइंग कि ये ये जो तुम कर रहे हो ये पॉलिटिकली मोटिवेटेड है, you are not doing justice to the the idea, the value, you are doing whatever is good for you know politically for you, you don't condemn. तुम बोलते तो बड़ा हो इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पर कि भाई हम we are against terrorism, but तुम करते कुछ नहीं हो, जब आती है बारी तो तुम अपनी पॉलिटिक्स देखने लग जाते हो। फिर बात करते हैं बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव की, तो हमने देखा था कि सिर्फ पाकिस्तान पाकिस्तान में 62 बिलियन खर्चा किए हैं बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के अंदर china ने। तो इमेजिन कितना किया होगा उन्होंने पूरे देश, पूरे वर्ल्ड में, knowing that it is going around almost hundred countries, sorry not sixty, hundred countries. Okay, तो टोटल मिला के it's 3.7 trillion dollars, that's a huge amount. Almost 2600 projects चल रहे हैं, पोर्ट्स बना रहे हैं, रेलवे, एनर्जी, डिजिटल नेटवर्क बना रहे हैं, and this spans through Asia, Europe and Africa. तो it's it's a long project और ये 100 कंट्रीज में मिलकर चल रहा है। बेसिकली You can see from here कि china को जब भी uh, कुछ भेजना होता है, अगर मान लो वो चीज़ यहाँ बनी है तो पहले उसको ट्रांसपोर्ट करना पड़ता है यहाँ वन ऑफ द पोर्ट्स, फिर इस पोर्ट से it goes through and then it goes through here and reaches Europe, right? And problem with this is कि it causes them a lot of transport cost. What they are trying to do is they are trying to create कि वो यहाँ से ये बॉर्डर बनाए जो कि पाकिस्तान से होती हुई ग्वादर पोर्ट पे चले जाए, तो क्या होगा, वो इस पोर्ट से डायरेक्टली यहाँ से भेज सकते हैं और इसी को आगे कंटिन्यू करके डायरेक्ट मॉस्को, जर्मनी और यहाँ पर भेज सकते हैं। तो उनका कॉस्ट कट जाएगा दोनों तरफ का, यहाँ से जो सामान भेजना होता है उसका भी कट जाएगा और वहाँ से जो जो they used to spend here, they will end up spending here, and then the, this route will be cut. So this is basically a great strategy for, for them. तो ये सिल्क रोड इकोनॉमिक बेल्ट जो है ये बेसिकली इसमें क्या क्या है, इसमें रेलवे रूट्स है, ओवरलैंड हाईवेज है, ऑयल एंड गैस पाइपलाइंस है from Xi'an in central China to Rotterdam going through Central Asia, ठीक है, यूरोप तक जाता है। ये मैरिटाइम सिल्क रूट जो है इसमें basically Gwadar port is one and उसके अलावा कई सारी गल्फ की जो पोर्ट्स है उस पर अपना बनाना ताकि वो मैरिटाइम वे से ग्रीस और वेनिस तक पहुंच सकें और फिर ईस्ट अफ्रीका में से होते हुए। Okay, so this is basically how they want to do it. So as I said कि वो यहाँ से जाने की बजाय इस इस एरिया का यूज़ करना चाहते हैं कि ये यहाँ से पहले यहाँ जाए, यहाँ जाए, यहाँ जाए, फिर यहाँ से आए। इससे बेहतर होगा कि वो यहाँ फोर्ट कर दिया जाए और यहाँ से सीधे वो ग्वादर पे पहुंच जाए। तो this will cut this much travel for them and that means cheaper stuff. अगर china का ट्रैवल कॉस्ट कम हो जाएगा, ट्रांसपोर्ट कॉस्ट कम हो जाएगा, तो उनका सामान और सस्ता हो जाएगा, उनका सामान और सस्ता हो जाएगा, तो more people will buy from China rather than producing themselves. Then the economies around the world will become more dependent on China, hence making it like the uh, lordship of the world. China Myanmar economic corridor भी है, तो वो वहाँ से भी बे ऑफ बंगाल में पहुँचने की कोशिश कर रहे हैं। Nepal China trans Himalayan multi dimensional connectivity network भी है, फिर china पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर। तो ये तीनों जो है ये उसी का हिस्सा है कि कैसे तो वो सरकमवेंट कर दे india को और they reach into the Bay of Bengal and Arabian Sea and Indian Ocean. <coughs> अब india के इंटरेस्ट पे क्या फर्क पड़ता है इससे? भूटान को छोड़ के बाकी सारी कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया है, क्योंकि of course who doesn't like free money, but Bhutan is the only one who has rejected it, and Bhutan also didn't reject it because it was with India, it's because Bhutan doesn't want it, उनका अलग ही चल रहा है, ठीक है। अब ये जो china का बी आर आई इन्वेस्टमेंट है ये उसकी स्ट्रिंग ऑफ पर्ल थ्योरी को प्रूव करता है कि that's what they are trying to do, creating strategic military points to create a ring around India so as to attack India when need be. जो बी आर आई है ये साउथ एशिया में पूरा एक्सटेंड होता है, तो सिर्फ india और भूटान रह जाएंगे, और क्या होगा कि जो ट्रेड हमारा है उनके साथ वो पूरा रीजन में china का दबदबा बन जाएगा, india का कम हो जाएगा, and India has to you know substantial interest in connectivity and infrastructure. मतलब कि जो, जो एरिया जहाँ पे, मार्केट india का भी है इंटरेस्ट, वो एरिया कंप्लीटली चला जाएगा क्योंकि पूरा डोमिनेंस वहाँ पे china का हो जाएगा। In this context, competition for African resources, BRI establishes large Chinese sea lanes of communication, and that in undermines the Indian Ocean, and it through going through Indian Ocean undermining India's advantage as a maritime neighbor of Africa. क्यों india का इंपॉर्टेंस है? क्योंकि जितना भी ट्रेड जाता है वो इंडियन ओशन के होके जाता है, और इंडियन ओशन पे किसका, अ, वो है इंपॉर्टेंस, india का। बट अगर उनका ये BRI सक्सेसफुल होता है तो they will be able to control, they will able to reach Africa without needing Indian Ocean, and that would mean कि india का इंपॉर्टेंस खत्म हो जाएगा। Some argue that India's boycott of BRI denies potential benefits such as Bangladesh, China, Myanmar economic corridor would provide opportunities for historical waterways linkages between Bangladesh and connections to Asian, China and China for Indian northeastern state. एक ये भी बोला जाता है कि india को इसलिए भी नहीं पसंद है क्योंकि वो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट को म्यांमार और china से इजीली जोड़ लेगा जो उनके पुराने वाटरवेज थे उससे, और उसके कारण क्या होगा कि they will have more access to those market and hence not to us, और वो दूसरे एशियन कंट्री से ज़्यादा कनेक्टेड रहेंगे as compare to us. As a co founder of Asian Infrastructure Investment Bank, क्योंकि india जो है इस बैंक का में एक मेंबर है और शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन में भी है, तो एक डिलेमा आ जाता है क्योंकि ये जो कंट्रीज हैं of course they want the investment क्योंकि उनका इकोनॉमिक डेवलपमेंट होने पा रहा है, लेकिन उनको पता है कि अगर ये इकोनॉमिक डेवलपमेंट होगा तो it will put India at a you know disadvantage. तो अब वो क्या करे, अब इस ऑर्गेनाइजेशन का हिस्सा होते हुए आइडियोलॉजिकली तो उन्हें अग्री करना चाहिए क्योंकि उन कंट्रीज का हिस्सा हो रहा है, लेकिन फिर they, they can not also agree because उसमें उनका नुकसान हो रहा है। तो as a leader this is a very tough decision to make for India. ये एक बड़ा चैलेंज है इस मैटर में। India's reservation on BRI, India का क्या रिजर्व, क्यों india को पसंद नहीं है BRI? एक तो first thing is accepting BRI means de facto recognition of Pakistan occupied POK. अगर हमने BRI को एक्सेप्ट कर लिया, मतलब हम लीगली ये बोल रहे हैं कि जो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर है वो पाकिस्तानी uh, हिस्सा है, लैंड है, क्योंकि they are what they are. BRI का होना पॉसिबल ही उसी एरिया से हुआ है। अगर वो एरिया को हम क्लेम छोड़ दें तो मतलब अगर हमें अग्री करना है BRI से तो हमें उस एरिया का क्लेम छोड़ना पड़ेगा। We will have to give POK to Pakistan. India emphasizes on reciprocal of one India, ठीक है, a policy to counter one China, basically To Indian claims in POK, mirroring China stance on territories like Tibet, Hong Kong, Taiwan and Xinjiang. Basically, जिस तरीके से <clears throat> china की वन china पॉलिसी है जिसमें वो एक यूनिफॉर्मिटी लाने की कोशिश कर रहे हैं पूरे पूरे रीजन में, जो भी रीजन उनके अलग हैं, जैसे तिब्बत है, हांगकांग है, मकाओ है, ताइवान है, उस सब में जो ये उनकी वन china पॉलिसी वो कर रहे हैं ना घुसने के लिए, वैसे ही india उसको काउंटर करके वन india पॉलिसी करना चाहता है ताकि जो भी ये डिस्प्यूटेड टेरिटरीज है उसमें वो वापस हक ले ले जैसे china कर रहा है, ठीक है। चाइनीज नियो कॉलोनियलिज्म, अब प्रॉब्लम क्या है कि देखो india, हमने देखा था शुरू से कि दोनों कंट्रीज के बीच में जो वो फर्स्ट फेज था उसमें उनकी दोस्ती इसीलिए थी कि दोनों दोनों नियो मतलब कॉलोनियलिज्म के अगेंस्ट थे, ठीक है। अब india आइडियोलॉजिकली जो है क्रॉस रोड्स पे है china से, because this what China is doing right now, this is considered as neo colonialism, एक नए तरीके का कॉलोनियलिज्म है। और ये इस बात से भी पता चलता है कि अगर आप china की आइडियोलॉजी पढ़ो ऑन, तो उनके उन्हें ऐसा वो they call their land as middle earth, ठीक है। तो एक है हेवन, एक है middle earth which is China, and then everything else is below, and they are the sole owner of you know the lower lands. तो एक तरीके से उनका जो ये आइडियोलॉजी है ये भी उसी पॉइंट ऑफ व्यू से आती है to rule the world, okay. तो एक तरीके से एक नया नए तरीके का कॉलोनियलिज्म है, और of course India has been anti colonialism anti colonial since its inception. Debt trap diplomacy, debt trap diplomacy is what happened in Hambantota port in Sri Lanka. Basically uh, पहले बहुत सारा पैसा दे दो, फ्लश कर दो, फिर उसके बाद कंट्री uh, गिर जाएगी अपनी नीज पे, फिर उनको बोलो कि अच्छा अब आप पे नहीं कर पा रहे हो, ओके तो एक काम करो हमें अपना uh, वो दे दो, uh, क्या बोलते हैं, लीज पे दे दो अपने एसेट्स, एंड ऐसे करके वो इंपॉर्टेंट प्लेसेस को हथिया लेती है। अब क्योंकि वो उनकी लीज करी हुई है तो वहाँ पे वो मिलिट्री ले आती है, and this is how occupation, this is another form of occupation, right. Lack of transparency, क्योंकि china बहुत क्लोज्ड इकोनॉमी है और वहाँ की वहाँ पे ना इन्फॉर्मेशन को बहुत you know दबा के रखा जाता है, तो इसलिए because china की क्या हो रहा है china में, कैसा हो रहा है चीज़ें, यू नो ट्रांसपेरेंसी नहीं है, उसके कारण ना दो चीज़ें होती है। एक तो हमें पता नहीं चलता है कि उनकी कैपेबिलिटीज़ क्या है, we do because they don't share information, we don't know how big China is, maybe they are empty from inside but we don't know, maybe they are very powerful, we don't know, okay. And दूसरा ये है कि क्योंकि हमें उनकी आ, क्योंकि ट्रांसपेरेंसी नहीं है इसलिए हमें ये भी नहीं समझ में आता है कि उनके क्या अल्टरनेटिव, जो हमें मतलब हो सकता है ना कि वो हमें ऐसे एक तरफ दिखा रहे हो कि oh we are trying to do this, but अंदर से उनका कोई you know भटकाने की कोशिश कर रहे हो, अलग से उनका कोई और ही प्लान चल रहा हो, तो वो समझ में नहीं आता है because they don't share, they are not democracy, they don't share information with their own public, तो हमें तो कैसे ही पता चलेगा। china का जो एजेंडा है, suspecting BRI goes beyond economic objectives and serves political control, raising fears of hidden motives. ये जो बीआरआई आप इकोनॉमी इकोनॉमी कर रहे हो ये एक्चुअली पॉलिटिकल मोटिव है, ये एक इकोनॉमी का ग्लव पहन के ये कॉलोनियलिज्म का मुक्का है एक तरीके से। Apprehension at BRI aligns with China's large hegemonic ambition. China का एम्बिशन जो है यूएसएसआर की तरह हेजेमोनिक एम्बिशन है। They want to be the most powerful country in the world and उसके कारण ना पोटेंशियल मिलिट्री इम्प्लीकेशंस हो सकते हैं इस चीज़ के, such as strategic importance of railway link to China Pakistan economic corridor for Chinese supply to Pakistan conflict with India escalating tension at the border. जो मैंने कहा कि अगर कल को झगड़ा होता है india और पाकिस्तान का, तो ये जो कॉरिडोर बनाया है ना, ये सिर्फ चीज़ें भेजने के लिए यूज़ नहीं होगा, फिर ये यूज़ होगा मिलिट्री लाने में, ठीक है। And as much as good it is to have economic corridor, they also become threat if you are not a peaceful force, ठीक है। तो you so basically and we know China compared to Pakistan, Pakistan economy military is not that great, इतना इतनी अच्छी नहीं है, लेकिन china की मिलिट्री टेक्नोलॉजी वाइज बहुत बहुत शानदार है। तो टू हैव द एनिमोसिटी, मतलब मान लो जो झगड़ा, जो सालों की खुन्नस पाकिस्तान की और टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट china का, such a bad combination for India. Okay, now let's talk about India strategic counter to RBI. तो अब india क्या कर रहा है आरबीआई को रोकने के लिए? एक कोलैबोरेटिव एफर्ट बनाया है india ने जापान के साथ में to counter Belt and Road Initiative and its influence in Africa. AAGC, ठीक है, envisions of a sea corridor connecting Africa with India, South East Asia and Oceania, striving to establish a free open Indo-Pacific region by reviving ancient sea routes and creating new maritime pathway. तो india बेसिकली क्या करने की कोशिश कर रहा है, जापान की मदद से अपना खुद का एक नया सी वे बना रहा है जो कि बेस्ड है एंशिएंट सी रूट्स पे, जो पुराने सी रूट्स थे उन पे बेस्ड है, और ताकि india का जो दबदबा है या जो उनका इकोनॉमिक पावर है वो उसको री एस्टैब्लिश कर सके ईस्ट एशिया में भी, साउथ ईस्ट एशिया में भी और अफ्रीका में भी। जापान ने कैसे कंट्रीब्यूट किया है? Japan of course doesn't like China because दो रीजन से। एक तो uh, मतलब China also doesn't like Japan because of Japanese occupation of China, and दूसरा जापान हैड मतलब Japan and China also have the same maritime issues, ठीक है, कि china बार बार उनके मैरिटाइम एरिया में घुसता रहता है और नॉर्थ कोरिया को you know share देता रहता है, उनको प्रोवाइड करता है। North Korea is like a little bodyguard of China. जब भी मतलब वो उसको एकदम he is a psycho kid and China keeps him around just to intimidate एक तरीके से। तो <clears throat> Japan also doesn't like China, तो बोलते ना दो दुश्मन का दोस्त अपना दोस्त वैसा। तो क्योंकि उनके जापान के पास कटिंग एज टेक्नोलॉजी, हम तो जानते ही हैं Japan has been famous for its you know, अगर जर्मनी के बाद किसी कंट्री की टेक्नोलॉजी का बोलबाला है दुनिया में तो वो है Japan. Expert construction of high quality infrastructure, तो जापान की मदद लेकर india जो है हाई क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर बना रहा है। India's contribution, utilising extensive experience gain from previous engagement in Africa. अब जापान का ज़्यादा एंगेजमेंट है नहीं अफ्रीका में, लेकिन india का है, तो india जापान को वो पर्सपेक्टिव देता है और जापान india को वो स्ट्रेंथ देता है, वो क्वालिटी देता है। तो अगर आप जैसे if you go to YouTube and watch lot of African YouTubers review in products that are made by India and China, and they prefer the product made by India or uh, made by Japan for that matter. They do not like like वहाँ पे भी वही है कि china का माल मतलब सस्ता माल ऐसा। Bring practical knowledge and insight into the project. Project क्या है? Anticipates involvement from private sectors of both Japan and India. अब ये प्रोजेक्ट जो है इसमें सिर्फ गवर्नमेंट तो धक्का दे रही है, बट उनका ये एम है कि प्राइवेट जो सेक्टर्स है वो भी इसमें आ जाएंगे, जॉइंट वेंचर्स होंगे, और उसके अलावा formation of consortium involving companies from both nation. तो बड़ी बड़ी जो कंपनीज है, अडानीज, अंबानीज, जियो, ये सब आके they will help and a infrastructure, power और एग्री बिजनेस इनिशिएटिव लेंगी अफ्रीका में, क्योंकि अनटैप्ड मार्केट है ना। uh, <clears throat> ये सारी कंट्रीज जो है uh, काफ़ी टाइम से they have not been stable, but अब they are working towards economic independence and they have a lot of resources. तो उस रिसोर्स को हेल्प करने के लिए और china के अगेंस्ट ऑलमोस्ट खड़े होने के लिए we need the support of other countries, right. Quad के बारे में बात करेंगे। Quad is basically it's four countries together, Japan, Australia, US and India. So you can see <clears throat> Albanese, Biden, Modi and Kishida. Albanese is from Australia, Biden from US, Modi from India and Kishida from Japan. And you can see the picture how nice they look together. So इन्होंने क्या किया है, 50 billion of infrastructure assistance और इन्वेस्टमेंट किया है इंडो पैसिफिक रीजन में। Quad climate change adaptation mitigation package है ना, ताकि अगर जो भी इन्वायरमेंट को लेकर जो भी इश्यूज हो रहे हैं पैसिफिक आइलैंड कंट्रीज में, उनको हेल्प करने के लिए 100 students from 4 countries to the US, उनको फेलोशिप दी गई है। Indo Pacific partnership for maritime domain awareness for combating illegal fishing, तो ये बेसिकली china के अगेंस्ट में है। Quad partnership on humanitarian assistance in disaster relief, क्योंकि जापान और कई सारी एशियन कंट्रीज में डिजास्टर बहुत फ्रीक्वेंटली होते हैं, सुनामीज, अर्थक्वेक्स, एंड उसमें हेल्प करने के लिए ये दोनों चारों कंट्रीज मिलकर, ताकि ना वहाँ पे बेसिकली china का इतना इंपॉर्टेंस ना रहे, china का इंपॉर्टेंस कम हो जाए। The recent Quad summit happened in May 2022 India, the US, Japan and Australia committed to 50 billion Indo-Pacific infrastructure. Uh, this was done to counter the China's Belt and Road Initiative. तो ये जो इंडो पैसिफिक इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट का प्रोजेक्ट है, ये बेसिकली china के रोड एंड बेल्ट इनिशिएटिव के अगेंस्ट है। क्वाड के लीडर्स ने एम्फेसाइज किया कि filling the financial sorry filling the infrastructural gap in the sustainable manner. ठीक है, china की जो um, काम करने का तरीका है ना, वो बहुत ब्रूट uh, फोर्स वाला है। They they work without thinking of the consequences. Okay, they will it will be too late before they realize that they have messed up with the environment. तो जो ये क्वाड का जो प्रोजेक्ट है, इसके दो एम है, एक तो काउंटर करना china को, but also to do this sustainable thing, because जिस स्पीड से china अपनी, यू हैव टू अंडरस्टैंड ना, China is not, it's one brain, ठीक है, one brain and with one aim, which is to become the strongest country in the world. और किसी चीज़ का यू नो घोड़े में से लगा देते वो सामने ही देता ना, वैसी सिचुएशन है उनको, उसके अलावा कुछ नहीं दिखता और वो किसी भी हद तक जाने के लिए तैयार हैं to get that. But we as you know democratic countries, we countries with you know who put people first, हमारे लिए ये लड़ाई लड़ना भी ज़रूरी है, लेकिन उससे ज़्यादा ज़रूरी है कि हम इस रैट रेस के चक्कर में कहीं बर्बाद ना कर दे। तो वो सस्टेनेबिलिटी लाना भी बहुत इंपॉर्टेंट है अगेंस्ट china, क्योंकि China will not stop, it doesn't care, it will completely pollute all rivers, everything just to get ahead. Without explicitly naming Sri Lanka, the Quad leaders also pledged to address debt issues in the region, aiming to enhance capacities of countries manage debt in G20 common framework. तो उन्होंने श्रीलंका का नाम तो नहीं लिया, बट उन्होंने ये बोला कि जो कंट्रीज G20 की मेंबर हैं और डेट में जा रही है उनको हम हेल्प करेंगे। Additionally, Quad Debt Management Resources Portal will be established to assist countries facing debt challenges. तो उन्होंने एक पोर्टल बनाया है जिसकी मदद से वो uh, इन कंट्रीज को हेल्प करेंगे ताकि वो china की डेट में आके श्रीलंका की तरह अपना यू नो लंका ना लगा दे। Now what are the other initiative? Kaladan multi modal transit transport project in Myanmar, IMT trilateral highway, India's investment in Chabahar port, BBIN motor vehicle, India Nepal petroleum product pipeline between Amlekhganj and Motihari. तो ये जो इनिशिएटिव्स हैं ये सब लिए गए हैं इसी इसी के under. India north south north south transport corridor, तो ये नॉर्थ साउथ ट्रांसपोर्ट कॉरिडोर जो है ना, ये एक नेटवर्क है जो 13 मेंबर स्टेट्स को कनेक्ट करेगा एक छोटे रूट से। This is a inter governmental agreement. तो जैसे उन पाकिस्तान वैसे china का है कई सारी कंट्रीज को कनेक्ट करने वाला, वैसा ही प्रोजेक्ट है ये जो कि तेरह डिफरेंट कंट्रीज को मर्ज करेगा एक साथ। और ये जो है इंटर गवर्नमेंटल अग्रीमेंट है, मतलब कि हर कंट्री का एक दूसरे के साथ हुआ है। uh, ये I N S T C जो है मेंबर है वो include India, Iran, Russia, Azerbaijan, Armenia and others. Bulgaria holds the status of observer state in this. तो बेसिकली वही जो सेंट्रल एशिया है जहाँ पे china अपना बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव लेके जा रहा है, उसी के पैरेलल में ये चल रहा है basically.
Connectivity and trade routes, the corridor spans 7200 kilometres, ठीक है, using a multi mode network of road, ships and railway, it is similar to B R I, ठीक है। बी आर आई भी रोड भी है, उसमें पोर्ट्स भी बनाते हैं, हाईवेज भी बनाते हैं, रेलवे ट्रैक भी बनाते हैं, ये भी सेम है, मल्टी मोड नेटवर्क है ना, मतलब कि ज़रूरी नहीं कि पूरा रोड ही हो, कहीं पे रोड है, कहीं पे पोर्ट है, कहीं पे कुछ है, right. It links India and Russia through Iran and Azerbaijan, aiming to reduce carriage cost by approximately thirty percent and transit time from forty days to twenty five days. मतलब रशिया तक हमारा सामान, रशिया और इंडिया कनेक्ट हो जाएंगे, ईरान और अजरबैजान, और सामान बेचने का जो कॉस्ट है वो थर्टी परसेंट कम हो जाएगा और समय चालीस दिन से घटकर पच्चीस दिन हो जाएगा। जियोपॉलिटिकल सिग्निफिकेंस क्या है? The corridor facilitates economic engagement in the Gulf countries, improve trade with Russia and enables humanitarian aid to Afghanistan. हम अफगानिस्तान के साथ काम कर रहे थे तो अफगानिस्तान को जो एड चाहिए वो देने के लिए भी ज़रूरी हो जाएगा, मतलब अच्छा हो जाएगा। रशिया के साथ भी हमारा एक कनेक्ट बन जाएगा जिसमें we would not need China help. And उसके अलावा जो गल्फ कंट्रीज है उनके साथ में एंगेजमेंट बढ़ जाएगा। And Gulf countries are very important for energy security क्योंकि वहीं से हमारा पेट्रोल आता है। Sea as a viable option for Indo Russian trade amid growing geopolitical changes. अब क्योंकि you know जैसे हमने पहले भी देखा है ना कि यूएस रशिया के बीच में जिस तरीके का you know आगे पीछे चलता रहता है ना कि हम रशिया का अगर कोई फ्रेंड है तो वो china के सॉरी अगर रशिया का कोई फ्रेंड है तो they will be against US. तो ऐसे करके स्ट्रेटेजिक दोस्तियां होती जा रही है नेक्स्ट पर्सन से। तो वैसा ही कुछ करने की कोशिश कर रहे हैं कि भाई अब पाकिस्तान और china मिल गए हैं तो India wants to be close to Russia and US so that in case they this nexus does anything they will be you know ready with two other powerful countries. तो उसके बाद in long run I N S T C could serve as a alternative to Suez Canal, क्योंकि मेडिटेरियन में सुएज कनाल को लेकर ना बहुत बहुत प्रॉब्लम होती है बिकॉज इट इज़ अभी जैसे right now you can see that Israel में वॉर चल रहा है, राइट, अब लेबनान भी घुसने लग गया, ईरान भी आने लग गया, एंड दिस होल थिंग, इसके पहले भी जब भी इस एरिया में झगड़ा हुआ है ना तो हमेशा बात सुएज कनाल पे गई है, और सुएज कनाल से मतलब I think eighty percent of trade goes through that channel, okay, and that means कि जो उस एरिया को कंट्रोल करता है वो एटी परसेंट ट्रेड को कंट्रोल करता है, और इस पे डिपेंडेंट होना किसी भी, ऑफकोर्स अगर आपका सारा कंट्री की इकोनॉमी डिपेंडेंट है ऑन ट्रेड और वो ट्रेड सुएज कनाल से जाता है तो जो इंसान सुएज कनाल को कंट्रोल करेगा वो जीतेगा। तो इसीलिए तो अमेरिका इतना पैसा दे रहा है you know to Israel. तुमको लगता है कि यूएस को, नॉर्थ पूरे अमेरिका को, यूरोप को ये नहीं पता है कि जो ये क्रिसमस मना रहे हैं ये पहले ये जन्म कहाँ हुआ था जीसस क्राइस्ट का, फिर भी वो इसराइल को बम फोड़ने के लिए पैसे दे ही रहे हैं ना, बिकॉज <clears throat> Their interest is more important. They it's it, they rather have a, a passage, a canal that they control than to actually be loyal to their own religion. ठीक है कि वो तो रिलीजन रिलीजन होता रहेगा कि तो कैपिटलिज्म हमारा रिलीजन है और <clears throat> they will focus on that, they will rather have that canal. तो इस अब वो मतलब china भी उस हद तक जाने के लिए तैयार है जहां उसको कुछ नहीं दिख रहा है, और यूएस भी उस हद तक जाने के लिए तैयार है कि वो कुछ भी टेररिज्म वेररिज्म जो उनकी आइडियोलॉजी सबके भाड़ में। सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि ट्रेड कंट्रोल हो, क्योंकि पैसे से पैसा धर्म से बड़ा होता है, इसीलिए। स्ट्रेटेजिक इंप्लीकेशंस फॉर india. अब india के लिए क्या इंप्लीकेशन है? It offers an alternative to route bypassing Pakistan. हमको पाकिस्तान के से के थ्रू अफगानिस्तान नहीं जाना पड़ेगा, हमें अपना खुद का रूट बन जाएगा। Plus it will also sort of establish Indian का इंडियन मार्केट, जो india के इकोनॉमी के मार्केट है अफगानिस्तान में, गल्फ कंट्रीज में, वो रीस्टैब्लिश हो पाएंगे। साउथ ईस्ट एशिया में भी हमारे मार्केट जो china ऑक्यूपाई करने की कोशिश कर रहा है वो रीस्टैब्लिश हो जाएंगे। Provides access to potential markets in the wider Eurasia region, ठीक है। Aligns with India's effort to integrate INSTC with the Chabahar port. तो चाबार पोर्ट जो जो रास्ता हमने देखा था ना, अब ग्वादार और जो चाबार पोर्ट है वो एकदम लिटरली पैरेलल है। ये रहा ग्वादार, ये रहा चाबार, ठीक है, एक ही सी में है, बहुत पास में है, बहुत छोटा सा ही डिस्टेंस है of just like few kilometres, some twenty thirty, I don't remember exactly, but ज़्यादा डिस्टेंस नहीं है। तो अगेन जहाँ china ग्वादार पोर्ट में करने की कोशिश कर रहा है, वही चीज़ हम चाबार पोर्ट में करने की कोशिश कर रहे हैं। Facilitates increase in the volume between India and Russia, showcasing the positive impact of INSTC. India और रशिया के बीच में जो ट्रेड है वो बढ़ जाएगा, then it will show, क्योंकि रशिया के ऊपर बहुत सारे सैंक्शंस है from all around the world and Russia is in need of support and what they have is they have some money and India needs that. तो उसको बेसिकली रशिया को यूज़ करना टू काउंटर china एक तरीके से, तो वो भी बढ़ जाएगा। और ये जो रोड है ये ये बेसिकली बीआरआई जितना सिग्निफिकेंट है उतना सिग्निफिकेंट हो जाएगा। Now let's talk about project Mausam. 2014 में इनॉग्रेट हुआ था ये, और इसका अप्रोच बेसिकली ये थी कि जो ट्रांजेक्शनल मिक्स रूट है उनको कल्चर और हेरिटेज से जोड़ सकें। बेसिकली फॉर एग्जाम्पल जैसे आज तो हमारे पास मॉडर्न टेक्नोलॉजी है, तो हम मॉडर्न टेक्नोलॉजी का यूज़ करके देख लेते हैं कि you know कहाँ पे क्या बेस्ट रूट है, क्या है। पर पुराने समय में ऐसा नहीं होता था। पुराने समय में लोग क्या करते थे, नेचर को देखते हुए ये रूट्स बनाते थे कि भाई यहाँ मे बी अगर उन्हें पता है कि ये समय है मानसून यहाँ पे इस वक्त होती है तो ये बेस्ट टाइम है you know यहाँ से ट्रांस यहाँ से सामान ले जाने का, इस मौसम में हमें you know land से ले जाना चाहिए, इस मौसम में हमें सी से ले जाना चाहिए, और <clears throat> कहाँ पे किस चीज़ की ज़रूरत पड़ी, क्योंकि ये सब चीज़ें ना हमारे एंसेस्टर्स ने ऑलरेडी करके रखी है। तो वो basically the whole idea of project Mausam was कि कैसे हम मानसून की विंड्स को देखते हुए you know क्योंकि उस टाइम पर सी रूट्स जो थे, मशीनें तो नहीं लगी हुई थी, इंजन तो नहीं लगे हुए थे, तो वो लोग क्या करते थे, विंड का इस्तेमाल करते थे शिप्स को भेजने के लिए। तो that that time they had established a good way of you know doing things. हम उसी को रिविजिट करना चाहते हैं मानसून विंड्स का इस्तेमाल करके, और उसमें अपना और नॉलेज टेक्नोलॉजीज ऐड करके उसको एक बहुत स्ट्रॉन्ग मैरीटाइम रूट बनाना चाहते हैं। इस प्रोजेक्ट के दो बेसिकली मेन एम है। मैक्रो लेवल पर, मतलब from above, what they want to do is they want to create communication and a good relationship between all the countries that are in Pacific, uh, Indo-Pacific region. ठीक है, इंडियन ओशन और पैसिफिक में जो भी कंट्रीज है वो एंशिएंट टाइम में एक दूसरे से जुड़ी हुई थी, और उसी तरीके की you know connectivity वो फिर से रिस्टैब्लिश करना चाहते हैं। और माइक्रो लेवल पर वो बेसिकली चाहते हैं कि ये कंट्रीज के जो खुद के ट्रेडिशंस हैं और खुद की जो you know national culture है उसको मैरीटाइम, <clears throat> उसके अंदर से जो नॉलेज निकलता है मैरीटाइम एनवायरनमेंट का, वो रिफर्बिश कर सके। ठीक है, क्योंकि we all the countries, you know, if you if you go to them and you talk about their you know ancestors, they will tell you things they learned that we know now because of technology, but they knew without technology. तो एक तरीके से उन्हीं का कल्चर रीस्टैब्लिश हो, और ये बोलते हैं ना वेस्टर्न जो आइडियोलॉजी है वो इतना इन्फ्लुएंस ना करे, क्योंकि china भी वही कर रहा है ना, टेक्नोलॉजी वगैरह ये सबसे you know it's like showing you this रिमझिम sparkly thing to you know move you away from their your own culture. तो उसको काउंटर करने के लिए एक तरीके से अपने ही ट्रेडिशन को, एंशिएंट ट्रेडिशन को री री सरफेस करने की कोशिश है। अब what is the geo strategic जो कंटेस्ट चल रहा है पैसिफिक ओशन में, वो क्या है? बेसिकली जैसे china की वन बेल्ट पॉलिसी है, india की east look east act east policy है, सागर इनिशिएटिव है, है ना, ये सब तो बोले हुए गवर्नमेंट ने खुल के बोला है कि हम ये इनिशिएटिव ले रहे हैं। लेकिन ये जो स्ट्रिंग ऑफ पर्ल और नेकलेस ऑफ डायमंड वाली जो थ्योरीज है, necklace of diamond is basically जैसे स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स है china का, वैसे India is doing the same thing and calling it necklace of diamond. ये ऑफिशियल टर्म्स नहीं है, ठीक है। ये इसका जो है 2004 में यूएस डिफेंस कॉन्ट्रैक्टर ने ये टर्म निकाला था string of pearls when they were realising what China is trying to do. तो these are not, these are sort of interpretation, जो china कर रहा है उसका इंटरप्रिटेशन है, एक थ्योरी है कि शायद this is their larger aim, ठीक है। तो इंडो पैसिफिक रीजन में india और china के बीच में जो ये स्ट्रेटेजिक कंपटीशन है ये बहुत जल्दी बढ़ रही है, बहुत तेज़ी से बढ़ रही है। india की एक्ट ईस्ट पॉलिसी और china की you know जो बीआरआई है उस उसके कारण इस एरिया में बहुत सारे uh, बहुत प्रेशर बन गया है और दोनों कंट्रीज़ का अपना अपना एक स्पीयर बन गया है you know of their influence and both of them are trying to cut each other's influence, ठीक है। And consequently the Indian Ocean has become key intersection zone between China's, India's and China's strategic insult, interest. दोनों कंट्रीज के इंटरेस्ट में इंडियन ओशन जो है <clears throat> दिस, दिस ये यहीं पे स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स भी हो रही है, यहीं पे डायमंड नेकलेस भी हो रहा है, ठीक है। तो ये जो एरिया है ना, ये ऑलमोस्ट <clears throat> इंपॉर्टेंट बन गया है दोनों कंट्रीज के लिए, क्योंकि हमें ये तो पता है कि china की कोई कोस्ट लाइन नहीं है इंडियन ओशन में और india की कोई कोस्ट लाइन नहीं है china के सी में, ठीक है। पर फिर भी हमारे बीच में इतनी मैरीटाइम डिस्प्यूट क्यों है? बिकॉज china का जो इन्फ्लुएंस रीजन है और india का जो इन्फ्लुएंस रीजन है वो यहाँ पे आके ओवरलैप होता है, तो दोनों चाहते हैं कि वो इस एरिया को कंट्रोल कर सकें। जो स्ट्रिंग ऑफ पर्ल स्ट्रेटजी है china की, <clears throat> वो बेसिकली एक नेटवर्क बनाना चाहती है कमर्शियल और military sir encircling India. Goal is to protect China trade interest, क्योंकि china का सारा पावर उसके ट्रेड से आता है, तो इन china बेसिकली उस ट्रेड रूट को प्रोटेक्ट करना चाहता है, specially <clears throat> the one that goes through Indian Ocean, क्योंकि उन्हें पता है कि अगर india फ्यूचर में india और china का झगड़ा होता है तो India will not allow China to go through it and that would mean that China will lose its economic power, है ना। तो जो जो क्रूशियल चोक पॉइंट्स हैं जैसे Strait of Hormuz, Strait of Malacca and Lombok Strait, इन तीनों से अपन हटने के लिए, ताकि कहीं पे भी उनका ट्रेड जो है यहाँ पे इन तीनों में से कहीं पे भी रुक ना जाए, इसलिए वो अपना एक अल्टरनेटिव रूट बनाने की कोशिश कर रहे हैं। China is expanding its presence in Indian Ocean through tactics like debt trap diplomacy, जो हमने अभी पढ़ा है ना, कंट्रीज को डेट में डाल के और फिर उनसे असेट ले लेती है। Since the inception of maritime Silk Road, China has established its first overseas military base in Djibouti and ports in Pakistan, Sri Lanka and Mozambique. तो ये हमें पता है कि ऑलरेडी हो रहा है। Moving on, China is also increasing its influence in Africa. ठीक है, beyond ports it has also created you know investments. For instance East African states में china ने बहुत इन्वेस्टमेंट किया है, करीब 600 कुछ प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं, ठीक है। तो to give give basically African people this great image of China so that when it comes to fight they would not take India's side and would take China's side. The growing Chinese presence in the Indian Ocean region is a major concern for India, क्योंकि india के लिए जो इंडियन ओशन है वो उसका बैकयार्ड है, that's where they you know live, और उसमें china का इतना घुसपैठ करना उन्हें अच्छा नहीं लग रहा है। There is a rising occurrence of Chinese intelligence ship sighting in IR. कई सारी इंटेलिजेंस शिप्स जो है china की वो आईओआर में इंडियन ओशन में दिखी है। china की ये डोंगा डोंगाडियो क्लास इंटेलिजेंस गैदरिंग शिप जो पहले यूएस को के यू नो शिप्स को और ऑस्ट्रेलिया के जापान के वॉरशिप्स को फॉलो करती थी, वो अब uh, जो है इंडियन ओशन में india के नेवल मूवमेंट को मॉनिटर करने लगी है। अब ये बहुत बड़ी न्यूज़ आई थी कि you know incident हुआ युआन वांग फाइव इंसिडेंट, जिसमें बेसिकली uh, ये शिप को हमने uh, देखा कि ये श्रीलंका के पास में थी और this was very embarrassing for India basically. China ने क्लेम किया कि ये जो वेसल है ये रिसर्च पर्पसेस से घूम रही है, अरे हम हम थोड़ा ना आप पे स्पाई कर रहे हैं, हम तो रिसर्च कर रहे हैं इंडियन ओशन में, फ्री वाटर है, कोई भी आ सकता है। The US Department of Defence states की ये जो uh, ये जो शिप है ये पीपल्स लिबरेशन आर्मी के कमांड में है और इसके पास ट्रैक सैटेलाइट्स और मिसाइल लॉन्चेस है। अब india की क्या कंसर्न है कि अगर ये इसके पास ये कैपेसिटी है तो मतलब कि China can reach very sensitive parts of India very easily. For example, the space port in Sriharikota and the missile test range in Odisha. ठीक है, तो ये दोनों जगह जो थी वो वहां पे बेसिकली इंडियन ओशन से अपनी वॉरशिप रख के China can you know attack. और potential use of ocean survey, अब ये जो ओशन सर्वे कर रही है china, इसका इस्तेमाल कर सकती है वो जब अगर वॉर हुआ और उनको अपनी सबमरीन्स भेजनी पड़ी तो then they will know the route कि कहाँ क्या है, so that they can easily navigate, उसमें भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये जो चीज़ मैंने कहा ना, this incident was very embarrassing for India because even though Sri Lanka को india ने मना किया, लेकिन श्रीलंका ने फिर भी अलाउ किया इस शिप को इंडियन ओशन में india के इतने करीब आने के लिए। बेसिकली श्रीलंका जो था वो है ना बैलेंसिंग एक्ट करने की कोशिश कर रहा था, it was playing the China card कि अगर आप मेरी बात नहीं मानोगे तो look we can give access to China. तो एक वो था कि it was it was sort of like you know it was almost like हमने इतना किया इन कंट्रीज के लिए और उसके बदले में we they are like you know showing us कि oh if you don't agree with everything we will let China come in. तो हमने देखा है कि श्रीलंका और नेपाल कई बार इस तरीके से china के साथ जो अपने टाइज है उसको लेवरेज करती है india के अगेंस्ट। तो india का रिस्पॉन्स क्या था? india का response is basically again a theory of necklace of diamond, जिसमें वो सेम चीज कर रही हैं बट नॉट एज अग्रेसिवली। ठीक है, goal is to encircle China expanding naval bases and fostering alliances with strategically positioned nation. तो china के पास जो नेशंस हैं ये वाले, वियतनाम, सिंगापुर, इंडोनेशिया, ये और जापान, इन कंट्रीज के जो कि नेबर्स हैं china की, उन पर उनमें अपना क्या बोलते हैं नेवल बेसिस बनाना जैसे china बना रहा है। तो this is basically to counter कि अगर आप हमारे uh, हमारे उसको काउंटर कर सकते हैं तो we are also there in your presence, so we can also work from there. तो इस तरीके से तो कौन कौन से पोर्ट्स पे काम कर रहे हैं? चाबहार पोर्ट ईरान, ग्वादर को you know counter करने के लिए, सबांग पोर्ट है इंडोनेशिया में, जहाँ पे मतलब it is strategically located in the Malacca Strait, जो कि एक चोक पॉइंट है ग्लोबल ट्रेड का, जहाँ पे सबसे ज़्यादा मतलब china को जिसकी सबसे ज़्यादा टेंशन रहती है, because this is a very small area जहाँ से china का बहुत सारा ट्रेड जाता है। तो वहाँ पे अपना india का एक पोर्ट होना that's that's you know issue. उसके बाद direct access to naval bases, gaining direct access to strategically position naval bases. तो कई सारे ऐसे नेवल बेसेस जैसे china कर रहा है श्रीलंका, मालदीव्स में, वैसे india कर रहा है म्यांमार, बांग्लादेश, सिंगापुर, सीशेल्स और ओमान में, ठीक है। ये strengthening, they are strengthening strategic relationship with these nations in order to counter China's influence, ठीक है। नाउ उसके अलावा they are also working with Mongolia, ताकि वहाँ पे ना एयर का कॉरिडोर बना सकें। सो बेसिकली you know ना कि मंगोलिया इज़ china के इस एरिया में पड़ता है, ठीक है। तो वहाँ से जैसे india को उन्होंने घेर रखा है पाकिस्तान के साइड, china ने पाकिस्तान की मदद से पूरे नॉर्दर्न बॉर्डर को कंट्रोल कर रखा है, तो अब india भी वही कर रहा है। वो एक तरफ इस तरफ से उनके सी वाले एरिया को कंट्रोल कर रहा है और ऊपर से मंगोलिया के साथ में रिलेशनशिप बना के उस तरफ से भी you know they are increasing their presence. तो उन्होंने ना क्रेडिट लाइन दी है मंगोलिया को। जापान के साथ में वो एशिया अफ्रीका कॉरिडोर बना रहे हैं ताकि अफ्रीका में china का इंपॉर्टेंस कम हो सके। उसके बाद ये acquisition of cross serving agreement will allow access to each other's provisions of supplies and services during the bilateral exercise, training, UN peace keeping force and other humanitarian activities. Basically बोलने के लिए तो हम ये तो अरे हम ट्रेनिंग कर रहे हैं यूएस पीस कीपिंग फोर्स के लिए और एक्सरसाइज कर रहे हैं, पर बेसिकली इस इस अग्रीमेंट के तहत जापान और india एक दूसरे की जो मिलिट्री इक्विपमेंट्स है, बेसेस, मिलिट्री इक्विपमेंट, वो यूज़ कर सकती है अगर कभी ऐसी लड़ाई की संभावना हुई तो। फिर वियतनाम में जो है india ने अगेन क्रेडिट लाइन दी है डिफेंस के लिए हंड्रेड मिलियन की। Vietnam has been utilized as for this naval equipment. उसके बाद ही Vietnam was also interested in purchasing BrahMos missile. Vietnam के साथ एक और uh, हमारी अग्रीमेंट था over oil oil rig. Vietnam की गवर्नमेंट ने इंडियन कंपनी को अलाउ किया था, बेसिकली कॉन्ट्रैक्ट साइन करने वाले थे कि to dig for oil, but then because of China that went out. तो वो भी उस तरफ से भी एक ट्रायल था। फिलीपींस 2022 में Philippines signed a 374.96 million deal with BrahMos Aerospace Private Limited for the supply of shore based anti ship variant of BrahMos supersonic cruise missile. Because आपको you have to understand this thing कि ये जो कंट्रीज है ना, इनको भी बहुत डर लगता है china से, क्योंकि china इज़ वेरी अग्रेसिव है ना। तो they want to be friends with India not just because India is giving them money, it's because they are also strategizing कि इन केस हमारे ऊपर अटैक करता है china, जैसे उन्होंने already you know they have done plenty with with Tibet and they are also in such a tussle with Taiwan. तो कल को अगर वो जापान या फिलीपींस के लिए आ जाए कि आपका लैंड भी हमारा है, तो फिर उस वक्त they would need help, right. तो this is where their connection with Pakistan, with India is coming. अब ये एल ई एम ओ ए जो है, logistic exchange memorandum of agreement, basically ये जो साइन हुआ है india और यूएस के बीच में, तो यूएस की जो नेवल पोजीशंस है all over the world, naval bases हैं जो यूएस कंट्रोल करता है, india को उन नेवल पोर्ट्स की एक्सेस uh, दे रहा है US so as to help in countering China. फिर 2015 में सागर इनिशिएटिव जो india ने लॉन्च किया है, उसमें they basically wanted to work in Indian Ocean from the perspective of you know security and growth for all in the region. तो उसका मेन एम यही था कि वो इन्हेंस कर सके इकोनॉमिक और economic and security cooperation in the countries that are in Indian Ocean. Again this was an effort against China. Key areas of cooperation were surveillance, infrastructure, क्योंकि जैसे china सर्वेल करने की कोशिश कर रहा है वैसे हम भी उस एरिया में सर्वेल करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि we can counter them, we can see what they are doing. उसके अलावा कैपेसिटी बिल्डिंग स्ट्रेंथनिंग की दोनों जो कंट्रीज है, मालदीव, श्रीलंका, india, ये सब मिलकर you know लड़ सकते हैं in case there is a fight. India's objective with Sagar is to protect national interest, foster inclusive, collaborative and law abiding Indian Ocean region. Basically उनका कहना है कि हम नहीं चाहते कि जैसे आपने गंद मचाया है साउथ चाइना सी में, वैसा गंद आप इंडियन ओशन में मनाए मचाए, इसलिए हम इंडियन ओशन को प्रोटेक्ट करने के लिए सागर इनिशिएटिव लॉन्च कर रहे हैं। अब बात करते हैं Pacific Ocean South China Sea की। Approximately one third of the global maritime trade, दुनिया का एक तिहाई ग्लोबल ट्रेड जो है वो साउथ चाइना सी से होकर जाता है, carrying trillions of dollars worth of goods, making it a crucial waterway. This is South China Sea, ठीक है। अब यहां से दुनिया का एक तिहाई ट्रेड जाता है, तो आप समझ सकते हैं कि ये कितना इंपॉर्टेंट है। अगर यहाँ पे झगड़ा होता है तो इनमें से कोई भी कंट्री जो है इट कैन हैम्पर, मतलब यहाँ से जाने वाला ट्रेड जो है वो हैम्पर हो सकता है अगर लड़ाई होती है तो। And this is why these countries become you know important. For example, तो ये ताइवान का पूरा इशू इसीलिए ना, क्योंकि हमको पता है कि अकॉर्डिंग टू इंटरनेशनल लॉ अगर कोई आपकी टेरिटरी है तो उसके दो दो सौ किलोमीटर दूर तक आपका वाटर होता है। अब china का 200 किलोमीटर यहाँ खत्म हो रहा है, लेकिन अगर वो यहाँ पे जो छोटे छोटे आइलैंड्स हैं इंक्लूडिंग ताइवान, उस पर अगर अपना हक जमा देती है तो ताइवान से 200 किलोमीटर तक का उनका, तो they will be able to control more South China Sea. उसके अलावा ना दे आर यूजिंग दैट वो थिंग कि you know दूसरी कंट्रीज को इंटिमिडेट कर रहे हैं कि you know let us control the area. So उसमें है वियतनाम, मलेशिया एंड फिलीपींस। तो ये उनकी मेन स्ट्रेटजी है कि कैसे इन तीनों को हम कंट्रोल करें और सो that ये पूरा एरिया उनके कंट्रोल में आ जाए। This map basically shows you कि ये जो गल्फ, अफ्रीका और अदर कंट्रीज से ये सारा ऑयल निकल रहा है। और आप देखोगे ये ऑयल कहाँ जा रहा है, South Korea 2.4, Japan, others, China and Taiwan. So about 14 million barrels per day जो गल्फ कंट्री से ओरिजिनेट और अफ्रीका से ओरिजिनेट होता है, जो कि जा रहा है इस रीजन में, ये जाता है साउथ चाइना सी से। Second, Persian Gulf countries, Africa, Australia और अदर्स से जो है 6 ट्रिलियन क्यूबिक फीट जो है लिक्विफाइड नेचुरल गैस जाती है। ये भी, ये भी this also travels through South China Sea and it goes to Japan, South Korea, China and Taiwan. So दोनों ही इंपॉर्टेंट, दोनों ही टाइप का जो एनर्जी हमें चाहिए वो दोनों ही इस एरिया से जाते हैं, ट्रैवल करते हैं। Half of all the oil and gas tankers that originate in Middle East go through this. मतलब मिडिल ईस्ट से, गल्फ कंट्रीज से जितना पूरा पेट्रोल के टैंकर्स निकलते हैं उसमें से आधे इस एरिया से होके जाते हैं, ठीक है। तो यू कैन अंडरस्टैंड जब मतलब जाते हैं towards Japan, China and US, तो you can understand the importance. The strategic location of the sea holds military importance, क्योंकि जो इस एरिया को कंट्रोल करेगा उस, उसका बेसिकली मिलिट्री इंपॉर्टेंस बढ़ जाएगा ना, क्योंकि अगर आपकी, बिकॉज हर चीज़ पेट्रोल से ही, एनर्जी से ही चलती है, ठीक है। आपकी ये जितने भी टैंक्स हैं ये सब चल रहे हैं क्योंकि उनके अंदर तेल है, तेल नहीं होगा तो नहीं चलेगी। तो अगर एक बहुत अच्छा तरीका क्रिपल करने का सामने वाले को इसकी आप उनका सप्लाई रोक लो, इसीलिए कंट्रीज अपने पास एक बफर सप्लाई रखते हैं। Abundant natural resources including fish and substantial reserves, untapped oil, करीब 11 billion barrels and natural gas 190 trillion cubic feet further enhances the sea significance. और इसीलिए इतना साउथ चाइना सी में उन्होंने uh, मचा रखा है, क्योंकि एक तो दे हैव फिशेज जो कि you know the kind of society that China is, they eat, they consume a lot of fish and lot of fish products, right. So उनके लिए एक बहुत बड़ा मार्केट है साउथ चाइना, एक बहुत बड़ा रिसोर्स है साउथ चाइना सी, बिकॉज वहाँ पे कई सारी फिशेज हैं और प्लस उनके पास वो वहाँ पे अनटैप्ड ऑयल और नेचुरल गैस रिसोर्स भी है जो वो मतलब अभी तक मिला नहीं है या मिला है तो अभी तक उसमें से निकाला नहीं गया है। अब डिस्प्यूट क्या है? Dispute begin after China started building artificial island. मैंने आपको बताया कि जो आपका कंट्री का लैंड होता है उससे ट्वेंटी टू हंड्रेड किलोमीटर तक आपका लैंड होता है। चाइना इतना तेज़ है, चाइना ने क्या किया, अच्छा ऐसा है क्या, तो मैं लाओ हम 200 किलोमीटर के बाद यहाँ पे हम एक खुद ही आइलैंड बना देते हैं उसमें आ, रेत डाल के। अब ये बन गया हमारा आइलैंड, अब यहाँ पे हमने बना दी चार पांच घर, अब यहाँ से दो किलोमीटर दूर तक फिर हमारा एंड हो गया, फिर दो किलोमीटर जाके फिर एक और आइलैंड बना देंगे। ऐसे करते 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 पूरे नीचे साउथ चाइना सी को वो हड़पना चाहते हैं। As land reclaimed intensified, China establish port, military installation, airship. तो चाइना ने ये फेक आइलैंड बनाया और फिर वहाँ पे uh, अपना क्या बोलते हैं पोर्ट बनाया, मिलिट्री इंस्टॉलेशन बनाया, एयर स्ट्रिप बनाई, ठीक है। पार्सल एंड स्पैटरी आइलैंड जो नाम है, notably Woody Island was militarise with fighter jets and cruise missiles and radar. तो उनको बेसिकली वहाँ पे पहले तो पोर्ट बनाया, फिर बोला किससे 200 किलोमीटर तक हमारा है, फिर वहाँ पे मिलिट्री लगा दी। In 2009 China unveiled the nine dash line at the international conference asserting sovereignty over the South China Sea and islands and adjacent water. Basically जैसा कि हमेशा china करता है, यूनिलेटरली एक दिन उठ के आया नींद में से कि तो ये लाइन दिख रही है, ये, ये हमारा है। That's what they did. The nine dash line triggered a dispute between China and US. US emphasized the freedom of navigation, saying कि हमारा, यूएस बोल रहा है कि क्या तुम कभी भी उठ के पागल वागल हो जाते हो क्या, कभी भी उठ के आओगे और बोल दोगे हमारे आज तक हम उसको यूज़ करते हैं, इंटरनेशनल वाटर्स है भाई, हमारा ट्रेड जाता है वहाँ से, तुमने कैसे बोल दिया कि ये तुम्हारा है। तो उसके कारण यूएस ने बोला कि हमको फ्रीडम चाहिए नेविगेशन की क्योंकि इंटरनेशनल वाटर्स है, और रिजेक्ट कर दिया ये नाइन डैश लाइन। और उन्होंने कहा कि अगर आपने हमारे जो कमर्शियल और मिलिट्री व्हीकल को अगर वहाँ से जाने नहीं दिया तो this will become a issue. The US conduct freedom navigation operation, ठीक है। तो यूएस ने क्या करा, जैसे ही china ने बोला कि ये हमारा लाइन है तो उसको एक तो रिजेक्ट कर दिया और फिर वहां पे कंटिन्यूसली अपनी शिप्स यूएस भेजने लग गया टू पेट्रोल बेसिकली, कि मेक श्योर कि सर्वेलेंस करने लग गया, कि देखने लग गया कि भाई china और तो नहीं हरकतें कर रहा है वहां पे, और मेकिंग श्योर कि वहाँ पे दूसरी कंट्रीज की जो शिप जा रही है उनको अलाउ कर रहे और uh, रोक तो नहीं रहे, ये देखने के लिए उन्होंने अपनी शिप्स भेजना चालू कर दी। China accuse US of using these ships to hinder global rise, ठीक है, मतलब कि वो ग्लोबल ट्रेड को हिंडर करना चाहते हैं। अब वो बेसिकली पहले उसने बोला कि ये लाइन मेरी है, फिर china ने जब जब यूएस ने जब रिट्रीव किया कि नहीं नहीं अच्छा ऐसा है क्या, तो let me send my ships, तो अब बोल रहा है देखो आपने अपनी शिप भेज के है ना हमारी ट्रेड खराब कर दिया हमारे रीजन में, तो बेसिकली उकसाया और फिर देख उसके बदले जो यूएस ने करना था वो किया और अब फिर उन्हीं को ब्लेम कर रहे हैं। 2013 में Philippines took China to permanent court of arbitration in which 2016 में demanded a nine dash line as illegal under the UN Convention of Law of Sea. तो फिलीपींस लेके गया कोर्ट में। उसके बाद ऑल्दो मतलब enforcement however remains a challenge, मतलब इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने भी ये मान लिया कि हाँ ये जो नाइन डैश लाइन है ये इलीगल है according to the international law of seas, लेकिन उसको इन्फोर्स करने के लिए कुछ नहीं, क्योंकि इंटरनेशनल जो हमारा प्लेटफॉर्म है ना उसमें गवर्नमेंट है, लेकिन गवर्नमेंट के पास पुलिस नहीं है अपने लॉज को इन्फोर्स करने की, तो वो सजा तो दे सकते हैं, ठीक है, आर्बिट्रेशन तो कर सकते हैं, जजमेंट तो दे सकते हैं कि हाँ तुम सही हो तुम गलत हो, लेकिन उनके पास कोई हिम्मत नहीं है आगे कुछ करने की, ठीक है, वो सिर्फ बस बता सकते हैं। अब इस वो तो सिर्फ बस बता सकते हैं। अब इसको लेकर india की जो पोजीशन है वो बदल गई है। पहले india के लिए साउथ चाइना सी इतना इंपॉर्टेंट नहीं था क्योंकि हमारा कोई पोर्ट है नहीं उसमें, हमारा कोई इंटरेस्ट था नहीं, तो लेकिन पहले तो वो बात नहीं करते, लेकिन अब india ने अपनी पोजीशन चेंज कर दी और वो साउथ चाइना सी को बहुत इंपॉर्टेंस दे रही है बिकॉज दो रीज़न है। एक तो बिकॉज बहुत इंपॉर्टेंट ट्रेड रूट है और 55% india का जो ट्रेड है वो इसी एरिया से जाता है। दूसरा, इससे उनकी मतलब अगर हम साउथ चाइना सी को सिक्योर करके रखेंगे, इंटरनेशनल वाटर्स ओपन करके रखेंगे, तो वो हमें इकोनॉमिक सिक्योरिटी भी देगा। प्लस जो ये चोक पॉइंट्स है स्ट्रेट ऑफ मलक्का, वहाँ पर यू नो अगर china कंट्रोल करने लगेगा तो जब भी अगर झगड़ा होता है तो they will you know stop Indian vessels, right. So उस पॉइंट ऑफ व्यू से भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, तो उन्होंने अपनी शिफ्ट कर दिया है। इन्वेस्टमेंट भी वो बहुत कर रहे हैं उस रीजन में क्योंकि ऑयल रिच भी है, रिसोर्स रिच भी है। एंड uh, जैसे वियतनाम के साथ में ये जो china ने ऑब्जेक्ट किया था, पर इंडियन ऑयल और नेचुरल गैस कॉर्पोरेशन ने, ओएनजीसी ने हनोई के साथ में एक फॉसिल फ्यूल एक्सप्लोरेशन का अग्रीमेंट तो साइन कर ही दिया था। पहले ना India used to have a neutral stance against South China Sea, क्योंकि हमारा कुछ हमारा झगड़ा तो पहाड़ों में चल रहा था, हमें क्यों साउथ चाइना सी में जाना है। बट देन, और एक रीज़न ये भी था कि India did not wanted to provoke China, ठीक है, जान करके उंगली नहीं करना चाहते थे। Now India encourages the involvement because they want to establish a code of conduct ensuring a freedom of navigation and resource access. अब पहले तो वो नहीं करना चाहते थे you know China को इन्वोक, इसलिए वो नहीं करते, लेकिन अब हमारी भी रिक्वायरमेंट है, we have we want to make sure कि उस एरिया में फ्री नेविगेशन हो सके, प्लस वहाँ पे जो रिसोर्सेज है वो हम एक्सेस कर सके, because we have the potential, we have these companies who are capable of doing the job and we are capable of helping them and we will also get profit from them. But China है तो इसलिए हम नहीं कर पा रहे। Now a notable shift came in India after 2020 Galwan Valley crash. जब गलवान वैली क्रैश में china ने हरकत करी तो उसके बाद India, that's when Prime Minister Modi said कि this is it, end of expansionist era, अब we'll tell you, now we will start, है ना। जैसे पाकिस्तान के साथ कैसे india ने किया था, इतने टाइम तक India used to complain every time there was a terrorist attack, but in the end you see they started, you know, going back, they started going into Pakistani territory to attack, which is something similar that we are also doing with China. But हम directly China को attack नहीं करेंगे because, well, China is a strong economy, they have a lot more money than us. Now, uh, उसके बाद ना uh, india ने जो है अपना क्या बोलते सिग्नल किया कि वो विलिंग है to help you know help in securing Himalayas as well as South China Sea, जो एक रीजन जो उनको पहले सेकेंडरी मानते थे। फिर उन्होंने बेसिकली क्या करा, अपनी वॉरशिप india ने भेजना चालू करी साउथ चाइना सी में to do the same scientific research जो china कर रहा था इंडियन ओशन में। फिर और क्या किया, अपनी नेवी को स्ट्रेंथन किया, क्वाड जो है between Australia, Japan and US उसको स्ट्रेंथन किया, नेकलेस ऑफ डायमंड स्ट्रेटेजी जो है maritime diplomacy and naval exercise करी, मलाबार एक्सरसाइज, सिमटेक्स जो दूसरी कंट्रीज के साथ मिलकर ये एक्सरसाइज करी, बेसिकली टू शो china की we are also ready, okay, in case you were mistaking. और necklace of diamond is not a direct study, of course it's a theory, there is no actual document saying कि हम ऐसा कर रहे हैं, but it's sort of like a understanding कि आप ऐसा कर रहे हो तो उसके बदले में we are also noticing. Okay, अब बात करते हैं रिवर वाटर शेयरिंग की। दो मेन रिवर्स है, ब्रह्मपुत्रा एंड इंडस। ब्रह्मपुत्रा में एक मेन स्ट्रीम है रिवर सियांग, जिसे हम ब्रह्मपुत्रा बोलते हैं, और उसकी दो ट्रिब्यूटरीज है सबसरी एंड लोहित। और इंडस वैली के अंदर दो है, इंडस और सतलज। एक कोई इंस्टीट्यूशनलाइज मैकेनिज्म नहीं है india और china के बीच में वाटर शेयरिंग को लेकर, पर दोनों ने एमओयू साइन करे हुए हैं और हाइड्रो की वो you know hydrological information Brahmaputra को लेकर और ये दूसरी रिवर्स को लेकर, सतलज को लेकर शेयर करते रहेंगे। तो इसके ऊपर एमओयू साइन है। अब you can see Himalayan super dam plan. तो ये जो है china का एक प्लान है कि वो हिमालय में एक बहुत सारे डैम बनाना चाहती है एंड उसी को लेकर मेन डिस्प्यूट है, ठीक है। बीजिंग के पास ब्रह्मपुत्रा को लेकर दो प्लान है। सबसे पहला प्लान है कि वो एक हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट बनाना चाहते हैं ब्रह्मपुत्रा पर, just shy of Indian border. और दूसरा एक बहुत ज़्यादा एम्बिशियस प्रोजेक्ट जो है उनका, china का जो नॉर्दर्न एरिया है ना वो इतना बहुत एरिड है, ठीक है, वहाँ पे ज़्यादा वेजिटेशन वगैरह नहीं होता है, तो वो ब्रह्मपुत्र का पानी कंप्लीटली मोड़ना चाहते हैं उस तरफ, ताकि वो एरिया भी जो है इट बिकम इरिगेबल, है ना। तो ये एक दो उनके प्लान्स हैं। Beside the Zangmu power station, China's government has also approved for additional hydropower project at Brahmaputra, including Dagu, Jicha and Jichu, Jiyu, situated in the upper and middle uh, reaches of river. China recently approved the construction. तो basically एक एक तो कंस्ट्रक्शन हो चुका है, उसके अलावा चार और जगह पे उन्होंने कंस्ट्रक्शन जो है china की गवर्नमेंट ने अप्रूव करा है। उसके अलावा first downstream dam at the lower reaches of Yarlung Zangbo River in Tibet, which is basically called the Great Bend in Medog County, जो कि china india बॉर्डर से सिर्फ तीन किलोमीटर दूर है अरुणाचल प्रदेश में के आगे, ठीक है। तो अब this new dam has potential to generate 60 gigawatts of power, और ये अब तक जो india का सबसे बड़ा इंस्टॉलेशन था, सबसे हाईएस्ट इंस्टॉलेशन था हाइड्रो पावर का, उससे भी ज़्यादा बड़ा है ये, ठीक है। तो india अभी तक का जो सबसे बड़ा पावर प्लांट बनाया जाता था उस रीजन में, that was made by India, but this exceeds that one. अब india की कंसर्न क्या है, एक तो प्रॉब्लम ये है कि run of the river project जो होता है ना, उससे बहुत ज़्यादा पानी रिड्यूस हो जाता है। तो अगर china डैम बना देगा तो कम पानी आएगा, वैसे ही नेचर तो you know ख़राब हो रखी है, इतना हमने ख़राब कर दिया कि पानी सब जगह सूखता जा रहा है, नदियाँ वैसे भी प्रेशर कम हो गया है, ग्लेशियर्स ज़्यादा you know suddenly melt हो रहे हैं, कुछ तो भी होता रह रहा है, ठीक है, सडनली बाढ़ आ जा रही है। और इस सब के कारण ना क्या होगा कि अगर वो वहाँ पे डैम बना देंगे तो जो एरियाज india में इस डिपेंड करते हैं इस ब्रह्मपुत्रा और सतलज के पानी पे, वो फिर वहाँ पे सूखा आ जाएगा, हमारी इकोनॉमी को you know impact पड़ेगा। उसके बाद दूसरी चीज़ ये है कि चलो ठीक है, india भी डैम बनाता है उन रिवर्स पर जो पाकिस्तान में जाती है, ठीक है, बांग्लादेश के साथ also we have good Indus water treaty, but with China the problem is कि वो बताते नहीं है कुछ भी, everything is hidden hidden hidden. So when you don't know something no, it creates fear. जब आप आप अंधेरे से थोड़ा ना डरते हो, अंधेरे में जो नहीं दिख रहा है, अननोन है, उससे डरते हो। ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है china की कि वो ट्रांसपेरेंसी नहीं, तो हमें नहीं पता कि वो क्या कर रहा है, हमें नहीं पता कि वो क्या किस तरीके का डैम बना रहा है, क्योंकि दिस रीजन, अरुणाचल प्रदेश का region is not easy region, ठीक है। वहाँ पे एवलांचेस होते हैं, वहाँ पे बहुत सर्दियाँ पड़ती है, बहुत ऊंचे पहाड़ हैं, वहाँ पर you know earthquakes आते हैं, और ऐसी सिचुएशन में if we don't know किस तरीके का प्लांट वो बना रहे हैं, then we can not secure our borders, क्योंकि प्लांट तो वो बना रहे हैं, उससे एनर्जी का इस्तेमाल वो करेंगे, लेकिन जब वो फटेगा तो वो हमारे लैंड में आके फटेगा, ठीक है, दैट्स द मेन प्रॉब्लम. उसके अलावा पोटेंशियल पॉलिटिकल लेवरेज भी है कि बॉर्डर डिस्प्यूट पे और उनका you know वो बढ़ जाएगा, क्योंकि अब उनका तो इतना इंपॉर्टेंट पावर प्लांट बन गया है तीस किलोमीटर दूर, तो वो और वहाँ पे अपनी सिक्योरिटी बनाएंगे ताकि you know अब ऑफकोर्स वो अगर पावर प्लांट एनर्जी बनाना चालू करेगा तो फिर china की इकोनॉमी उस, उस पावर पे डिपेंड हो जाएगी ना, तो फिर उस पावर को कंट्रोल, जहाँ से वो पावर आ रहा है उसको सिक्योर करना भी तो पड़ेगा, तो फिर वहाँ पे वो अपनी मिलिट्री और आगे बढ़ाएंगे, और हैं तो सही टेढ़े, छोड़ेंगे तो नहीं, धीरे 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 करके घुस ही जाएंगे। नेशनल सिक्योरिटी इंप्लीकेशन, और by the way this is also one of the reason why they want to get Arunachal Pradesh, because इस पूरे रीजन में बहुत रिसोर्सेज हैं और वो बेसिकली चाहते हैं कि उनके ऊपर अनइक्विवल पावर हो उनके पास तिब्बत और सदर्न तिब्बत में जितना वो डैम बनाए बना सके, और अगर कुछ होता है तो वो बाद में india की प्रॉब्लम होगी, हम तो बस उनकी एनर्जी से मजे लेंगे, ठीक है। उसके बाद इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट है, हमें पता है कि जब भी डैम बनता है किसी रिवर पर तो उस पर बहुत सारा you know environmental impact आता है। एक तो सबसे पहले कि पानी कम हो जाता है, वहाँ पे नेचुरल लाइफ होती है, you know wild life होती है पानी के अंदर, और आसपास के रीजन की वाइल्ड लाइफ होती है जो पानी के अंदर चली जाती है, तो वो सब इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट जो है वो हम एक तो पता नहीं वो क्या करने वाले हैं, और दूसरी बात अगर जो इम्पैक्ट आएगा वो जितना उन पर पड़ेगा उससे ज़्यादा हम पे पड़ेगा, because it's downstream, right. फिर हाइटेंड डिजास्टर वल्नरेबिलिटी, जैसे मैंने बताया कि वो एरिया में अर्थक्वेक एवलांच आते रहते हैं, तो डिजास्टर अगर होगा तो वो डिजास्टर जो है वो india पे आएगा, तो इस कारण से बहुत कंसर्न है india इस डैम को लेकर। अब बात करते हैं वन china पॉलिसी को लेकर। बेसिकली वन china पॉलिसी क्या है कि वो पूरे china में इतना बड़ा रीजन है तो अलग अलग इथनिसिटीज़ हैं, अलग अलग कल्चर है, राइट। china में बहुत टाइम पहले एक कल्चरल रिवॉल्यूशन हुआ था जिसमें वहाँ की कम्युनिस्ट पार्टी ने क्या किया था, कंट्री में जो जितने भी रिलीजियस और फिलोसफिकल आइडेंटिटी को ख़त्म करके एक आइडेंटिटी रखी थी ऑफ you know communism, कि बस आप बस जो पार्टी है वही सब कुछ है और कोई रिलीजन उससे बड़ा नहीं है, कोई पर्सन, मतलब एवरीवन वाज सेम, ठीक है, everyone was given the same और everyone was made to be equal, ठीक है। आप कोई और रिलीजन फॉलो नहीं कर सकते और कोई इथनिसिटी आपकी नहीं, आप कोई अलग आइडेंटिटी नहीं बना सकते, you are just Chinese. India में कैसा होता है, there are Indian but Indians are also Maharashtrian, Indians are also you know Delhiites, Indians are also Madhya Pradeshis, but China में everyone is Chinese, you, you don't have any other identity. तो उसके कारण ना china जो है ये वन china पॉलिसी लेके आया, जिसमें जो भी एरियाज थे जो पहले china के कंट्रोल में नहीं थे या किसी कारण से कहीं और दे दिए गए थे या आसपास के छोटे जो एरिया है वो उसको हड़पना चालू करा है। और this is starting from 1959 जब तिब्बत पे करा था, because Tibet was an independent state, Tibet had its own, क्या बोलते हैं, they had their own political and religious leaders, they had passports that they had issued, they had government, everything. And when China started 1959, now the next target is Taiwan. Taiwan is a small country that, और एक और प्रॉब्लम है ताइवान के साथ में कि ताइवान आइडियोलॉजिकली बहुत अलग है china से। Taiwan is the only democratic country in that, not the only democratic country in the region, but it's a it's a true democracy very near to this big uh, communist organization, almost reminiscence of US के पास में क्यूबा, वैसे china के पास में ताइवान, ठीक है। तो जो पार्टी है उसका व्यू ये है कि सिर्फ एक ही लेजिटिमेट गवर्नमेंट है, which is PCR, PRC, People's Republic of China. तो ताइवान की गवर्नमेंट जो है वो कोई मायने नहीं रखती, वो तो हमने ध्यान नहीं दिया था तो तुमने बना ली अपनी ये खेल खेल में, बट है हमारा ही लैंड। तो डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप करने की ज़रूरत नहीं है ताइवान को किसी किसी कंट्री को ताइवान के साथ में। अगर उनको अगर उनको ताइवान से कुछ बात करना है तो वो china से बात कर सकते हैं, क्योंकि it's a legitimate you know person. Resulted in Taiwan's diplomatic isolation with only 15 countries recognizing the Republic of Taiwan. तो बेसिकली because China pressure कर रहा है जिन कंट्रीज़ के साथ china काम करता है या जिस कंट्रीज़ को china की हेल्प चाहिए या उन पर डिपेंडेंट है, वो सबको वो प्रेशर करने लग गया कि डोंट रिकॉग्नाइज ताइवान, ठीक है, ओनली रिकॉग्नाइज अस। तो इसके कारण ताइवान जो है वो आइसोलेट हो गया है। But the mad women that is you know कम कौन, Nancy Pelosi, she she is the House Speaker in US, and she went to Taiwan. Like that, that was such a mad woman. It was so, I really do not like US much for reasons, but the fact that she did that and she had the courage to do that, it was it was one of the most exciting news that I had read at that time. So basically ये करने की कोशिश कर रहा है china ताइवान के साथ, उसको आइसोलेट करने की कोशिश कर रहा है। और जब भी कोई ताइवान को इंडिपेंडेंट स्टेट बताता है तो china उठ के चला जाता है। कई सारे वीडियोस आपको दिखेंगे ऑफ मल्टीलेटरल मीटिंग जहाँ पे जैसे ही ताइवान की बात होती है तो चाइनीज ऑफिशियल्स उठ के चले जाते हैं। अब india का क्या रिस्पॉन्स है वन china को लेकर? india जो था ना वो पहली कुछ नॉन कम्युनिस्ट कंट्री में, में से था जो माओ की you know People's Republic of China को रिकॉग्नाइज करते थे। और ये जो पार्टी है ये शुरू से ही वन china पॉलिसी को जो है सपोर्ट करती आई है। और for India one China policy extends beyond Taiwan to include Tibet. तो india जो है ना तो तिब्बत की किसी अथॉरिटी को रिकॉग्नाइज करता है, ना ताइवान को इंडिपेंडेंट कंट्री की तरह लेता है। लेकिन बहुत कॉल आए हैं इंटरनेशनल कम्युनिटी कम्युनिटी से, स्ट्रेटेजिक कम्युनिटी से कि आपको अपना स्टांस चेंज करना चाहिए, क्योंकि you know as a democratic country you should support other democratic country in being democratic. पर india ये नहीं करता था because it didn't want to provoke China, doesn't want to have you know अपने ट्रेड के रिश्ते खराब नहीं करना चाहते थे, तो ठीक है मान लिया। बट एक चीज़ है कि india ताइपाई एसोसिएशन जो कि एक बेसिकली डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप है बट नॉट फुल फॉर्मल जैसे दूसरी कंट्रीज के साथ है, but it's a informal embassy of India in China. उसके अलावा ताइपाई इकोनॉमिक कल्चरल सेंटर की जो है न्यू दिल्ली से कनेक्टेड है, it is the de facto diplomatic and consular mission of Taiwan in India. तो बेसिकली ओपनली india नहीं बोलता है china को कि ताइवान इंडिपेंडेंट है। Generally it accepts the one China policy, but international platform पे जितने हमारे फ्रेंड्स uh, हैं they want us to fight for the democracy of India and so does many many Indian citizen. इन कई सारे इंडियन सिटीजन का कहना है कि Taiwan is an independent state and we should support them. अब डायरेक्टली प्रोवोक नहीं करना है इसलिए नहीं एक्सेप्ट करता, लेकिन पीछे से दोनों अपनी इनफॉर्मल एम्बेसीज चला रहे हैं एक दूसरे को, तो एक सपोर्ट तो है। और ये सपोर्ट एक्चुअली आया भी यूएस के साइड से, because US is you know equivocally in favour of Taiwan, तो वहां से थोड़ा सा पावर मिलता है, ठीक है। अब china की स्ट्रेटेजिक टैक्टिक्स और डिप्लोमेटिक मनूवर्स के बारे में बात करते हैं, कैसे वो करता है डिप्लोमेसी और कैसे टैक्टिक्स यूज करता है इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे। One is called salami slicing. Salami slicing is basically this is a meat जो पेपरोनी पिज्जा पे पेपरोनी डलती है, आपने देखी होगी, तो वो एकदम पतला पतला कटा हुआ मीट रहता है, राइट। तो salami slicing basically the idea is कि बहुत बड़ा फुल स्केल वॉर नहीं करेंगे, छोटे छोटे हिस्से को हड़पेंगे, कुछ इस तरीके से कि इंटरनेशनल कम्युनिटी पे इतना ध्यान ना दे, क्योंकि you know अब रशिया यूक्रेन के बीच में वॉर चल रही है, इसराइल में वॉर चल रही है, तो who will pay attention to this 200 square feet of land between India and China, right? It's not important enough. तो इसलिए क्या करती है china, ये सब तरफ कर रही है, अपने सारे चौदह नेबर्स के साथ कर रही है और इवन मैरीटाइम नेबर्स के साथ भी कर रही है कि थोड़ा थोड़ा रीजन जो है वो हड़प लेती है ताकि कोई फुल स्केल वॉर ना हो। बट क्या होता है eventually small scale military operations करती है to confuse their neighbouring military, ठीक है, मतलब ऑलमोस्ट ऐसे प्रिटेंड करती है कि yes I remember you have seen that Game, famous show Squid Game, Squid Game में एक नहीं था जिसमें वो ऐसे टर्न करते हैं तो वो रुक जाते हैं, फिर वापस टर्न करते हैं तो वो भागने लगते हैं, फिर the doll turns then people stop. Pretty similar to that कि वो बेसिकली क्या करते हैं, पहले घुस जाएंगे हमारे एरिया में और फिर बोलेंगे oh did I do it, did I come into your territory by mistake, ऐसे प्रिटेंड करते हैं कि ओ हमें तो कंफ्यूजन हो गया, हमें तो लगा ये हमारा लैंड है, ठीक है। और ऐसे करते करते धीरे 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 टेरिटरी में घुस जाते हैं। तो ऐसा क्या होता है, बड़ी इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे लोगों को इतना इंपॉर्टेंट इशू नहीं लगता है तो वो इसके ऊपर ज़्यादा बात नहीं करते, लेकिन थोड़ा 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 करके दिस स्मॉल एक्शन जो है आखिरी में बहुत बड़ा एरिया बन जाता है। ये जो टर्म है salami slicing, this was given by the dictator Matthias Rakosi, जो हंगेरियन कम्युनिस्ट पार्टी को के एक्शंस को जस्टिफाई करता था जब वो हंगरी के ऊपर कंप्लीट कंट्रोल करना चाहते थे, तो थोड़ा थोड़ा हिस्सा वो जो है they used to go and take. More recently, the term has been increasingly applied to describe China's unilateral military actions in such a way uh, as India, Japan and South China Sea. Experts cite China's action in Doklam as a notable example of salami slicing. ठीक है, तो पूरी दुनिया नोटिस कर रही है और वो शेमलेसली कंटिन्यू कर रहे हैं क्योंकि it works. It's it's shameful what they do, but उनको शर्म आती नहीं है ना, जिस, जिसकी इज्जत नहीं उसे शर्म कहाँ आएगी। तो जो ये टूल्स एम्प्लॉय करते हैं ना वो अलग अलग होते हैं, मतलब ऐसा नहीं कि सब जगह वो अपनी मिलिट्री ही यूज करते हैं, अलग अलग टैक्टिक्स यूज करते हैं। जैसे साउथ चाइना सी में आर्टिफिशियल आइलैंड बना दिया, लद्दाख में पता क्या किया उन्होंने, एलओसी एलएसी जो लाइन है उस पर अपने आ, लोगों को, ठीक है, एथ, एथनिक हान पास्टरलिस्ट को बोला कि ये तुम अपना लैंड इस पे इस पे अपनी बकरियां ग्रेस कर सकते हो। Basically shamelessly using their civilians to you know fight the war for them. और उनको क्या बोलते हैं, ऐसे करते हैं कि ये लैंड जो है तुम यूज कर सकते हो अपनी बकरियों को चराने के लिए। इससे क्या होता है कि जो इंडियन हर्ड्समैन है ऑन द इंडियन साइड वो अपना लैंड लूज कर देते हैं, क्योंकि you know एक लैंड है ना, वो यूज करेंगे तो हम कैसे यूज करेंगे। तो ये एक उनका तरीका है। उसके अलावा वो अलग अलग जगह पे डोकलम में मिलिट्री के थ्रू करते हैं, और so these are their ways. Same नहीं है हर जगह, बट हर जगह तरीका अलग अलग है करने का, पर आउटपुट सेम निकलता है हर तरफ से। Wolf dog wolf warrior diplomacy, wolf warrior diplomacy कुछ नहीं है। देखो ए, इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल आपको देती हूँ। आपने देखा होगा कि यूजुअली कुछ लोग होते हैं जो पब्लिक में ज़्यादा चिल्ला चोट करना पसंद नहीं करते हैं, ठीक है। तो क्या होता है कि वो कभी कभी वो बहुत रिस्पेक्टफुली सबसे बात करते हैं और वो कोशिश करते हैं कि जितना हो सके मामला ठंडी में निपट जाए। उसके लिए अगर उन्हें कुछ सेक्रीफाइस करना पड़े तो कोई बात नहीं, ठीक है। They take you know things in different way. फिर होते हैं वो लोग जो क्या करते हैं, इतने घुस इतने गंदे से डील करते हैं कि लोग उनसे डील नहीं करना चाहते, इसलिए वो छोड़ देते हैं, राइट। जैसे फॉर फॉर एग्जाम्पल मान लो दो लोग लड़ रहे हैं, उसमें से एक इंसान है उसको कन्फ्रंटेशन पसंद नहीं है और दूसरा इंसान है उसको बहुत कन्फ्रंटेशन करना है, तो क्या होगा, जिस इंसान को कन्फ्रंटेशन नहीं करना है वो क्या बोलेगा, ठीक है ना थोड़ा सा हिस्सा है जाने दो, मुझे नहीं लड़ना इससे। वो this is wolf warrior diplomacy. Basically international platform पे सब अच्छे से एक दूसरे से बात करते हैं। China is what it does is aggressive policy, गुस्सा दिखाते हैं, एग्रेसिव तरीके से डिप्लोमेसी करते हैं ताकि जो कंट्रीज कम पावरफुल हैं, रिस्पेक्टफुल कंट्रीज है वो आप ऑलमोस्ट अगर if you can see China as a इंसान, लाइक अ ह्यूमन बीइंग, तो you it's a very bad person, ठीक है। They are narcissistic, they do not respect other people's boundary, they're shameless in what they do. You know, he's like a co-worker who eats your, you know, food that you keep in your fridge. They, um, you know, they don't ask for permission before using your stuff. They're constantly uh, getting angry on you और बार बार तुम्हें कन्फ्रंट कर रहे हैं। और अगर तुम ऐसे इंसान हो जिसे कन्फ्रंटेशन पसंद नहीं है तो तुम you know उससे बात नहीं करोगे, राइट, छोड़ दोगे। तो this is exactly what China does. तो let's understand what how is navigating Sino India relationship. India China जो है उनके बीच में ना बहुत अलग तरीके का रिलेशनशिप है as compare to India Pakistan. India Pakistan zero sum game है, ठीक है, दोनों जीते दोनों हारे, ठीक है। अगर अगर बना के रखेंगे तो दोनों प्रॉस्पर करेंगे, नहीं बना के रखेंगे तो दोनों बर्बाद हो जाएंगे। लेकिन india और china के रिलेशनशिप बहुत अलग है। It's it's actually mix of three things, conflict, cooperation and competition. पहले तो कॉन्फ्लिक्ट भी करते हैं बहुत सारे साथ में, लेकिन ट्रेड के ऊपर कोऑपरेशन भी करते हैं फिर, और कंपटीशन भी करते हैं, ठीक है। It's like you can you can understand, अगर you know school में कुछ बच्चे नहीं होते थे जो फर्स्ट और सेकंड आते थे, उनके बीच में कैसा था कि झगड़ा भी बहुत होता था एक एक दो दो मार्क्स पर, लेकिन फिर बात भी बन जाती थी क्योंकि फिर टीचर बोलती थी अरे तुम दोनों तो बहुत समझदार लड़के लड़कियां हो, तुम क्यों लड़ रहे हो फिर, लेकिन दोनों के बीच में कॉम्पिटिशन भी रहती थी। This is exactly how you can see India and China relationship. Both countries engage in cooperation across various platforms like BRIC, SCO, AIIB. Disagreement आते हैं, you know, India के अलाइनमेंट जब क्वाड से होता है, बेल्ट रोड इनिशिएटिव को बाइकआउट किया जाता है, जब बॉर्डर डिस्प्यूट आते हैं तब उनके बीच में झगड़े हो जाते हैं। फिर जब china पाकिस्तान नक्सस होता है तो india, और जब वो नो सपोर्ट नहीं करता है india को यूएनएससी में मेंबरशिप के लिए, या फिर you know terrorism को लेकर हेल्प नहीं करता है जब यूएन में बात होती है, तब वो फिर कंपटीशन में आ जाता है कि अगर हमने basically not trying to let India win in a way. How should India manage this? India should do what we call as congagement, basically containment, मतलब कि कोशिश करो कि ये वॉर फुल फ्लेजेड वॉर ना हो क्योंकि दोनों न्यूक्लियर कंट्रीज है, बट इंगेजमेंट रखो, है ना, ऐसा नहीं उनको हड़पने मत दो, ठीक है। तो इंडियन फॉरेन मिनिस्टर जयशंकर जो है उन्होंने एम्फेसाइज किया है the importance of India China coming together. उनका कहना है कि एशिया के भले के लिए अगर if you want this to become the century of Asia, अब last century was century of Europe, right, Europe nineteen century Europe Britain used to rule the world. अब वो कह रहे हैं कि जो आने वाली सेंचुरी ना ये इसमें एशिया रूल करेगा पूरे वर्ल्ड को। तो जयशंकर हैज सेड कि india और china का आना साथ में आना बहुत ज़रूरी है अगर we want to make this century an Asian century, ठीक है। It was vision aligned with the terms coined by Chinese leader Deng Xiaoping in 1988। China support करता है जयशंकर के इस एशियन सेंचुरी के कॉन्सेप्ट को और अपनी डिज़ायर दिखा रहा है काम करने के लिए, but then again there is also competition and conflict. You can you can almost personally जब मैं इनविजाज करती हूँ china को तो I envisage him as a very nosy irritating neighbour, जो जिससे आप बात करना भी बंद नहीं कर सकते, रिलेशनशिप रखना भी बंद नहीं कर सकते क्योंकि नेबर है और इम्पोर्टेंस है उसका हमारे लाइफ में, बट चिड़चिड़ बहुत करता है और कॉन्फ्लिक्ट बहुत करता है, झगड़े बहुत करता है और हमेशा मतलब शेमलेस है, बात करना नहीं आता एंड इस टाइप का है और generally not good for the environment और not good for the society, पर कुछ नहीं कर सकते बिकॉज है तो है। तो मुझे लगता है इस तरीके का कुछ I would describe India and China. I hope this class was interesting for you. If you have any more questions about this, write in the comments and I'll try to answer them in the next class. I hope this, I hope you learned something nice. Have a nice day. Bye.